ड्रामा के स्टार्टिंग में फीमेल लीड मीना को दिखाई जाती है। ये एक ऑटो मैकेनिक स्टूडेंट है। दूसरे तरफ मेन लीड के पापा मीटिंग में रहते हैं। उनका ऑटो मैकेनिक्स पार्ट्स का कंपनी है। जब वो प्रोजेक्टर ऑन करते हैं, उनका बेटा का इंस्टाग्राम लाइव वीडियो स्टार्ट हो जाती है। वो अपनी गर्लफ्रेंड को प्रपोज करता है पर वो मना कर देती है और उससे शादी नहीं करेगी बोलकर रिंग को फेंक देती है। वो उससे क्या हुआ है पूछ रहा था पर वो उससे प्यार नहीं करती है और शादी नहीं करेगी बोलकर जा रही थी। वो उसे जाने नहीं दे रहा था और धक्का मुक्की में वो जाकर नीचे गिर जाती है और उसकी नाक से ब्लड निकल रही थी। वो बहुत गुस्से में थी और वहाँ से चली जाती है।
मीटिंग
मीटिंग में ये वीडियो देखकर सब बातें करने लगते हैं, क्या ये हमारा न्यू CEO बनेगा? फू की गर्लफ्रेंड अपने पापा को कॉल करके जो भी हुआ उसके बारे में बता देती है। उसके पापा बहुत गुस्से में थे।
और
फू को लाने के लिए अपने लोगों को भेज देते हैं। वो उसे लेकर जा रहे थे। फू उनसे फाइट करके भाग जाता है और एक लड़की की रूम में जाकर छुप जाता है। उसे कोई भी ढूंढ नहीं पाते हैं। मीना फू का छोटा भाई टी के साथ में रहती है। दोनों बहुत अच्छे फ्रेंड हैं। टी उसके साथ में मजाक करने लगता है तो वो उससे मारने लगती है। फिर दोनों वहां से चले जाते हैं। अगले सीन में मीना वी का वर्कशॉप पर काम कर रही थी। वी उसे लाइक करता है। मीना को ये सब काम करना पसंद है क्योंकि उसके पापा भी एक मैकेनिक थे।
वो
वो उनसे ही सब देखकर सीखी है। वहाँ पर वी के मम्मी आते हैं। वो मीना को पसंद नहीं करते थे।
मीना
मीना घर जा रही थी। वी उसे छोड़ देगा कहता है तो वो अकेली ही चली जाएगी कहती है और उसे एडवांस पेमेंट देने के लिए कहती है तो वो उसे दे देता है। मीना वहाँ से चली जाती है। वो घर आती है। उसकी एक छोटी बहन भी है। मीना अपनी मम्मी को पैसे देती है। वो एक सिंपल फैमिली से बिलोंग करती है। अगले दिन फू जब जा रहा था तभी उसकी गर्लफ्रेंड की पापा के लोग आकर उसका कार रोककर उसे पकड़कर ले जाते हैं।
मीना
मीना कार ठीक करके चेक कर रही थी। फू उन गुंडों से फाइट करके भाग जाता है। उसका पीछा करते हैं। वो भागते भागते मीना के कार के आगे में आ जाता है और उससे हेल्प मांगता है। उसे सब पकड़कर मारने लगते हैं। मीना उसे बचाने के लिए जाती है और उनसे फाइट करती है। फू को वहां से ले जाती है। वो बेहोश हो गया था। उसे हॉस्पिटल लेकर जाती है। फिर उसे जगाती है पर फू उसे अपनी गर्लफ्रेंड समझकर उसे पकड़कर जाने नहीं दे रहा था।
है।
मीना उसे एक थप्पड़ मारती है और मैं मीना हूँ कहती है और उसे उन गुंडों के खिलाफ रिपोर्ट करने के लिए कहती है पर वो मना कर देता है। इसीलिए दोनों बहस करने लगते हैं। मीना को कॉल आती है तो वो बाहर बात करने के लिए चली जाती है। जब वो वापस जाती है फू वहाँ पर नहीं था और वो रेडी होकर भाग जाता है। मीना उसे रोकने की कोशिश करती है पर वो वहाँ से भाग जाता है। मीना को हॉस्पिटल से जाने नहीं देती है।
उसे
उसे हॉस्पिटल बिल पे करने के लिए कहते हैं। उसे मजबूरन पैसे देनी पड़ती है। वो अपने घर जाता है पर टैक्सी ड्राइवर उसे बिना पैसे दिए जाने नहीं दे रहा था।
था।
वो अंदर जाकर ला देगा कहता है पर टैक्सी ड्राइवर उस पर बिलीव नहीं करता है।
है और दोनों बहस कर रहे थे। फू की मम्मी आवाज़ सुनकर देखने के लिए जाते हैं और उसका फेस देखकर तुम्हें क्या हुआ है पूछते हैं, पर वो उन्हें कुछ भी नहीं बताता है। टैक्सी ड्राइवर को पैसे देकर फू को अंदर लेकर जाते हैं। फिर उसके पापा को कॉल करके फू के बारे में बताते हैं तो वो देखने के लिए घर आते हैं और वो बहुत गुस्से में थे। जब उसे पलट कर देखते हैं उसका फेस को देखकर तुम्हें क्या हुआ है पूछते हैं, तुम्हारे साथ ऐसे कौन किया है, पर वो उन्हें कुछ भी नहीं बताता है। ये देखकर उसके पापा बहुत गुस्से में थे। अगले दिन मीना फू लोग का कंपनी जॉब इंटरव्यू के लिए जाती है। फू के पापा कंपनी आते हैं, उनका तबीयत बिगड़ने लगता है। वो मेडिसिन निकाल कर खाने वाले थे पर सब मेडिसिन नीचे गिर जाती है। वो उठाने की कोशिश कर रहे थे। वो कंपनी के बोर्ड मेंबर्स को आते देखकर छुप जाते हैं। मीना उन्हें नीचे देखकर उनके पास आती है और क्या आप ठीक है पूछती है। वो ठीक नहीं है कहते हैं और उसे हॉस्पिटल ले जाने के लिए कहते हैं। वो उन्हें हॉस्पिटल लेकर जाती है। फू के पापा वो बीमार है सबसे छुपाए थे और डॉक्टर को भी किसी से बताने से मना करते हैं। मीना उनसे मिलती है। फू के पापा उसके बारे में पूछते हैं, फिर उसे अपने घर छोड़ देने के लिए कहते हैं। वो उन्हें छोड़ने के लिए जाती है तो फू के पापा उसे अंदर आने के लिए कहते हैं। वो जाती है और घर देख रही थी, तभी वो फू को देखती है और बहुत गुस्से में थी। उसके पास जाकर उसे एक लात मारती है। फू तुम यहाँ पर कैसे आ गई पूछता है और दोनों बहस करने लगते हैं। मीना उसे मारने लगती है। फू के पापा सब देख रहे थे। वहाँ पर लीन आकर उन्हें रोकती है, फिर भी मीना उसे मार रही थी। लीन उन्हें छुड़ाने के लिए जाती है पर वो स्विमिंग पूल में गिर जाती है। उसकी मम्मी उसे बाहर निकाल रहे थे पर वो भी गिर जाते हैं। फू की मम्मी आवाज़ सुनकर वहाँ पर आ जाते हैं और फू और मीना को रोकते हैं। सब बहस करने लगते हैं। टी वहाँ पर आता है और मीना को देखकर तुम यहाँ पर क्या कर रही हो पूछता है। फू के पापा आकर वो मीना को लाए हैं कहते हैं। मीना उनका जान बचाई थी। फू की मम्मी मीना को जो भी बोले थे उसके वजह से वो बहुत गुस्से में थी और वहाँ से जा रही थी। टी उसके पीछे जाता है और उसे रोकता है और उसे समझाने की कोशिश करता है पर वो बहुत गुस्से में थी। टी उसे घर छोड़ देगा कहता है पर वो अकेली ही चली जाएगी कहती है। तुम अपने पापा को देखो, पर टी कहता है वो मेरा चेहरा देखना भी नहीं चाहते हैं, वो सिर्फ फू से प्यार करते हैं। मीना उसे समझाकर वहाँ से चली जाती है। टी जब जा रहा था उसके पापा उसे रोककर मीना के बारे में पूछते हैं। वो बताता है हम दोनों साथ में पढ़ते हैं और हम दोनों क्लोज फ्रेंड हैं। ये सुनकर उसके पापा कैसा क्लोज पूछते हैं। वो कहता है अगर आप मुझे उससे मिलने से मना कर रहे हैं तो मैं नहीं मानूंगा। और मीना के बारे में बता रहा था, वो बहुत अच्छी है और बहुत हार्ड वर्क करती है। फू ऊपर से सब सुन रहा था। उसके पापा उससे मीना कहाँ पर रहती है पूछते हैं।
वो उसे thank you बोलना चाहते हैं। ये सुनकर टी खुश हो जाता है और उन्हें बता देता है। उसके पापा मीना से मिलने के लिए जाते हैं और फू का हॉस्पिटल बिल पैसा भी उसे वापस कर देते हैं और वो अपने बीमारी के बारे में किसी को भी बताने से मना करते हैं। उसे अपना कार्ड देकर तुम्हें अगर कुछ भी हेल्प चाहिए तो कॉल करना बोलकर वहाँ से चले जाते हैं। वी आकर मीना से ये कौन थे पूछता है। वो फ्रेंड के पापा थे कहती है। रात में कुछ गुंडे मीना के घर आए थे और उसकी मम्मी को पकड़ लेते हैं और उन्हें पैसे वापस करने के लिए कहते हैं। उनकी फ्रेंड उन गुंडों से पैसे उधार ली थी। गुंडे घर का सब सामान फेंकने लगते हैं। मीना काम खत्म करके घर जा रही थी। वही उसे घर छोड़ देगा कहता है और उसकी बॉक्स उठा रहा था पर उससे चोट लगी थी, इसीलिए वो उठा नहीं पाता है। मीना उसे क्या हुआ है पूछती है और उसे दिखाने के लिए कहती है, पर वो उसे नहीं दिखा रहा था। मीना उसे अपना हाथ दिखाने के लिए कहती है और देख रही थी और तुम मुझे क्यों नहीं दिखा रहे थे पूछती है। वे उसे कुछ बोलने वाला था तभी उसे बुलाने के लिए आते हैं। मीना घर जाती है। उसकी मम्मी बताते हैं हमें पाँच दिन के अंदर पैसे देनी पड़ेगी वरना वो लोग फिर से आ जाएंगे। मीना कौन पैसा लिया है पूछती है तो उसकी मम्मी उसे बताते हैं उनकी एक फ्रेंड पैसे लिए थे पर वो भाग गए। वे उसे कहता है तुम इतना पैसा कहाँ से लाओगी, मैं तुम्हें दे दूंगा, पर मीना उसे मना कर देती है, वो खुद ही कमा कर देगी। अगले दिन वो अपने पापा का कार बेच रही थी पर कस्टमर कम पैसे में खरीदेगा कहता है। मीना और पैसा कहाँ से लाएगी सोच रही थी। अगले सीन में फू अपनी गर्लफ्रेंड की फोटो देख रहा था तभी उसके पापा आकर उसे डांटने लगते हैं, एक लड़की की वजह से तुम अपना लाइफ बर्बाद कर रहे हो। ये सुनकर फू गुस्सा हो जाता है और उनसे बहस करने लगता है। उसके पापा बहुत गुस्से में थे और उसे एक थप्पड़ मार देते हैं। फू वहाँ से चला जाता है। मीना शॉपिंग करने के लिए गई थी तभी फू को देखकर उसके पापा को कॉल करके बताती है फू पब ड्रिंक करने के लिए गया है। उसके पापा उस पर नजर रखने के लिए कहते हैं तो वो मान जाती है और पब जाती है, पर उसे ऐसे देखकर उसे अंदर जाने के लिए नहीं देते हैं, इसीलिए वो ड्रेस चेंज करके आती है, उसे अंदर जाने के लिए दे देते हैं। फू बहुत ड्रिंक कर रहा था। लीन का भाई फू के ऊपर नजर रखने के लिए एक आदमी को बोला था। वो आदमी उससे फोटो भेजता है। फू को दो लड़की रूम लेकर जाते हैं और उसका सब पैसे लेकर भाग जाते हैं। फू के पापा उसे लेने के लिए आते हैं। वो बहुत नशे में था, उसे घर लेकर जाते हैं। अगले मॉर्निंग वो जब जागता है तो उसके पापा उसे सुनाने लगते हैं। फू बहुत गुस्से में था और वहाँ से जा रहा था। उसकी मम्मी उसे रोककर आज उसे घर पर रहने के लिए कहते हैं। आज कंपनी के गेस्ट आने वाले हैं। इवनिंग में सब आते हैं। पानू और उसके पापा का एक प्लान था, फू को आज ड्रिंक कराकर तमाशा देखे। फू रेडी होकर आता है और ड्रिंक करने लगता है। ये देखकर उसके पापा हैरान थे और किचन जाकर ड्रिंक सर्व करने से मना करते हैं। पानू सब सुन रहा था, वो भी एक ड्रिंक लेकर आया था। फिर फू को ड्रिंक गिफ्ट करता है।
उसके पापा ये देखकर बहुत डर रहे थे। मीना टी को घर छोड़ने के लिए आती है, फिर उसे छोड़कर जा रही थी।
थी।
वो बहुत नशे में था और ऊपर से कूदने वाला था, वो ना कूदकर स्विमिंग पूल पर कूदता है।
पर
ये देखकर मीना उसे बचाने के लिए जाती है। फू की मम्मी उन दोनों को ऐसे देखकर बहुत डर रहे थे। फू उसे जाने नहीं दे रहा था और उसे किस करना चाहता था। ये देखकर उसकी मम्मी चौंक जाते हैं। जब उसके पापा देखते हैं तो वो भी चौंक जाते हैं और वो लोग अब क्या करेंगे सोच रहे थे। वो मीना को लेकर फिर से स्विमिंग पूल में कूद जाता है। टी उन दोनों को ऐसे देखकर ये तो मीना है सोच रहा था। वो मीना को तुम बहुत प्रीटी हो बोलकर किस कर लेता है और ये देखकर उसकी मम्मी पापा चौंक जाते हैं और गेस्ट बाहर ना देखे इसीलिए ग्लास ब्लाइंड्स गिरा देते हैं।
हैं।
जब पीछे मुड़कर देखते हैं तो सब गेस्ट वहां से चले गए थे। दोनों उन्हें रोकने के लिए जाते हैं पर सब गेस्ट फू और मीना को साथ में देख लेते हैं।
हैं।
अब उसके मम्मी पापा क्या करेंगे सोच रहे थे।
हैं।
उसके पापा अपने बेटे को बचाने के लिए मीना को फू की ब्राइड है कह देते हैं और सब गेस्ट को वहां से ले जाते हैं।
हैं।
टी और मीना फू को रूम लेकर जाते हैं। वो बहुत नशे में था। टी उसके लिए टावल लाने के लिए जाता है। मीना फू को उठाती है पर वो उसे ही पकड़ लेता है और उसे किस करना चाहता था।
है।
मीना उसे एक पंच मारती है।
है।
सब गेस्ट मीना के बारे में पूछ रहे थे। फू के पापा सबसे झूठ बोलते हैं।
हैं।
फू मीना को सीक्रेटली डेट कर रहा था और दोनों अब शादी करेंगे। पानू उनसे मीना की बैकग्राउंड के बारे में पूछता है तो फू के पापा कहते हैं वो एक करोड़पति की बेटी है और उनका बहुत सारे कार ब्रांड्स हैं। मीना घर जा रही थी। फू के पापा उससे रोककर बात करने के लिए बुलाते हैं। उससे कहते हैं गेस्ट तुम दोनों को साथ में देख लिए हैं, इसीलिए तुम दोनों लवर होने का एक्टिंग करो। ये सुनकर मीना नहीं मानती है और वहाँ से चली जाती है। फू की मम्मी भी इसके लिए नहीं मान रहे थे पर उनके पास और कोई ऑप्शन भी नहीं था। मीना जब घर आती है उसकी मम्मी रो रहे थे। वो लोग अब उन गुंडों को कैसे पैसे देंगे, पर मीना उन्हें टेंशन लेने से मना करती है। वो पैसे लाएगी। अगले दिन लिन को मीना के बारे में जब पता चलता है वो बहुत गुस्से में थी। पर मीना की नाम सुनकर उसकी मम्मी ये नाम कहीं सुने हैं सोच रहे थे।
थी।
लिन कहती है ये तो वही लड़की है जिसे हम उस दिन मिले थे, वो करोड़पति की बेटी नहीं हो सकती है।
है।
पानू पूछता है क्या आप दोनों पहले उससे मिले हो, तो उसकी मम्मी हाँ कहते हैं। उसके बिहेवियर से लग रहा था वो गरीब है, वो अमीर नहीं हो सकती। पानू भी अपने पापा से कहता है मुझे वो लड़की स्ट्रेंज लगी। दोनों मीना के ऊपर शक करने लगते हैं। अगले सीन में टी फू से बहुत गुस्से में था और कहता है कल रात तुम मीना के साथ में ऐसे क्यों किए। तो फू उसके नाम सुनकर फिर से वो लड़की बोलकर उसकी बुराई करने लगता है। ये सुनकर टी गुस्सा हो जाता है और उसे एक पंच मारता है तो फू भी उसे मारने लगता है। दोनों लड़ रहे थे। उनकी मम्मी आकर उन्हें रोकते हैं, फिर भी दोनों बहस करने लगते हैं।
उनकी मम्मी उन्हें बहस करने से मना करते हैं। टी बहुत गुस्से में था और वहां से चला जाता है। फू की मम्मी रात के बारे में उसे सब बताते हैं, तुम बहुत नशे में थे और मीना के साथ में थे, पर उसे कुछ भी याद नहीं था। ये सब जानकर वो क्या कर दिया सोच रहा था। उसकी मम्मी बताते हैं तुम्हारे पापा उस लड़की को तुम्हारे लवर बनने के लिए बोले हैं। ये सुनकर वो ये कैसे पॉसिबल हो सकता है कहता है। टी बाहर बैठा था। फू उससे माफी मांगने के लिए जाता है पर उससे नहीं मांगता है और मैं ही जाकर मीना से माफी मांगूंगा कहता है और वहाँ से चला जाता है। लीन और उसकी मम्मी मीना के बारे में पता लगाने के लिए आते हैं पर फू की मम्मी उन्हें कुछ भी नहीं बताते हैं। फू मीना से मिलने के लिए जाता है और उसकी मम्मी से वो कहाँ है पूछता है तो उसकी मम्मी उसे बताते हैं वो काम करने के लिए गई है। लीन फू को ढूंढ रही थी और टी से जाकर टकरा जाती है। उठकर उससे फू कहाँ है पूछती है पर वो उसे नहीं बताता है तो लिन बहुत गुस्सा हो जाती है और उससे बहस करने लगती है। टी उसकी मजाक उड़ाकर जा रहा था तो वो उसके पीछे जाकर उसे मारने लगती है। फिर उसे चिढ़ाकर जा रही थी पर वो स्लिप होकर नीचे गिर जाती है। फू मीना से मिलने के लिए जाता है पर वहाँ पर कोई भी नहीं थे, इसीलिए वो कार को देखने लगता है। मीना वहाँ पर आती है और उसे चोर सोचकर मारने लगती है। फू उसे रोकता है पर वो उसे देखकर बहुत गुस्से में थी और उसे मारना चाहती थी। वो उसे पकड़ लेता है और नहीं छोड़ रहा था, इसीलिए वो उसे डराती है। वो उसे छोड़ देता है। मीना बहुत गुस्से में थी। वो मुझे तुमसे कुछ बात करनी है, इसीलिए मैं यहाँ पर आया हूँ कहता है। मेरे पापा को परेशान करना बंद करो, मुझे सब पता है और तुम ही मेरे पापा को फेक ब्राइड बनने का सुझाव दी थी। मीना कहती है मैं कभी तुम्हारी दुल्हन बनने का सुझाव नहीं दी, तुम्हारे पापा मुझे रिक्वेस्ट किए, मैं तुम्हारे जैसे आदमी से शादी नहीं करूंगी। ये सुनकर फू उससे कहता है तुम्हारे जैसे लड़की दिमाग तो सही है ना। ये सुनकर मीना बहुत गुस्से में थी। फू उसकी बुराई करने लगता है। वहाँ पर वी आ जाता है और वो ये सब सुनकर बहुत गुस्से में था और उसे जाकर एक पंच मारता है। फू भी उससे मारता है। मीना उन दोनों को रोकती है, फिर भी वी जाकर उससे मारने लगता है। वी की मम्मी आकर उन दोनों को रोकते हैं और तुम मेरे बेटे को क्यों मार रहे हो बोलते हैं तो फू कहता है वो मुझे पहले मारा, मैं यहाँ पर मीना से मिलने के लिए आया था। ये सुनकर वो मीना के ऊपर गुस्सा थे। मीना उनसे माफी मांगती है पर वी की मम्मी उससे काम से निकाल देते हैं। वी उन्हें रोकता है पर उसकी मम्मी उसका बात नहीं सुनते हैं और मीना को निकाल देते हैं तो वो जा रही थी। वी मीना को रोकने की कोशिश करता है पर वो वहाँ से चली जाती है। फू को भी ये सब देखकर बुरा लग रहा था। मीना की बहन अपने फ्रेंड लोग के साथ में रहती है, उसे लेने के लिए आए थे पर उसकी बहन के आगे में एक वैन आकर उसे पकड़कर ले जाते हैं। उसे जो लेने के लिए आया था उनका पीछा करने जाता है। मीना को रास्ते में जाते देखकर उसे रोकता है और उसे सब बात बताता है। दोनों घर पर देखने के लिए आते हैं। उसकी मम्मी ठीक थे।
दोनों अब उसकी मम्मी को क्या बताएंगे सोच रहे थे। उसकी मम्मी दोनों को टेंशन में देखकर क्या हुआ है पूछते हैं और तुम्हारी बहन कहाँ है, पर वो लोग नहीं बता रहे थे। फिर दोनों अलग अलग आंसर देते हैं। उसकी मम्मी कुछ समझ नहीं पाते हैं। उनको कॉल आता है तो वो कॉल रिसीव करते हैं।
हैं।
किडनैपर कॉल किए थे ये जानकर मीना उनसे फ़ोन ले लेती है और उन्हें बात करने नहीं देती है। वो बात करती है, उससे पैसे मांगते हैं। मीना अपनी बहन से बात कराने के लिए कहती है तो उससे बात कराते हैं और मीना को डराने लगते हैं जैसे उसकी बहन को मार रहे हैं, पर वो लोग नहीं मार रहे थे।
हैं।
उसकी मम्मी पीछे में आ जाते हैं और उसे क्या हुआ है पूछते हैं तो वो उन्हें सब बता देती है। ये सुनकर उसकी मम्मी बेहोश हो जाते हैं।
है।
फू के पापा मीना से मिलने के लिए आ रहे थे। उसकी मम्मी को बेहोश देखकर उन्हें हॉस्पिटल लेकर जाते हैं। फू घर आता है और मीना के बारे में सोच रहा था, उसके वजह से उसकी जॉब चली गई और वो अकेले ही बड़बड़ाने लगता है। टी आकर उससे तुम मीना से माफी मांग लिए पूछता है तो वो कहता है मैं उससे माफी मांगने के लिए गया था पर वहाँ पर उसका फ्रेंड पहले से ही था।
है।
ये ठीक हो गया, हम समझ गए हैं बोलकर जा रहा था।
था।
टी कुछ समझ नहीं पाता है और क्या समझे पूछता है। वो कहता है मैं नशे में था इसीलिए वो सब हो गया, हम दोनों एक दूसरे से प्यार नहीं करते। टी मीना से माफ़ी मांगे पूछता है तो वो उसे उल्टा कहता है ऐसा लगता है कि तुम अपने फ्रेंड को पसंद करते हो, मुझे लगता है कि वो सिर्फ एक फ्रेंड नहीं है बोलकर चला जाता है।
हैं। हो।
टी भी शायद उसे लाइक करता। मीना की मम्मी को हॉस्पिटल लेकर गए थे, तभी वहाँ पर किडनैपर कॉल करते हैं तो वो बात करने के लिए बाहर चली जाती है और उनसे बात कर रही थी।
है।
फू के पापा सब सुन लेते हैं और मीना को पैसे दे देते हैं। मीना को किडनैपर कॉल करके उससे एक टेम्पल के पास आकर पैसे देने के लिए कहते हैं। रात में जीत पैसे देने के लिए जाता है। मीना की बहन को छोड़ देते हैं। उसकी बहन अपनी मम्मी से मिलती है तो उसकी मम्मी उसे देखकर बहुत खुश हो जाते हैं और मीना से तुम्हें पैसा कौन दिया पूछते हैं तो वो अब क्या बोलेगी सोच रही थी।
हैं।
जीत कहता है मीना किसी को जानती है, वो पैसे दे दिए। मीना फू के पापा को कॉल करके पैसे देने के लिए thank you कहती है और उसकी हेल्प करने के लिए वो पे बैक करेगी। ये सुनकर वो खुश हो जाते हैं। अगले दिन फू के पापा मीना को फेक ब्राइड बनने के लिए उससे कॉन्ट्रैक्ट देते हैं, पर मीना इसके लिए नहीं मान रही थी। उसे मनाते हैं और इसके बदले में वो उसे पैसे देंगे कहते हैं। मीना को पैसों की ज़रूरत रहती है इसीलिए वो मान जाती है और कॉन्ट्रैक्ट साइन कर देती है। फिर वो घर जाकर चीत को बताती है मुझे दो साल के लिए गर्लफ्रेंड बनने की एक्टिंग करनी है, पर चीत उसके मजाक उड़ा रहा था और अमीर लोग कैसे चलते हैं जानती हो पूछता है तो मीना चलकर दिखाती है। वो ये देखकर हंसने लगता है और मजाक उड़ाता है। अगले दिन फू के पापा उसे कंपनी काम करने जाने के लिए कहते हैं तो वो नहीं जाएगा कहता है।
ये सुनकर उसके पापा गुस्सा हो जाते हैं और उसे डांटने लगते हैं, तुम अभी 25 साल के हो गए हो, तुम्हें कंपनी जाकर काम करना चाहिए।
हो।
मैं अब बूढ़ा हो गया हूँ, मैं चाहता हूँ कि तुम आकर मुझे हेल्प करो। वो मान जाता है। कंपनी में सब फू के पापा का वेट कर रहे थे। वो लोग आते हैं।
फू
भी रेडी होकर आ जाता है। उसके पापा अपने बेटे से सबको मिलवाते हैं। फिर मीना को कॉल करते हैं।
वो
रेडी होकर एक अमीर लड़की है जैसे आती है। फू के पापा सबको बताते हैं और एक इम्पोर्टेंट लड़की आने वाली है, वो फू के साथ में काम करना सीखेगी। फू कौन है सोच रहा था। तभी वहाँ पर मीना आती है। ये देखकर लिन गुस्सा हो रही थी। फू के पापा सबको बताते हैं मीना फू की ब्राइड है।
मीना
फू उसे देखकर हैरान था और उससे पूछता है तुम यहाँ पर कैसे? पर वो उससे कुछ भी नहीं कहती है। वो अपने पापा से पूछता है तो वो भी उससे कुछ नहीं बताते हैं। पानू मीना से पूछता है अंकल बोले थे कि तुम्हारे पापा का बहुत सारे शोरूम्स है, वैसे कहाँ पर शोरूम्स है? ये सुनकर वो अब क्या बोलेगी सोच रही थी। फिर कहती है मुझे याद नहीं है, मेरे पापा के पास बहुत सारे शोरूम्स है।
मेरे
पानू कहता है कम से कम एक तो बता दो। वो इशारा करके उससे बोलने के लिए कहता है। वो कहने ही वाली थी तभी उसकी कॉल आती है।
फू
उससे कॉल रिसीव करने के लिए कहता है पर वो मना कर देती है, मैं बाद में बात करूंगी। तो फू के मम्मी पापा उससे कॉल रिसीव करने के लिए बोल रहे थे। वी उससे कॉल किया था पर वो नहीं उठाती है और कहती है एक क्लाइंट कॉल किया था, मैं उससे बाद में बात कर लूँगी। फू के पापा सबको चलने के लिए कहते हैं। पानू मीना को रोककर शोरूम कहाँ है पूछता है। वो सोचने लगती है। तभी फिर से उसे कॉल आती है तो वो बात करने के लिए चली जाती है। मीना वी को ब्लॉक कर देती है। चीत उसे कॉल करता है तो वो रिसीव करती है और उससे बात कर रही थी। तभी पानू और उसके पापा आ रहे थे। ये देखकर वो क्लाइंट के साथ में बात कर रही है जैसे एक्टिंग करने लगती है। पानू मीना से पूछता है क्लाइंट कौन सा ब्रांड ऑर्डर दिए हैं, शायद मैं भी ऑर्डर दूंगा। वो क्या बोलेगी सोच रही थी। फू के पापा बात को काट कर मीना को वहां से चलने के लिए कहते हैं। वो चली जाती है। पानू और उसके पापा मीना के ऊपर शक कर रहे थे। वी मीना को उसके घर पर ढूंढने के लिए जाता है। जीत उसे देखकर मीना की बहन को छुपने के लिए ले जाता है और उसे झूठ बोलता है।
और
मीना को वी की मम्मी काम से निकाल दिए हैं, फिर भी वी उसे काम करने लेने के लिए आया है।
वी
आवाज लगाता है पर दोनों छुपते छुपते वहां से चले जाते हैं और टैक्सी में बैठकर वहां से चले जाते हैं। वी उनको देख लेता है पर वो लोग बैग क्यों पकड़े हैं और कहाँ जा रहे हैं सोच रहा था। फिर उनका पीछा करता है। वो लोग हॉस्पिटल उसकी मम्मी से मिलने के लिए गए थे। वी अंदर आ जाता है। मीना की मम्मी कहते हैं इन दोनों को ब्लेम मत करना, उन्हें कुछ भी नहीं हुआ है और डॉक्टर बोले हैं वो घर जा सकते हैं। वी मीना कहाँ है पूछता है। उसकी मम्मी कुछ भी नहीं जानते थे। वी कहता है मैं उसे लेने के लिए आया हूँ। ये सुनकर चीत अब क्या करेगा सोच रहा था। फिर वहाँ से जाने लगता है तो मीना की मम्मी उसे रोककर मीना कहाँ पर गई है पूछते हैं। चीत कहता है वो ऑटो पार्ट शॉप काम करने के लिए गई है।
वी
उसे कहाँ पर पूछता है मैं कहीं जानता हूँ क्या?
चीत तुम उस जगह नहीं जानते कहता है। फू मीना के साथ अपने ऑफिस में जाता है। एम्प्लॉय वहाँ पर रहती है, इसीलिए दोनों एक्टिंग करने लगते हैं। उसके जाने के बाद दोनों बहस करने लगते हैं। मीना बहुत गुस्से में थी और उसे मारना चाहती थी। तभी वो फिर से आ जाती है तो दोनों एक्टिंग करने लगते हैं। वी चीत से मीना कहाँ गई है गुस्से से पूछ रहा था। ये देखकर वो डरने लगता है और मेरा कॉल आ रहा है बोलकर बाहर चला जाता है। मीना और फू दोनों बहस कर रहे थे। फू उससे पूछता है तुम ये सब पैसे के लिए कर रही हो? ये सुनकर वो गुस्से में थी और हाँ कह देती है। फू उससे कहता है पैसा कुछ भी करा सकता है। मीना गुस्सा हो जाती है और उसे मारना चाहती थी। फू उसके हाथ को पकड़ लेता है और कहता है मेरे पापा तुम्हें गर्लफ्रेंड बनने के लिए हायर किए हैं, अगर तुम चाहती हो कि ये रियल दिखे तो चलो इसे करते हैं बोलकर उसे किस करना चाहता था। तभी वहाँ पर उसके मम्मी पापा आ जाते हैं और तुम ये सब क्या कर रहे हो पूछते हैं। उसके पापा बहुत गुस्से में थे और कहते हैं वो मीना को तुम्हारी गर्लफ्रेंड बनने के लिए हायर किए हैं। फू कहता है आप ये सब क्यों कर रहे हैं, आप पहले मुझे क्यों नहीं पूछे? उसके पापा कहते हैं तुम गलती करने से पहले क्या तुम मुझे पूछे थे? मीटिंग में तुम्हारा लाइव वीडियो सब देखे, कंपनी के लोग तुम्हारे बारे में क्या सोचेंगे बोलकर गुस्से में थे और तुम मीना के साथ में स्विमिंग पूल में थे, उन्हें इसीलिए झूठ बोलना पड़ा कि मीना तुम्हारी गर्लफ्रेंड है। मीना जब जा रही थी लीन उसे रोककर बहस करने लगती है और उसे मारना चाहती थी। मीना उसके हाथ को पकड़कर मरोड़ देती है और उसे सुनाकर वहां से चली जाती है। चीत उसे कॉल करता है तब वो घर जा रही थी। फू के पापा उसे रोककर कहाँ जा रही हो पूछते हैं। मीना कुछ काम है कहती है। फू के पापा उसे घर छोड़ने जाने के लिए कहते हैं तो वो उसे छोड़ने के लिए जाता है। और क्या तुम ऐसे ही ड्रेस में जाओगी पूछता है तो वो पीछे चेंज करेगी कहती है और चेंज कर रही थी। फू उसे मिरर से देख रहा था। ये देखकर मीना तुम क्यों देख रहे हो पूछती है तो वो कहता है मैं अपने पीछे की कार को देख रहा था। आगे में एक बाइक आ जाती है तो वो सडनली ब्रेक मार देता है। मीना आगे में आ जाती है और तुम ये कैसे कार चला रहे हो बोलकर बहस करने लगती है। वो कहता है आगे में एक बाइक आ गया था पर मीना तुम मुझे देख रहे थे कहती है तो फू कहता है मैं तुम्हें नहीं देख रहा था। मीना उसका गाल को पकड़कर पिंच करने लगती है तो वो उसे छोड़ने के लिए कहता है और मैं तुम्हें नहीं देख रहा था। मीना उसे छोड़ देती है। वो मीना को घर छोड़ देता है। वो अपनी मम्मी से मिलती है और सब साथ में बहुत खुश थे। अगले दिन मीना फू के पास आती है और उसके साथ में फ्लर्ट करने लगती है। वो बहुत डर रहा था, मीना उसे नहीं छोड़ रही थी, पर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। वो बस सपना देख रहा था और नीचे गिर जाता है। तभी उसे मीना कॉल करती है और उसे जल्दी से रेडी होने के लिए कहती है। वो उसे लेने के लिए आ रही है। वो रेडी होकर बाहर निकलता है। वो पहले से आ गई थी और कार में खा रही थी। फू उसे ऐसे देखकर बहस कर रहा था। मीना उससे बहस करने से मना करती है और उसे कार में बैठने के लिए कहती है तो वो बैठ जाता है।
उसकी मम्मी सब देख रहे थे। टी वहाँ पर आता है और क्या देख रहे हैं पूछता है। वो लोग चले गए थे। उसकी मम्मी उससे कुछ भी नहीं बताते हैं और उसे फैक्ट्री जाने के लिए कहते हैं तो वो मना कर देता है और वहाँ से चला जाता है।
और
मीना और फू कंपनी जाते हैं। फू स्मेल आ रही है कि नहीं चेक कर रहा था।
ये
ये देखकर मीना भी उसे चेक करके स्मेल नहीं आ रही है कहती है। तभी एक एम्प्लॉय आ जाता है तो वो उसे दूर कर देता है। उसके जाने के बाद मीना उसे स्माइल करने के लिए कहती है पर वो नहीं कर रहा था, इसीलिए वो उसका गाल को पकड़कर स्माइल करने के लिए कहती है। वो उसे पकड़ लेता है। सब उन्हें देख रहे थे। वो के पापा की सेक्रेटरी उन दोनों को ऐसे देखकर हंस रहे थे और उन्हें पूछते हैं, क्या तुम दोनों काम करने के लिए रेडी हो? मीना हाँ कहती है तो फू नहीं कहता है। फिर भी उससे काम करने जाना पड़ता है। वो ये सब में इंटरेस्ट नहीं दे रहा था। जब सेक्रेटरी बाहर जाते हैं तो फू के पापा बाहर रहते हैं और वो फू के ऊपर नज़र रखे थे। वो काम ना करके सोया था। मीना उससे ऐसे देखकर उसके पीछे में जाकर चिल्लाने लगती है तो वो जाग जाता है। वो कुछ भी काम नहीं कर रहा था, इसीलिए मीना उससे बहस करने लगती है। फू उससे कहता है, ये तुम्हारी जॉब है, तो वो कहती है, मैं तुम्हारी सेक्रेटरी नहीं हूँ, सब फाइल पढ़ो, पर वो नहीं सुन रहा था, इसीलिए मीना उसे वहाँ से ले जाती है और कार में बैठने के लिए कहती है।
ये
पानू उन दोनों को देख लेता है और दोनों कहाँ जा रहे हैं सोचकर उनका पीछा करता है। दोनों फैक्ट्री जाते हैं और काम कर रहे थे। दूसरे तरफ वी मीना की मम्मी से मिलता है और उनसे पूछता है मीना कहाँ पर काम करती है और वर्कशॉप कहाँ है, पर वो भी नहीं जानते हैं कहते हैं तो वी उसकी यहीं पर वेट करेगा कहता है और वेट कर रहा था। वो मीना से कहता है, मेरे पापा मेरे लिए सडनली एक ब्राइड ढूंढ लिए और वो एक मैकेनिक लड़की है। ये सुनकर वो गुस्सा हो जाती है और उससे कहती है, एक लड़की मैकेनिक होने में क्या गलत है बोलकर उसके कलर को पकड़कर उससे पूछ रही थी। तभी वहाँ पर पानू आ जाता है तो मीना उसे देख लेती है और एक्टिंग करने लगती है और इशारा करती है तो फू भी एक्टिंग करने लगता है। पानू मीना से फैक्ट्री के बारे में पूछता है। मीना एक मैकेनिक स्टूडेंट है तो उसे सब पता था और वो उससे अच्छे से आंसर देती है और वहाँ से चले जाते हैं। फिर मीना फू को खाने के लिए एक छोटी सी रेस्टोरेंट में लेकर जाती है। खाना बहुत स्पाइसी था इसीलिए फू नहीं खाता है और तुम खा लो बोलकर कार में बैठने के लिए चला जाता है। फू वहीं पर फोन छोड़कर चला गया था। उसकी मम्मी उससे कॉल करते हैं तो मीना उठाती है।
उस
उसकी मम्मी लड़की की आवाज़ सुनकर तुम कौन हो पूछते हैं। वो मीना है बताती है। लीन बहुत गुस्से में थी और तुम दोनों कहाँ हो पूछती है। मीना कहती है, हम दोनों लंच करने के लिए आए हैं।
ये
ये सब सुनकर लीन बहुत गुस्से में थी और मैं फू से मिलने के लिए जा रही हूँ बोलकर चली जाती है। टी भी उनकी सब बातें सुन लिया था।
दूसरी तरफ वी अभी भी मीना की वेट कर रहा था और उसकी मम्मी की हेल्प करने लगता है। उसकी मम्मी सोचते हैं वो कब तक ऐसे वी से झूठ बोलेंगे। लिन मीना और फू को ढूंढने के लिए जाती है। टी भी उन दोनों को ढूंढने के लिए गया था। फू और मीना साथ में बहुत खुश थे। तभी फू लिन को देख लेता है और मीना को साइड में ले जाता है और दोनों छुपे थे। लिन उन दोनों को देख लेती है तो दोनों वहाँ से भाग जाते हैं। दोनों जा रहे थे। मीना भी टी को देख लेती है और वो दोनों वहाँ से भाग जाते हैं। टी उन दोनों को देख लेता है और उन दोनों के पीछे में जा रहा था, पर लिन से जाकर टकरा जाता है। दोनों एक दूसरे को देखकर झगड़ने लगते हैं। टी उसे धकेल देता है तो वो नीचे गिर जाती है। उसकी नाक से ब्लड निकल रही थी। ये देखकर वो डरने लगती है। टी भी उसे देखकर चौंक जाता है। मीना और फू एक दूसरे का हाथ पकड़कर जा रहे थे। मीना उसे हाथ छोड़ने के लिए कहती है तो वो छोड़ देता है। फिर दोनों वहाँ से चले जाते हैं। टी लिन की केयर कर रहा था और उसकी मजाक उड़ाता है तो वो वहाँ से जा रही थी। टी उसके हाथ पकड़ लेता है और उसे कहता है हमें मीना और फू के बारे में बात करना चाहिए। वो उन दोनों के बारे में कुछ भी नहीं जानता था। लीन मान जाती है। मीना और फू दोनों जा रहे थे। मीना उसकी एक्स गर्लफ्रेंड के बारे में बात करती है तो फू उसके बारे में बात करने से मना करता है। मीना कहती है अगर दुनिया में सिर्फ तुम रहते और एक बिल्ली रहती तो मैं बिल्ली को चॉइस करती, तुम्हें कभी भी नहीं करती। ये सुनकर फू कहता है मैं जानता हूँ तुम्हारा ये मतलब है या तुम बस ऐसे ही बोल रही हो बोलकर उसे किस कर लेता है। मीना बहुत गुस्से में थी और तुम आज मरोगे बोलकर उसका गला को दबाने लगती है और उसे झगड़ने लगती है। वो बहुत गुस्से में थी और उसे कार से धक्का मारकर निकाल देती है। उसे वैसे ही बीच रास्ते में छोड़कर चली जाती है। वो घर आता है। उसके पापा उससे मीना के बारे में पूछते हैं। वो मीना जो भी बोली थी और किसके बारे में सोच रहा था और बहुत खुश था। ये देखकर उसके पापा खुश हो जाते हैं और तुम दोनों साथ में शायद ठीक थे कहते हैं। तो फू बताता है वो मुझे बीच रास्ते में वैसे ही छोड़कर चली गई। उसके पापा उससे पूछते हैं तुम मुझसे परेशान करने के लिए क्या किए। वो उन्हें कुछ भी नहीं बताता है और वहाँ से जा रहा था। तभी वहाँ पर टी आ जाता है और मुझे तुमसे बात करना है कहता है और वो बहुत गुस्से में था क्योंकि मीना उसकी फेक फियांसे बनी है। उसके पापा उससे कहते हैं वो मीना को हायर किए हैं और वो हमारी हेल्प कर रही है, पर वो उन पर बिलीव नहीं कर रहा था और कहता है ये सब आप अपने लिए कर रहे हैं। ये सुनकर फू उससे अच्छे से बात करने के लिए कहता है तुम इससे पापा के साथ में बात नहीं कर सकते। टी उससे कहता है तुम बोले थे कि तुम मीना को पसंद नहीं करते तो तुम पापा के बातों पर आसानी से कैसे मान गए। फू कहता है हाँ मैं उसे पसंद नहीं करता, वो किस तरह की लड़की है, भयानक पर्सनालिटी। टी ये सब सुनकर गुस्सा हो जाता है और मीना की बुराई करने से मना करता है। दोनों बहस करने लगते हैं। वो बहुत गुस्से में था और उसे एक पंच मारता है और उसे मारने के लिए जाता है, पर उसके पापा रोक लेते हैं। उसकी मम्मी आकर टी को रोकते हैं।
उसकी मम्मी फू का चोट देखकर उसका केयर करने लगते हैं। ये सब देखकर वो गुस्से में था और कहता है, अगर आप मुझे बेटे के रूप में नहीं देखते तो मैं यहाँ पर नहीं रहूँगा बोलकर वहाँ से चला जाता है। उसकी मम्मी उससे रोक रहे थे पर उसके पापा उन्हें रोकने से मना करते हैं। मीना जब घर आती है, टी उससे मिलता है और उसे कहता है, तुम आजकल काम में बहुत बिजी हो और अपने यहाँ काम पर वापस आने के लिए कहता है, पर मीना उससे मना कर देती है। वी उसके हाथ पकड़कर मैं अपने मम्मी को समझाऊंगा कहता है, पर मीना उसे मना कर देती है और वहाँ से जा रही थी। वी उसे पीछे से पकड़ लेता है और उसे जाने से मना करके उससे प्यार करता है बताता है। मीना उसे छोड़ने के लिए कहती है और ऐसा दोबारा मत करना कहकर वहाँ से जा रही थी। वी उससे पूछता है, तुम मुझसे दूर क्यों हो रही हो? पर मीना मुझे अभी जाना है, बाद में बात करेंगे बोलकर वहाँ से चली जाती है। घर जाती है और वी के बारे में सोचकर सैड थी। तभी उसे टी कॉल करके मिलने के लिए बुलाता है। वो उससे मिलने के लिए जाती है। वो कहता है, तुम्हें अगर पैसों की ज़रूरत है तो तुम मुझे क्यों नहीं बता रही, ये सब करने की क्या ज़रूरत है? पर वो कहती है, मैं अपने फ्रेंड से पैसा नहीं लेती क्योंकि मुझे डर है कि मैं अपने फ्रेंड को खो दूंगी। टी उससे कहता है, मैं तुम्हें फ्रेंड नहीं मानता, मैं तुमसे प्यार करता हूँ। ये सुनकर वो गुस्सा हो जाती है और मैं सिर्फ तुम्हें फ्रेंड मानती हूँ कहती है। टी उससे पूछता है, तुम फेक फैंसी क्यों बनी हो? पर वो उससे कुछ भी नहीं बताती है और घर जाने के लिए कहती है। वो गुस्सा हो जाता है और कहता है, तुम अगर मुझे नहीं बता सकती तो मुझे लेक्चर मत दो बोलकर चला जाता है। अगले दिन मीना रेडी होकर फू के घर जाती है। फू के पापा उसका रूम की देकर कहते हैं, फू को काम पर ले जाने के लिए जो भी करना पड़े तुम करो। वो मान जाती है और उसका रूम जाती है। वो सोया था। मीना उसे उठने के लिए कहती है। वो उसे देखकर डर जाता है पर वो नहीं उठ रहा था, इसलिए मीना उसका ब्लैंकेट खींच रही थी। फू भी अपने तरफ खींचता है तो वो उसके ऊपर में आ जाती है और वो उठकर तुम मुझे टच करना चाहते थे बोलकर उसे किक मारने वाली थी। फू डर कर उठ जाता है और कहता है, तुम मुझे मार डालना चाहती हो, ये बस एक एक्सीडेंट था। मीना उसे दस मिनट के अंदर नहाकर आने के लिए कहती है तो वो नहाने के लिए चला जाता है और उसे टावल लाने के लिए कहता है। मीना टावल लेकर बाथरूम के अंदर ही चली जाती है। फू उसे देखकर चौंक जाता है और छुप कर तुम यहाँ पर क्यों आई हो पूछता है। मीना कहती है, तुम नर्वस मत हो, ये तो बस एक छोटी सी बात है, it's normal. फू उससे पूछता है, क्या तुम सच में लड़की हो या नहीं? मीना टावल रखकर दो मिनट में आ जाने के लिए कहकर वहाँ से चली जाती है। वो सोचने लगता है, क्या वो सब देख ली तो मीना फिर से वापस आकर हाँ कहकर वहाँ से चली जाती है। वो शौक था। अगले सीन में कंपनी के बाहर वर्कर स्ट्राइक कर रहे थे। मीना और फू जब कंपनी जाते हैं उन्हें मीटिंग के लिए बुलाते हैं। मीटिंग में ये सब देखकर पानू और उसके पापा बहुत खुश हो रहे थे। फू के पापा पूछते हैं, कौन वर्कर्स को हैंडल करने जाएगा तो पानू हाथ उठाता है पर वो फू को भेजने के लिए कहता है। सब इससे एग्री थे पर फू के पापा वो कैसे हैंडल करेगा सोचकर डर रहे थे। मीना फू से कहती है मैं तुम्हारी हेल्प करूंगी। फिर दोनों जाते हैं पर फू कुछ भी नहीं बोल रहा था। मीना उससे कहने के लिए कहती है वो उनसे बात करता है पर वो लोग उसके ऊपर ही चीजें फेंकने लगते हैं। मीना उन वर्कर्स को समझाती है। फू के पापा फोन से सब देख रहे थे। मीना ये मैटर अच्छे से हैंडल कर लेती है। ये सब पानू देख रहा था और अपने पापा को कॉल करके बताता है उनका प्लान फेल हो गया है। तभी वो दोनों को जाते देखता है और उनका पीछा करता है। अगले सीन में लिन टी को कॉल करती है पर वो नहीं उठा रहा था। फिर उठाता है और उससे बात करना नहीं चाहता है कहता है। तो लिन उससे कहती है मैं तुम्हें कुछ बताने के लिए कॉल की थी, ये फू और मीना के बारे में है, क्या तुम इसमें इंटरेस्ट नहीं हो? आज रात में मिलना और डील करते हैं। वो मान जाता है। मीना और फू जा रहे थे। मीना देखती है कोई उनका पीछा कर रहे हैं। वो फू को बताती है। फू कहता है ये पानू का कार है। दूसरे तरफ वे जीत और मीना की बहन को ट्रीट देकर मीना के बारे में पूछ रहा था। ये सुनकर जीत डरने लगता है। तभी उसका टेक्स्ट आता है तो हमें कहीं जाना है बोलकर मीना की बहन को ले जाता है। मीना उससे कॉल करती है और हेल्प के लिए बुलाती है तो वो मीना की बहन को वहीं पर छोड़कर चला जाता है। पानू उन दोनों का पीछा कर रहा था। तभी आगे में जीत आ जाता है और पानू उनका पीछा कर नहीं पाता है। मीना जब घर आती है तभी वी भी वहाँ पर उसकी बहन को छोड़ने के लिए आ जाता है। वी और फू दोनों एक दूसरे को देखकर गुस्से में थे। मीना उनसे फू के बारे में सच नहीं बताती है और हम दोनों साथ में काम करते हैं कहती है। रात में मीना जब घर आती है फू के पापा उसे कॉल करके बताते हैं फू पानू के बारे में सब उन्हें बता दिया है और उनके पास एक प्लान है। अगले दिन पानू जब कंपनी जाता है सब मीना के बारे में बात कर रहे थे और ये एक सीक्रेट है कहते हैं। पानू सब सुन रहा था। फिर वो लोग जाने के लिए निकलते हैं तो पानू वहां से चला जाता है और उनका पीछा करता है। वो लोग सब मीना से मिलने के लिए जाते हैं। पानू भी उन पर नजर रखा हुआ था। तभी वहां पर मीना आ जाती है और पानू को देख लेती है और वो बताती है ये हमारा शोरूम है, चलो मैं तुम्हें दिखाती हूँ बोलकर उसे अंदर लेकर जाती है। पर वो उस पर बिलीव नहीं कर रहा था और ये पॉसिबल नहीं हो सकता है सोच रहा था। मीना उससे क्या हुआ है पूछती है तो वो कहता है मैं यहाँ पर फू का कार देखा। मीना अपने ऑफिस जाती है। वहाँ पर सब पहले से ही थे और उसे बर्थडे विश करते हैं और सब सेलिब्रेट करते हैं। पानू सोचा था कुछ और बात होगी पर यहाँ पर आया तो कुछ और ही निकला। फू मीना के साथ में एक्टिंग करने लगता है। ये सब देखकर पानू वहाँ से जा रहा था। फू के पापा उससे रोकते हैं फिर भी वो वहाँ से चला जाता है। उनका प्लान सक्सेस हो गया था। पानू अभी भी बिलीव नहीं कर पा रहा था। फू के पापा ये सब अरेंज किए थे और वो सबसे कहते हैं ये नाटक का सिर्फ फास्ट सीन है। फू उनसे पूछता है आप कहना क्या चाहते हैं। उसके पापा कहते हैं इसका मतलब ये है कि अभी और भी बहुत सारे सीन होंगे। ये सब सुनकर फू गुस्से में था। उसके पापा उसे समझाते हैं ये सब तुम्हारे लिए कर रहे हैं। फू उनसे पूछता है क्या आप चाहते हैं मैं इस लड़की से शादी करूं? हम सिर्फ फेक फियांसे बने हैं। ये सब सुनकर फू की मम्मी भी गुस्से में थे और वो कहते हैं वो इस लड़की को एक्सेप्ट नहीं कर सकते। मीना भी कहती है मैं भी नहीं चाहती आपके बेटे से शादी करो, भले ही ये एक नकली शादी है। फू की मम्मी मीना के स्टेटस के बारे में बात करते हैं तो फू के पापा मीना से माफी मांगने के लिए कहते हैं, पर वो नहीं मानते हैं और फू को साथ में लेकर चले जाते हैं। फू के पापा उन्हें रोक रहे थे और उनकी तबीयत बिगड़ने लगती है। मीना उन्हें मेडिसिन खिला रही थी पर वो नहीं खा रहे थे।
थे।
उन्हें जबरदस्ती खिला देते हैं, फिर उन्हें हॉस्पिटल लेकर जाते हैं। फू बहुत सैड था। मीना उसे सहारा देती है। उसकी मम्मी आकर फू से पूछते हैं तुम्हारे पापा कैसे हैं। घर वालों को उनकी बीमारी के बारे में कुछ भी पता नहीं था, बस उनके सेक्रेटरी और मीना जानते थे। डॉक्टर बाहर निकलते हैं और बताते हैं वो ठीक है। सब उनसे मिलने के लिए जाते हैं। फू उनसे ऐसे बात करने के लिए माफी मांगता है। फू के पापा उससे पूछते हैं क्या तुम उनके लिए मीना से शादी करोगे, बस दो साल के लिए, जब तक बोर्ड मेंबर CEO के रूप में मेरे जगह लेने के लिए तुम पर भरोसा नहीं करते। दो साल के बाद में कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो जाएगा।
ते
फू की मम्मी फू को समझाते हैं और उससे मानने के लिए रिक्वेस्ट करते हैं। वो मान जाता है और मीना को बाहर ले जाकर क्या तुम मुझसे शादी करोगी पूछता है।
हैं।
मीना मान जाती है। दो साल के बाद में वो दोनों अलग हो जाएंगे। अगले मॉर्निंग लिन टी को कॉल करती है। वो सोया था, कॉल रिसीव करता है। लिन उसे न्यूज चेक करने के लिए कहती है पर वो बाद में करेगा बोलकर फोन काट देता है। लिन उसे टेक्स्ट करती है। वो देखता है फू और मीना दोनों शादी करेंगे। ये देखकर वो चौंक जाता है। जब फू उसके पापा को घर लेकर आता है, टी बहुत गुस्से में था और तुम ये सब क्या कर रहे हो बोलकर उसे मारने के लिए जाता है। उसे रोकते हैं। टी उन्हें शादी के बारे में पूछता है। उसकी मम्मी उसे बताने ही वाले थे पर उसके पापा उन्हें रोक लेते हैं, इसीलिए वो उससे सच नहीं बताते हैं।
हैं।
वो बहुत गुस्से में था और फू से बहस करने लगता है। तुम दोनों कैसे शादी कर सकते हो? फू कहता है अगर तुम मुझ पर बिलीव नहीं कर रहे हो तो जाकर मीना से पूछ लो, हम दोनों शादी करने वाले हैं। वो बहुत गुस्से में था और वहाँ से चला जाता है। फिर लीन को कॉल करके कहता है फू और मीना को अलग कर दो, मैं भी तुम्हारा साथ दूंगा। रात में मीना सबको बताती है मैं नकली शादी करने वाली हूँ और उन्हें सब समझाती है बस दो साल के लिए।
ये।
अगले दिन मीना की मम्मी फू के फैमिली से मिलते हैं। फू के पापा मीना की मम्मी को भी एक्टिंग करने के लिए कहते हैं। घर पर चीत और मीना की बहन मीना की शादी के बारे में बात कर रहे थे, तभी वहाँ पर भी आकर सब सुन लेता है और वो किससे शादी कर रही है पूछता है। फू मीना और उसकी मम्मी को घर छोड़ने के लिए आता है। वी उसे देखकर बहुत गुस्से में था और मीना की मम्मी से पूछता है मीना क्या सच में इससे शादी करेगी? उसकी मम्मी कुछ भी नहीं बोलते हैं, इसलिए वो मीना को लेकर वहाँ से चला जाता है। वो भी उनके पीछे जाता है और उसे रोक रहा था पर वो बात नहीं सुनता है। वी बीच रास्ते में गाड़ी रोक लेता है। मीना उसे स्पीड ड्राइव करने से मना करती है, ये तुम्हारे लिए बहुत डेंजर है। वी उससे पूछता है क्या तुम मेरी परवाह करती हो? मीना हाँ कहती है। वी उसकी हाथ पकड़ता है तो वो कहती है तुम मेरे भाई हो इसीलिए मैं केयर करती हूँ। ये सुनकर वो सैड हो जाता है और उससे पूछता है क्या तुम मुझसे शादी करोगी?
ये सब सच नहीं है ना? मीना कहती है ये सच है, मैं फू से शादी करूंगी। वी उसे गले लगाकर मैं तुमसे प्यार करता हूँ कह रहा था और उसे नहीं छोड़ रहा था।
था।
तभी वहाँ पर फू आ जाता है और उसे छोड़ने के लिए कहता है। मीना फू के साथ में वहाँ से चली जाती है। वो बहुत सैड थी और रो रही थी। ये देखकर फू उसके आंसू पोंछने लगता है पर वो उसे रोकती है। फू उससे वी के बारे में पूछता है, वो तुम्हें टाइटली हग क्यों किया था? मीना उससे कहती है क्या एक भाई और बहन गले नहीं लगा सकते? और मैं तुम्हें एक्सप्लेन क्यों कर रही हूँ, ये तो एक फेक मैरिज है, हम एक दूसरे से प्यार नहीं करते हैं और मेरे पर्सनल लाइफ के बीच में मत आना। फू भी कहता है ठीक है मैं नहीं आऊँगा, दो साल जल्द ही ख़त्म हो जाएगी, दो साल के बाद तुम जा सकती हो अपने वही बाइक वाले लड़के के पास। अगले सीन में फू जब घर आता है, टी घर वापस आ गया था और फू से माफ़ी मांगता है। उनकी मम्मी दोनों को गले मिलने के लिए कहते हैं, दोनों गले मिलते हैं। ये देखकर उसके पापा बहुत खुश थे, पर टी का घर आने का रीजन कुछ और ही था और वो कुछ प्लान बना रहा था। अगले दिन आज मीना और फू की शादी हो रही थी। वहाँ पर मीना की मम्मी आते हैं, सब उन्हें ही देख रहे थे। वो मीना के पास जाकर कहते हैं उन्हें बहुत डर लग रहा है और उनकी पैर भी कांप रही है। मीना उन्हें अच्छे से एक्टिंग करने के लिए कहती है। पानू और उसके पापा मीना की मम्मी को घूरे ही जा रहे थे। लीन बहुत गुस्से में थी और बाहर चली जाती है। बाहर टी भी रहता है और वो शादी रोकने के लिए कुछ भी नहीं कर रहा था। ये देखकर लीन उससे तुम क्यों कुछ नहीं कर रहे हो पूछती है। टी कहता है आज का दिन बीतने दो, फिर हम अपना काम कर सकते हैं। मीना और फू बड़ों से ब्लेसिंग लेते हैं। सेरेमनी खत्म होने के बाद मीना की मम्मी की तबीयत ठीक नहीं रहती है, इसलिए वो उन्हें आराम करने के लिए ले जाती है। ये देखकर पानू और उसके पापा उनसे मिलने के लिए आ जाते हैं और मीना की मम्मी हांगकांग की है सोचकर इंग्लिश में बात करने लगते हैं, पर वो बात नहीं कर रहे थे। तभी वहाँ पर फू के पापा की सेक्रेटरी आ जाते हैं। पानू मीना के पापा के बारे में पूछता है वो अपनी बेटी की शादी में क्यों नहीं आए। सेक्रेटरी बताते हैं उनकी तबीयत ठीक नहीं है, इसीलिए वो नहीं आए बोलकर मीना की मम्मी को वहाँ से ले जाते हैं। ये देखकर उनको और शक होने लगता है। फू की मम्मी फू से मिलकर पूछते हैं तुम उस मैकेनिक लड़की के साथ में ये नकली शादी करने के लिए मान गए, क्या तुम्हारे पास अपने पापा के लिए ऐसा करने के अलावा और कोई रीजन है? ये सुनकर वो कहता है आप ये क्या बात कर रहे हैं, मैं कुछ नहीं समझा। तभी वहाँ पर मीना आ जाती है। फू की मम्मी उससे कहते हैं वो देखे तुम मीना के तरफ देख रहे थे। फू कहता है मैं क्यों उसके तरफ देखूंगा। उसकी मम्मी कहते हैं तुम अगर और कुछ सोच रहे हो तो वो मैकेनिक लड़की को अपनी बहू नहीं बना सकते। फू उन्हें समझाने के लिए कहता है मैं उस मैकेनिक लड़की से कभी भी शादी नहीं करूंगा। ये सुनकर मीना गुस्से में थी और सोचती है मैकेनिक होने में क्या गलत है।
रात में उनके रिसेप्शन पार्टी में फू के पापा की सेक्रेटरी मीना को बुलाने के लिए जाते हैं, पर वो वहाँ पर नहीं थी। सबको जाकर बताते हैं। ये जानकर वो लोग अब क्या करेंगे सोचकर टेंशन में थे। पर टी ये जानकर बहुत खुश था। पानू के फैमिली भी ये सब जानकर बहुत खुश हो रहे थे। मीना को दोबारा ढूंढते हैं पर वो नहीं मिलती है, इसलिए फू ये हैंडल करेगा बोलकर स्टेज पर चला जाता है और कहता है आज रात का रिसेप्शन पार्टी आगे नहीं बढ़ पाएगी, पार्टी यहीं पे खत्म होती है। ये सब सुनकर गेस्ट बातें करने लगते हैं। तभी वहाँ पर मीना मैकेनिक यूनिफॉर्म पहनकर आ जाती है और कहती है ऐसे खत्म नहीं हो सकता। फिर वो स्टेज पर जाती है। सब उसे ऐसे कपड़े में देखकर हैरान थे। फू उससे पूछता है तुम ये सब क्यों कर रही हो। वो फू और उसकी मम्मी की बातें सुन ली थी और चीत से अपनी मैकेनिक यूनिफॉर्म मंगवाती है और फू से पूछती है क्या तुमको मैकेनिक दुल्हन पसंद नहीं है। फू के पापा अपने सेक्रेटरी को स्टेज पर हैंडल करने के लिए भेज देते हैं। वो जाकर अच्छे से हैंडल कर लेते हैं। मीना उसे स्माइल करने के लिए कहती है। ये सब देखकर फू के फैमिली और टी बहुत गुस्से में थे। पार्टी ख़त्म होने के बाद वो लोग घर आते हैं। फू मीना की आज की हरकत से बहुत गुस्से में था और तुम ये सब क्यों की पूछता है। मीना उससे कहती है क्या तुम्हें ये पसंद नहीं आया? रिसेप्शन में सभी को ये आउटफिट पसंद आया। क्या तुम मेरे जैसे मैकेनिक दुल्हन के लिए शर्मिंदा हो? वो वहाँ से चला जाता है। जब वापस आता है तो वो उसे सोफे में सोने के लिए कहती है, पर फू उसे ही सोफे में सोने के लिए कहकर बेड पर जा रहा था। मीना उसे पकड़ लेती है और उसे सोफे में सोने के लिए कहती है और दोनों पिलो से फाइट करने लगते हैं। फू उसे पकड़ लेता है। उसकी हेयर उसके बटन में फंस गई थी। मीना हेयर निकालने के लिए कहती है, वो निकाल देता है तो वो उसे मारकर वहां से चली जाती है और डोर बंद करके वो उसे बाहर सोने के लिए कहती है। फू उसे डोर खोलने के लिए कहता है पर वो नहीं खोलती है। फू को बाहर सोफे में सोना पड़ता है पर वो सो नहीं पा रहा था। मीना नींद में चलकर बाहर आती है और वो ऊपर से कूदने वाली थी। फू उसे रोक लेता है, वो नींद में थी। उसे अंदर लेकर आता है और बेड पर सुलाकर जा रहा था। मीना उसे जाने के लिए नहीं देती है और अपनी मम्मी सोचकर उसे हग करने लगती है और उसे नहीं छोड़ रही थी। इसीलिए फू उसके साथ में ही सोता है और वो उसके साथ में बहुत खुश था। अगले दिन जब वो उठता है मीना सोई थी। उसे उठने के लिए कहता है। मीना और थोड़ी देर सोने के लिए कहकर उसके गाल पर किस करती है। फू उसे घूरने लगता है। मीना जब आंख खोलकर देखती है उसे देखकर डर जाती है। उसे लात मारने लगती है और उसे पूछती है तुम यहाँ अंदर कैसे आ गए, क्या तुम मेरे साथ कुछ किए हो? फू कहता है क्या तुम पागल हो, तुम ही तो डोर बंद की थी।
अगर तुम डोर नहीं खोलती तो मैं अंदर कैसे आता। मीना कहती है, ये सच नहीं है, मैं क्यों तुम्हारे लिए डोर खोलूंगी। फू बताता है, कल तुम नींद में चल रही थी, क्या तुम्हें कुछ भी याद नहीं है। मीना ये जानकर कहती है, क्या मैं फिर से नींद में चलने लगी, मैं नींद में क्या क्या की थी। फू से डराने के लिए कहता है, तुम बहुत कुछ की थी, तुम सोई थी और नींद में बात करने लगी और तुम मेरे लिए अपने कपड़े उतारने लगी। हे भगवान, इतने सारे बातें। मीना भी जानती थी वो झूठ बोल रहा है और मैं ऐसे नहीं कर सकती बोलकर वहां से चली जाती है। फू की मम्मी उसका बाहर वेट कर रहे थे, वो दोनों लेट से आते हैं। फू के पापा उन दोनों का रूम दिखाने के लिए लेकर जाते हैं। टी नीचे आ रहा था। मीना को देखकर कहता है, यहाँ पर सब कैसा चल रहा है मीना। फिर कहता है, मुझे तो अभी तुम्हें भाभी बुलाना चाहिए। मीना कहती है, तुम मुझे पहले जैसे बुलाते थे वैसे ही बुलाओ। फू के पापा कहते हैं, टी तुम्हें भाभी बोले यही सही है। टी गुस्से में था और वहाँ से चला जाता है और सोचता है वो मीना को गलत समझा था, तुम बाकी लड़कियों की तरह ही हो। मीना स्विमिंग पूल के तरफ जाती है और वो देखती है एक वर्कर स्विमिंग पूल साफ कर रहा है और वो जाकर उनकी हेल्प करती है। फू जब उसे देखता है तो उसे देखकर बहुत खुश था। उसकी मम्मी जब वहाँ पर आते हैं तो वो उन्हें मीना के तरफ देखने नहीं देता है। लीन वहाँ पर आती है और मीना को देखकर उसकी मम्मी को बता देती है। ये देखकर वो गुस्से में थे और उसके पास जाकर तुम ये क्या कर रही हो पूछते हैं। मीना पूछती है, क्या मैं कुछ गलत कर दी? लीन कहती है, तुम ये सब काम क्यों कर रही हो? ये जिसका काम है उसे करने दो। क्या तुम सच में अमीर हो? तुम ऐसे एक्ट कर रही हो जैसे तुम्हारे पेरेंट्स गरीब हैं। ये सुनकर वो गुस्सा हो जाती है और फू से उसकी शिकायत करने लगती है। लीन मीना को हाथ छोड़ने के लिए कहकर उसे धकेल देती है। मीना एक प्लांट से कीड़ा को पकड़कर उसके हाथ में दे देती है। वो ये देखकर बहुत डर जाती है और फू की मम्मी के हाथ में दे देती है। वो ये देखकर डर जाते हैं और चिल्लाने लगते हैं और कीड़ा को उछाल देते हैं। वो जाकर लीन की हेयर में गिरती है। फू की मम्मी तुम्हारी हेयर में है बताते हैं। वो डर से भाग रही थी और नीचे गिर जाती है। मीना वहाँ से जाने लगती है। फू उससे रोककर तुम ये सब क्या की पूछता है। वो बहुत गुस्से में थी क्योंकि लीन उसकी मम्मी पापा की बुराई की थी और वहाँ से चली जाती है। अगले दिन मीना अपनी मम्मी से बात कर रही थी, फिर एक्सरसाइज करने के लिए जाती है। वहाँ पर फू पहले से ही रहता है और उसके पास आकर क्या तुम मुझे देख रही थी पूछता है। मीना नहीं कहती है, मैं भी एक्सरसाइज करने के लिए आई हूँ, पर फू कहता है अभी मैं ये रूम यूज कर रहा हूँ। मीना कहती है, पर पापा मुझे परमिशन दे दिए हैं, वो बोले थे ये मेरी भी घर है। फू उसके पास जाकर नहीं कहता है, फिर भी वो अंदर चली जाती है और वर्कआउट कर रही थी। फू उसे ही देख रहा था, फिर उससे बहस करने लगता है और उसकी बुराई करता है। मीना गुस्सा हो जाती है और उसे एक पंच मारने के लिए जाती है, पर वो उसे ही पकड़ लेता है और दोनों फाइट करने लगते हैं। फू नीचे गिर जाता है तो मीना उसके पैर से टकराकर वो भी उसके ऊपर गिर जाती है और दोनों एक दूसरे को देखकर खो जाते हैं। तभी फू का कॉल आता है तो फू उसे उठने के लिए कहता है। वो उठ जाती है। फू फोन पर बात कर लेता है, फिर चलो मैं फाइट करने के लिए रेडी हूँ कहता है। दोनों फाइट करने लगते हैं और साथ में बहुत मस्ती करते हैं और दोनों बहुत खुश थे। अगले सीन में दोनों कंपनी जा रहे थे, तभी वो लोग फू के पापा की सेक्रेटरी को देखकर कार रोक लेते हैं और उनके पास जाकर क्या हुआ है पूछते हैं। वो बताते हैं उनकी कार खराब हो गई है, मीना वो ठीक करेगी कहती है और कार ठीक कर रही थी।
वो
पर वहाँ पर कुछ लड़के बैठे थे और मीना को घूरने लगते हैं।
पर ये
ये देखकर फू अपना कोट निकालकर उससे पीछे से ढकने की कोशिश कर रहा था। मीना उसे ऐसा देखकर तुम ये क्या कर रहे हो पूछती है। वो कहता है यहाँ पर बहुत गर्मी लग रही है और मैं भी तुम्हारी हेल्प करना चाहता हूँ।
है
सेक्रेटरी ये देखकर बहुत खुश हो रहे थे।
और
फू मीना के लिए कितना पॉजिटिव है सोचने लगते हैं।
मीना
मीना उन्हें कार स्टार्ट करने के लिए कहती है, कार स्टार्ट हो जाती है। सेक्रेटरी मीना की तारीफ करते हैं। मीना फू को देखकर इशारा करके देखे कहती है तो फू कहता है इसे तो कोई भी ठीक कर सकता था।
इस
मीना उसे क्या सच में पूछती है, पर वो मीना की टैलेंट से बहुत खुश था।
था
दोनों कंपनी जाते हैं। फू उसे कार में जो भी बोला था उसके लिए उससे सॉरी कहता है।
है
मीना उससे माफ कर देती है और खुश थी और वो शर्मा रही थी। फू देखता है उसकी फेस में ऑयल लगा हुआ है और उसे बताता है।
है
फिर उसके फेस साफ करने लगता है। ये सब ऊपर से लीन और उसका भाई देख रहे थे। लीन गुस्से में थी और फू को आवाज लगाती है। फिर सब जा रहे थे। लीन फू का हाथ को पकड़ी रहती है और नहीं छोड़ रही थी। मीना उसकी इंसल्ट करती है। लीन गुस्सा हो जाती है और उसके ऊपर चिल्लाने लगती है।
पानु
मीना की काम में हेल्प करेगा कहता है। फिर दोनों अंदर चले जाते हैं। ये सब देखकर फू जेलस हो रहा था। अगले सीन में सबको मीना की शादी के बारे में पता चल गई थी और वो सब मीना की मम्मी से पूछने के लिए आ जाते हैं। वहाँ पर वी आ जाता है और सबको रोक लेता है और सबको जाने के लिए कहता है। सब डर से चले जाते हैं। ये सब देखकर मीना की मम्मी की तबीयत बिगड़ जाती है और वो बेहोश हो जाते हैं।
पानु
पानू मीना के लिए कॉफ़ी लेकर आता है और उससे बहुत सारे सवाल करने लगता है, पर वो फू और उसके बारे में कुछ भी नहीं बताती है और ये प्राइवेट है कहती है। वो फाइल हटा रही थी तभी गलती से कप नीचे गिरकर टूट जाती है।
वो
वो कप उठा रही थी और उसके हाथ में चोट लग जाती है।
पानु
पानू उसकी चोट देखने के लिए जाता है। फू और लिन जब आते हैं, लिन उन दोनों को साथ में देख लेती है।
और
फू को बताती है। वो जब उन दोनों को साथ में देखता है तो वो बहुत गुस्सा हो जाता है।
दूसरे
दूसरे तरफ मीना की मम्मी जागते हैं और चीत से मीना के बारे में बात कर रहे थे। मीना फू के पापा से पैसे उधार ली है, पर कर्ज चुकाने के लिए उससे शादी क्यों करनी पड़ी, ये सब भी सुन लिया था और उन्हें सब सच बताने के लिए कहता है।
है।
फू मीना की चोट में मेडिसिन लगा देता है और उसके साथ में एक्टिंग करने लगता है।
ये
ये सब देखकर लिन गुस्सा हो रही थी। पानू उसे रोक रहा था, फिर उसे वहाँ से लेकर चला जाता है।
उनके
उनके जाने के बाद फू उससे पानू के बारे में पूछता है, तुम दोनों कब से क्लोज हो गए? मीना उसे समझाने लगती है, पर वो बहुत गुस्से में था और कहता है तुम सबको अपने जाल में फंसाती हो, पहले टी को फंसाई और अब पानू को भी।
है।
ये सुनकर वो गुस्सा हो जाती है और दोनों बहस करने लगते हैं। मीना उसे एक थप्पड़ मारने वाली थी।
पर वो उसके हाथ को पकड़ लेता है और उसे किस करने वाला था। तभी वहाँ पर एक एम्प्लॉय आकर बताती है कोई आपसे मिलने के लिए आए हैं। फू उसे अंदर भेजने के लिए कहता है। वी आया था। ये देखकर मीना चौंक जाती है। फू उसे देखकर तुम यहाँ पर क्यों आए हो पूछता है। वी कहता है मैं मीना को वापस लेने के लिए आया हूँ और मीना को ये सब बंद करने के लिए कहता है। मैं जानता हूँ तुम इस आदमी से क्यों शादी की हो। फिर उसे उनका दिया हुआ पैसा वापस कर देता है। फू कहता है ये सब इतना इजी नहीं है, मीना मुझसे शादी की है, अपनी कर्ज चुकाने के लिए मुझसे शादी नहीं की है। और मीना को पकड़कर मैं सच बोल रहा हूँ ना हनी कहता है। ये सब देखकर वी गुस्सा हो जाता है और उसे मारना चाहता था। मीना उसे रोक लेती है। फिर वी को पकड़कर वहाँ से ले जाती है। फू बहुत गुस्से में था। सेक्रेटरी आकर वो आदमी कौन था पूछते हैं। फू बताता है ये उसका एक्स बॉयफ्रेंड है। ये सब जानकर वो फू को मीना के पास जाने के लिए कहते हैं। मीना वी की पैसा वापस कर देती है पर वो नहीं लेता है और उसकी मम्मी के बारे में बताता है। मीना मम्मी को क्या हुआ है पूछती है तो वो उसे साथ में चलने के लिए कहता है। दोनों वहाँ से चले जाते हैं। सेक्रेटरी उन्हें रोक रहे थे पर वो नहीं सुनते हैं। वो फू को बताते हैं दोनों कहीं चले गए हैं, तुम उसके हस्बैंड हो तो तुम उसके पास जाओ और उसे वापस लेकर आओ, पर वो नहीं जाएगा कहता है। हम रियल हस्बैंड वाइफ नहीं है, मुझे उसकी कोई परवाह नहीं है। सेक्रेटरी पूछते हैं तब हमारा प्लान का क्या होगा। फू कहता है आप मुझसे करवाना क्या चाहते हैं, वो यहाँ पर रहना नहीं चाहती है तो मैं उसे पकड़कर क्यों रखूँ, उसे जो भी करना है करने दो बोलकर वहाँ से चला जाता है। सेक्रेटरी जाकर फू के पापा को बताते हैं। वो ये सब जानकर चौंक जाते हैं।
हैं।
मीना उन्हें कभी भी नहीं बताई थी उसका एक्स बॉयफ्रेंड है और उनकी तबीयत बिगड़ने लगती है। सेक्रेटरी उन्हें मेडिसिन देते हैं। वो फू को बुलाने के लिए कहते हैं तो वो आ जाता है। उसके पापा मीना को वापस लाने के लिए कहते हैं। फू उनकी ऐसी हालत देखकर मैं लाने के लिए जाऊंगा कहता है। मीना जब घर आती है सब लोग उसे देखकर उनके घर पर आ जाते हैं और उससे सवाल पूछने लगते हैं। मीना कहती है आप सब पहले अपने बच्चों को देखो फिर बाकियों को देखना। सब ये सुनकर चुप हो जाते हैं। मीना का दुश्मन नोट वहाँ पर आता है और सभी को मीना के बारे में वही बताया था और सबका लीडर था।
है।
दोनों बहस करने लगते हैं। वो मीना को मारने वाला था, वी उसका हाथ पकड़ लेता है और उसे एक पंच मारता है। वो वी को मारने के लिए जाता है पर वी उसका गला पकड़ लेता है। नोट की मम्मी वहाँ पर आ जाते हैं और उसे डांटने लगते हैं और उसे वहाँ से ले जाते हैं।
है।
मीना अपनी मम्मी से मिलकर बहुत खुश थी। फिर वो लोग घर आते हैं। दूसरे तरफ फू अपने पापा को घर लेकर आता है। टी फू को मीना और वी के बारे में कहकर टीस करने लगता है। वो ये सब सुनकर बहुत गुस्से में था। रात में फू मीना की टेक्स्ट कॉल का वेट कर रहा था पर वो अभी तक उसे नहीं की थी। फिर वो थोड़ी देर के बाद में टेक्स्ट करती है वो आज घर नहीं आएगी। ये देखकर वो गुस्से में था। फिर उससे मिलने के लिए चला जाता है। वो मीना के घर जाता है और डोर खोलता है। मीना डोर का आवाज़ सुनकर बाहर देखने के लिए जाती है। वो छिपकर अंदर घुस रहा था। मीना उसे चोर समझकर मारने लगती है। उसकी मम्मी आकर टॉर्च मारते हैं तो ये फू था। उसकी मम्मी तुम इतनी रात में क्यों आए हो पूछते हैं तो वो बताता है पापा मीना के लिए बहुत वरीड थे और उनकी तबीयत ठीक नहीं है। ये जानकर मीना घर जाने के लिए रेडी हो जाती है और वो अपनी सामान पैक करने के लिए चली जाती है। मीना की मम्मी फू को मीना के बारे में बताते हैं और उसकी ख्याल रखने के लिए कहते हैं। वो उनसे प्रॉमिस करता है हाँ मैं उसकी अच्छे से ख्याल रखूंगा। मीना की मम्मी ये सुनकर बहुत खुश थे। मीना और फू जा रहे थे तभी आगे में नोट और उसके फ्रेंड आकर कार रोक लेते हैं। मीना कार से बाहर निकलती है और उसका इंसल्ट करके वहाँ से चले जाते हैं, पर बीच रास्ते में ही उनका कार पंचर हो जाती है। वो लोग दोबारा फिर से आ जाते हैं। मीना और नोट बहस करने लगते हैं। नोट दोनों को मारने के लिए जाता है पर फू उसे एक लात मारता है। नोट फिर से उसे मारना चाहता था। दोनों उसे मारकर वहाँ से चले जाते हैं। मीना की पैर में मोच आ गई थी और वो चल नहीं पा रही थी, इसीलिए फू उसे उठाकर लेता है। दोनों एक जगह में रुकते हैं। फू उसके पैर चेक कर रहा था तभी वो लोग आ जाते हैं। फू और मीना वो सबको मारकर वहाँ से चले जाते हैं। फिर दोनों एक रेस्टोरेंट में खाने के लिए जाते हैं और दोनों एक दूसरे को खिला रहे थे। ये सब टी देखकर बहुत गुस्से में था। फिर लिन को कॉल करके तुम कहाँ हो पूछता है। वो उससे मिलने के लिए जा रहा है। उससे मिलता है और हम दोनों साथ में मिलकर फू और मीना की ब्रेकअप करवाएंगे कहता है। वो मान जाती है। अगले सीन में मीना और फू दोनों घर आ गए थे। फू बाथरूम में रहता है तभी वहाँ की लाइट ऑफ डाउन होने लगती है। ये देखकर वो मीना को मस्ती करने से मना करता है। बाहर आकर देखता है तो वो वहाँ पर नहीं थी। मीना उसके पीछे से आती है। वो अंधेरे में मीना को फेस मास्क में देखकर डर कर चिल्लाने लगता है। मीना टॉर्च ऑन करके ये मैं हूँ कहती है, पर वो बहुत डर गया था। मीना उसे अपने रूम में जाकर सोने के लिए कहकर जा रही थी, पर फू उसे पकड़ लेता है और मैं नहीं जाऊंगा, मुझे भूत से डर लगता है बोलकर मैं तुम्हारे साथ में सोऊंगा कहता है और उसे नहीं छोड़ रहा था, इसीलिए मीना उसे नीचे सोने के लिए कहती है। वो नीचे उसकी हाथ पकड़कर सोता है। अगले मॉर्निंग दोनों नीचे साथ में सोए थे। मीना जब उठती है अपने आप को उसके साथ में देखकर उसे लात मारने लगती है। फू उसे क्या हुआ है पूछता है। मीना कहती है मैं नीचे कैसे आ गई, क्या तुम मुझे नीचे खींच कर लाए? फू कहता है क्या तुम पागल हो, मैं जब उठा और तुम्हें देखा तो तुम पहले से ही ऐसे थी तो मैं इसे रहने दिया। मीना पूछती है क्या तुम मेरे साथ कुछ किए? तो वो कहता है मैं बस तुम्हें गले लगाया था, वैसे तुम्हारी हेयर स्मेल अच्छी है। मीना उसे पिलो फेंक कर मारती है और उसे जल्द ही उठने के लिए कहती है तो वो वहाँ से चला जाता है। पर मीना को अब उसके साथ में अच्छा फील हो रहा था और फू भी बहुत खुश था। फिर दोनों फैक्ट्री जाते हैं और काम कर रहे थे। पानू और उसके पापा उन पर नजर रख रहे थे। पानू के पापा कहते हैं अगर फू ऐसे ही काम करता रहेगा तो वो लोग क्या करेंगे, ये सब मीना के वजह से हो रहा है। मीना अगर यहाँ पर नहीं आती तो फू काम पर ध्यान नहीं देता। पानू कहता है क्या होगा अगर हम उससे छुटकारा पा जाए बोलकर खुश हो रहा था और उसका प्लान कुछ और था। मीना और फू दोनों काम देख रहे थे तभी वहाँ पर पानू आता है और उनके ऊपर बॉक्स को धकेल देता है। मीना ऊपर देख लेती है और फू को साइड कर लेती है, पर उसके ऊपर सब बॉक्स गिरती है। उसे चोट लग जाती है और वो बेहोश थी। फू उसे हॉस्पिटल लेकर जाता है। नर्स बाहर निकलते हैं तो फू उनसे मेरी वाइफ कैसी है पूछता है। वो डेंजर से बाहर है कहते हैं। ये सुनकर उसे राहत मिलती है। फिर वो सेक्रेटरी से सीसीटीवी फुटेज चेक करने के लिए कहता है। वो चेक करते हैं, फिर कहते हैं बॉक्स अपने आप अचानक से नीचे गिर गया, लेकिन मुझे नहीं पता कि ये अपने आप कैसे गिर गया। वो उन्हें अपने फोन पर क्लिप भेजने के लिए कहता है और वो सोचता है मीना अगर वहाँ से भाग जाती तो उसे चोट नहीं लगती, पर वो मुझे धकेल कर खुद को चोट पहुँचा ली। फिर वो मीना से मिलने के लिए जाता है और उसे जल्दी उठने के लिए कहता है मुझे तुमसे बहुत सारी बातें करनी है। दूसरे तरफ वी कंपनी मीना से मिलने के लिए जाता है और मीना कहाँ है पूछता है। उससे आज जो भी हुआ उसके बारे में बताते हैं तो वो ये सुनकर बहुत टेंशन में था। मीना जागती है तो फू उसकी केयर कर रहा था। मीना ठीक है कहती है। फू उससे कहता है मैं तुम्हारे लिए कितना भी पैसा खर्च करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मैं अपनी वाइफ को नहीं खो सकता। अगले सीन में सेक्रेटरी हॉस्पिटल जाने के लिए फैक्ट्री से निकलते हैं। तभी पानू और उसके पापा आकर आज की एक्सीडेंट के बारे में पूछते हैं, ये सब कैसे हुआ। वो कहते हैं मुझे लगता है कि कोई इसे जानबूझकर किए हैं, अपने आप बॉक्स तो नहीं गिर सकते, पर अच्छा है कि अभी मीना ठीक है। ये सुनकर वो दोनों चौंक जाते हैं। सेक्रेटरी हॉस्पिटल जा रहे हैं बोलकर चले जाते हैं। पानू और उसके पापा की प्लान फेल हो गई थी। वो लोग सोचे थे मीना अगर कंपनी नहीं आएगी तो फू अकेले कैसे काम करेगा। अगले सीन में फू मीना को खाना खिला रहा था, पर वो खुद खा लेगी कहती है, पर फू उसे नहीं देता है और कहता है तुम मेरी जान बचाई तो मैं तुम्हें रिपे कर रहा हूँ। मीना कहती है मेरा मतलब तुम्हें बचाने का नहीं था, मैं बॉक्स गिरते हुए देखी इसलिए तुम्हें साइड कर ली। फू कहता है तुम मुझे बचाई इसका मतलब तुम मुझे लाइक करती हो ना। मीना नहीं कहती है और तुम मुझे खाने के लिए नहीं दे रहे हो तो मैं नहीं खाऊंगी बोलकर रूठ जाती है। फू उसे मनाने लगता है, वो मान जाती है और दोनों बहुत खुश थे। तभी कोई डोर नॉक करते हैं। वी उससे मिलने के लिए आया था। ये देखकर फू गुस्सा हो रहा था। वी मीना से मिलता है। ये देखकर फू मीना को टच करने से मना करता है, ये मेरी वाइफ है। ये सुनकर वी गुस्सा हो जाता है और कहता है तुम्हारे पास मीना के लिए कोई अधिकार नहीं है और ये एक नकली शादी है, तुम जेलस क्यों हो। फू कहता है मैं जेलस नहीं हूँ, दूसरों के नज़र में मीना मेरी वाइफ है। कोई अगर तुम्हें मेरी वाइफ की हाथ पकड़े देखेंगे तो वो लोग क्या सोचेंगे। पर वी कहता है यहाँ पर कोई भी नहीं है, हम बस तीनों हैं। तभी वहाँ पर लीन आ जाती है और फू को चेक करने लगती है, कहीं तुम्हें चोट तो नहीं लगी है बोलकर उसका हाथ को नहीं छोड़ रही थी। ये देखकर मीना जेलस हो रही थी और कहती है अगर तुम एक दूसरे के लिए स्वीट बनने जा रहे हो, क्या तुम इसे करने के लिए कहीं और जा सकते हो? मुझे रेस्ट करनी है। फू लीन को जाने के लिए कहता है और वी को भी जाने के लिए कहता है।
पर वी कहता है, मैं मीना को ये कहते नहीं सुना कि वो मुझे जाने के लिए बोल रही है। लीन भी वहाँ से नहीं जा रही थी। फिर फू को ले जाकर फ्रूट खिलाने लगती है। ये देखकर मीना जेलस हो रही थी और वी को खाना खिलाने के लिए कहती है। वो उसे खिला रहा था। फू उसे रोक लेता है और कहता है, मीना की ध्यान रखना ये मेरा काम है। मीना फू से कहती है, मैं वी को मुझे खिलाने के लिए बोली, इसका तुमसे कोई लेना देना नहीं है, जाओ और अपना फ्रूट्स खाओ। फू गुस्से में था और कहता है, ठीक है, तुम्हें जो भी करना है करो, जो तुम्हें खुशी दे। और लिन से फ्रूट्स खिलाने के लिए कहता है। वो उसे खिला रही थी। ये देखकर मीना गुस्सा हो जाती है और वी को खिलाने के लिए कहती है। फू ये देखकर बहुत जेलस हो रहा था। फिर लिन की तारीफ करने लगता है और उसे खिलाने के लिए कहता है। सेक्रेटरी जब आते हैं उन्हें ऐसे देखकर वो हैरान थे। लिन फू के साथ में चिपकी रहती है। ये देखकर मीना गुस्सा हो रही थी। फिर सेक्रेटरी से कहती है, क्या आप उन्हें अपने आवाज़ कम रखने के लिए कह सकते हैं, मुझे रेस्ट करनी है। वो जाकर लीन को धीरे बात करने के लिए कहते हैं। लीन उन्हें मीना के पास जाकर कहने के लिए कहती है, मैं वैसे ही रहूंगी जैसे मैं चाहती हूँ, तुमको इससे कोई प्रॉब्लम है? वो मीना के पास आकर कह रहे थे। मीना कहती है, वो सब सुन ली है। फिर दोनों बहस करने लगते हैं। लीन मीना को मारने के लिए जा रही थी। वी उससे रोक लेता है और कहता है, अगर मीना को छोटी सी भी खरोच आई तो मैं चुप नहीं रहूंगा। फू वी से कहता है, तुम इसमें इन्वॉल्व क्यों हो रहे हो, मीना मेरी वाइफ है, मैं उसे प्रोटेक्ट करूंगा। और दोनों बहस करने लगते हैं। फू गुस्सा हो जाता है और उसे एक पंच मारता है तो वी भी उसे एक पंच मारता है। फिर दोनों फाइट करने वाले थे। मीना उन दोनों को रोक लेती है और वी से क्या तुम ठीक हो पूछती है तो वो ठीक है कहता है। वो ये देखकर बहुत गुस्से में था। मीना उसके बारे में नहीं पूछी और वी के बारे में पूछी। वो बहुत गुस्से में था और हॉस्पिटल से चला जाता है और अपना गुस्सा निकालने लगता है, पर वो खुद को ही चोट पहुंचा लेता है। तभी उसके पापा आते हैं और क्या तुम जेलस हो पूछते हैं। वो नहीं है कहता है तो उसके पापा कहते हैं उनके सेक्रेटरी उन्हें सब बता दिए और उसे मीना को पटाने के लिए एडवाइस देते हैं। फू की मम्मी ये सब सुनकर सोच में पड़ जाते हैं। सिर्फ दो साल के लिए वो पहले से ही परेशान है, पर अब मैकेनिक लड़की को हमेशा के लिए मेरी बहू बननी पड़ेगी, वो अब क्या करेंगे। फिर वो लिन को कॉल करके कल मिलने के लिए बुलाते हैं, पर ये सीक्रेट है। लिन टी के साथ में रहती है। वो क्यों बुलाए हैं पूछता है तो वो उसे कुछ भी नहीं बताती है। अगले दिन मीना हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होती है। वी उससे मिलने के लिए आता है और उसे साथ में लेकर जाता है। सेक्रेटरी ये देखकर फू को कॉल करके बताते हैं, फिर उनका पीछा करते हैं। वी मीना को फू के घर पर छोड़ देता है। सेक्रेटरी फू को कॉल करके बताते हैं, फिर वहां से वापस चले जाते हैं। फू की मम्मी लिन से मिलते हैं और उसे कहते हैं वो चाहते हैं कि तुम फू को उस लड़की से दूर कर दो। लिन पूछती है आप मुझसे करवाना क्या चाहते हैं? फू मेरे चेहरा भी देखना नहीं चाहता है। फू की मम्मी उनके पास एक आइडिया है, कहते हैं तुम फू के साथ में कंपनी में काम करो, तुमको अपने पापा और पानू का हेल्प लेनी चाहिए। लीन इसके लिए मान जाती है। मीना घर आती है। फू उससे बात करने के लिए साइड में ले जाता है और वो वी के साथ में आई थी, इसीलिए वो बहुत गुस्से में था और कहता है क्या तुम मेरा वेट नहीं कर सकती थी? मीना कहती है मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है कौन छोड़ता है, ये सेम है। फू ये सेम नहीं है कहता है तो मीना क्यों सेम नहीं है पूछती है। फू कहने वाला था क्योंकि मैं तुमसे प्यार करता हूँ, पर वो ना बोलकर दोनों बहस कर रहे थे। मीना गुस्सा हो जाती है और उसे मारने वाली थी। फू उसकी हाथ पकड़ लेता है और उसे किस कर लेता है। मीना उससे दूर हो जाती है। फू उसके पास आकर कहता है क्या तुम्हें अभी पता चला मैं तुम्हारे लिए क्या फील करता हूँ? मीना उसे एक पंच मारती है तो वो स्विमिंग पूल में गिर जाता है। ये सब फू के पापा देख रहे थे और फू मीना से प्यार करता है जानकर बहुत खुश थे। अगले दिन फू और मीना कंपनी जाने के लिए घर से निकलते हैं। फू उसके साथ में अच्छे से ट्रीट कर रहा था। ये देखकर फू के पापा बहुत खुश थे, पर उसकी मम्मी खुश नहीं थे। फू के पापा उन्हें स्माइल करने के लिए कहते हैं। फू और मीना दोनों ऑफिस जाते हैं। तभी वहाँ पर लीन आती है और वो भी कंपनी में काम करेगी कहती है और वो फू की सेक्रेटरी है बोलकर उससे चिपक रही थी। ये देखकर मीना जेलस हो रही थी और वहाँ से चली जाती है। फू उससे रुकता है पर वो नहीं सुनती है। लीन फू को जाने नहीं देती है। मीना बाहर निकलती है और वो बहुत गुस्से में थी। पानू मीना से मिलने के लिए आता है पर वो फू है सोचकर तुम बहुत जल्दी आ गए पूछती है। पानू मैं हूँ कहता है। ये सुनकर वो चौंक जाती है। पानू उससे कुछ बात करने के लिए आया है कहता है। लीन फू के साथ में चिपकी रहती है। फू को उससे छुटकारा पाने के लिए एक आइडिया मिल जाता है और उसे इस रूम में वेट करने के लिए कहता है। वो जब वापस आएगा तो उसे सब काम सिखाएगा। फिर उसे रूम में जाने के लिए कहता है। वो अंदर चली जाती है। फू डोर ना खुले इसीलिए वहाँ पर सब प्लांट्स रख देता है और वहाँ से चला जाता है। पानू मीना से फू के पापा का कंपनी के बारे में बात कर रहा था और मीना को अपने तरफ करने की कोशिश करता है। वो इसमें इंटरेस्ट है कहती है। ये सुनकर वो खुश हो जाता है और उसे हाथ मिलाने के लिए आगे बढ़ता है। तभी वहाँ पर फू आ जाता है और उसे जाने के लिए कहता है। वो अपनी वाइफ से फ्लर्ट करना चाहता है। पानू उसे जो भी बोला उसके बारे में सोचना बोलकर वहाँ से चला जाता है। लीन अभी तक फू का वेट कर रही थी। फिर डोर ओपन करने के लिए जाती है पर डोर नहीं खुलता है। पानू भी लीन को ढूंढ रहा था। लीन डोर ओपन करने की कोशिश करती है। पानू उस रूम को ऐसा देखकर यहाँ पर प्लांट कैसे आया सोच रहा था। लीन हेल्प के लिए बुला रही थी। पानू उसकी आवाज़ सुनकर प्लांट्स को हटाकर डोर खोल देता है और तुम यहाँ पर क्या कर रही थी पूछता है। वो कहती है फू मुझे यहाँ पर वेट करने के लिए बोला था। पानू बताता है वो तुम्हें उल्लू बनाकर अपनी वाइफ के साथ में है। ये जानकर वो बहुत गुस्से में थी।
फू मीना से पूछता है, तुम वहाँ से क्यों चली गई? क्या तुम लीन और मुझे देखकर जेलस हो रही थी? वो नहीं कहती है, तुम दोनों सूट करते हो। फू उसके गाल पर किस कर लेता है। मीना ये तुम क्या किए पूछती है तो फू ये तुम्हें पनिश किया कहता है, तुम्हें जो भी मुंह में आए वो बोल देती हो, और उसे किस करेगा बोलकर डराता है। मीना डर जाती है। फू मीना को लेकर वहां से चला जाता है। ये देखकर सेक्रेटरी बहुत खुश हो रहे थे। वी मीना को कॉल करता है तो फू उससे फ़ोन ले लेता है और काट देता है। मीना उससे फ़ोन वापस करने के लिए कहती है पर वो नहीं देता है और अपने पॉकेट में रख देता है। मीना फिर भी निकाल रही थी। फू उससे रुकने के लिए कहता है, फिर निकालो कहता है, पर वो नहीं निकालती है और उसे मारने वाली थी। फू उसके हाथ पकड़ लेता है और मैं तुम्हारे सब ट्रिक्स जानता हूँ कहता है, मैं तुम्हें पनिश करूँगा बोलकर किस करने के लिए आगे बढ़ता है। लिन फू को ढूंढ रही थी और फू को देखकर आवाज़ लगाती है। फू मीना को कार में बैठने के लिए कहता है और वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं। मीना कार में ही सो गई थी। फू उसके पास जाकर उसे उठने के लिए कहता है। वो उठती है और उसे एक पंच मारने वाली थी। फू उसे बीच घुमाने के लिए लेकर आया था। फिर दोनों बीच में जाते हैं, पर मीना पानी में नहीं जा रही थी, इसलिए वो उसे उठाकर लेता है। मीना उसे उसके साथ मस्ती करने से मना करती है। वो उसे डराता है पर पानी में नहीं गिराता है। फिर दोनों पानी में मस्ती करने लगते हैं और दोनों साथ में बहुत खुश थे। रात हो जाती है। मीना उसे घर चलने के लिए कहती है पर वो उसे और थोड़ी देर ऐसे ही रहने के लिए कहता है। फिर भी मीना उसे चलने के लिए कहती है और कार की मांगती है पर वो उसे नहीं दे रहा था। की कहीं नीचे गिर जाती है। फू को की मिलता है फिर भी नहीं मिला है कहता है। वो लोग आज यहीं पे रहेंगे और कल सुबह निकल जाएंगे। मीना मान जाती है। दोनों स्टार देख रहे थे और वो वहीं पर सो जाती है। फू उसे ही देख रहा था। अगले मॉर्निंग दोनों उठते हैं। फू उसके साथ में फ्लर्ट करने लगता है। मीना उसे धकेल देती है और वहाँ से चली जाती है। फू भी उसके पीछे जाता है। दोनों घर आते हैं। मीना फू की मम्मी को उनके लिए कुछ लाई है बोलकर देती है पर वो नहीं ले रहे थे। फू उन्हें लेने के लिए कहता है तो वो ले लेते हैं और देखते हैं ये स्ट्रॉबेरी है पर वो कुछ और होगा सोचे थे। वो मीना को वापस कर देते हैं। फू उन्हें रोकने की कोशिश करता है पर वो वहाँ से चले जाते हैं। फू मीना को समझाता है और इसके बारे में सोचने से मना करता है। मीना उसकी मम्मी से माफ़ी मांगेगी कहती है। अगले दिन फू की मम्मी योगा कर रहे थे, तभी वहाँ पर मीना भी आती है और क्या आप मुझे सिखा सकते हैं पूछती है। वो नहीं सिखा सकते कहते हैं, पर तुम मुझे फॉलो कर सकती हो। वो जैसे जैसे करते हैं मीना भी वैसे ही करती है। ये देखकर फू की मम्मी और हार्ड करेंगे तो वो नहीं कर पाएगी सोचकर करने लगते हैं, पर उनकी गला अकड़ जाती है। मीना उनकी हेल्प करेगी बोलकर करती है। वो दर्द से चिल्लाने लगते हैं। मीना उससे माफ़ी मांगती है और मैं सच में आपकी हेल्प करना चाहती थी बोलकर उनके पास जाती है तो वो उसे देखकर डर रहे थे और कहते हैं तुम हेल्प नहीं उन्हें मारना चाहती थी। फू अपनी मम्मी को समझाने की कोशिश करता है। फू के पापा भी उन्हें समझाते हैं पर वो बहुत गुस्से में थे और वहाँ से चले जाते हैं। फू के पापा मीना से कहते हैं तुम फू की मम्मी की बातें माइंड पर मत लेना। मीना और फू को साथ में देखकर उसके पापा बहुत खुश थे। अगले सीन में फू की एक्स गर्लफ्रेंड फू का शादी के बारे में जानकर उसके पास वापस जाएगी कहती है। फू और उसकी एक बेटी भी है। अगले दिन फू के पापा टी को देख रहे थे। ये देखकर मीना उसके पास बात करने के लिए जाती है पर वो उसे देखकर वहाँ से जाने लगता है। मीना उसे रोकती है पर टी उसके साथ में बहस करने लगता है। मीना उसे फैक्ट्री काम करने जाने के लिए कहती है पर वो नहीं सुनता है और मेरे पापा जैसे एक्ट मत करो बोलकर जा रहा था। मीना उसका हाथ पकड़ लेती है और उसे रोक रही थी। ये सब फू की मम्मी देख लेते हैं और मीना को ही गलत समझ रहे थे। वो जाकर फू को बताते हैं पर वो उनकी बात नहीं सुनता है। उसकी मम्मी ये देखकर क्या तुम मीना से प्यार करते हो पूछते हैं तो वो हाँ कहता है। ये सुनकर उनकी तबीयत बिगड़ जाती है। फू उन्हें अंदर लेकर जाता है। उसकी मम्मी मीना के पास जाकर उसे सुनाने लगते हैं और उसे कहते हैं तुम फू से दूर रहो बोलकर वहाँ से चले जाते हैं। वो ये सुनकर सैड हो जाती है। रात में फू मीना की रूम जाता है और डोर खोलने के लिए कहता है। वो डोर खोलती है तो वो अंदर घुस जाता है और मीना को बेड पर लेटाकर वो उससे प्यार करता है कहता है और उसे किस करना चाहता था। मीना आंख बंद कर लेती है तो वो उसकी फोरहेड पर किस करके तुम अच्छे से सोना बोलकर वहाँ से चला जाता है। मीना बहुत खुश थी। फू उससे आज प्रपोज करके रिंग पहनाने वाला था पर वो भूल गया था। फिर वो कल पहनाएगा सोचकर वहाँ से चला जाता है। दूसरे तरफ पानू छिपकर कंपनी जाता है और सेक्रेटरी के लैपटॉप में कुछ छेड़छाड़ करता है। अगले दिन मीटिंग में फू के पापा और पानू के पापा में से किसके साथ काम करेंगे वोट करते हैं। वोट में पानू के पापा जीतते हैं। ये देखकर मीना वो वोट नहीं की है बोलकर जाती है और फू के पापा को वोट देती है। ये देखकर पानू वोटिंग ख़त्म हो गई है कहता है। तुम नहीं कर सकती। मीना मैं क्यों नहीं कर सकती पूछती है। मैं भी वोट दे सकती हूँ। और सबसे पूछती है क्या कोई और ऑब्जेक्शन करना चाहता है? कोई कुछ भी नहीं कहते हैं। वोट टाई हो जाती है, इसलिए फू नेक्स्ट वीक फिर से वोट करेंगे कहता है। पानू और उसके पापा बहुत गुस्से में थे। मीटिंग खत्म होने के बाद सब बाहर निकलते हैं। मीना कहती है मुझे पानू के ऊपर नजर रखनी पड़ेगी, वो कुछ ना कुछ गड़बड़ कर रहा है। ये सुनकर फू उसके पास आता है और मैं तुम्हें दूसरे लड़के को देखने नहीं दूंगा कहता है। तुम बस मुझे देख सकती हो, मैं जेलस हूँ। ये सुनकर सेक्रेटरी खुश हो रहे थे। मीना उससे दूर रहने के लिए कहती है। सेक्रेटरी के जाने के बाद वो मीना की हाथ पकड़ लेता है तो वो हाथ छुड़ाकर उसे मारने वाली थी।
फू उसके हाथ पकड़ लेता है और उसके हाथ पर किस करता है। ये देखकर मीना भी शर्माने लगती है। रात में फू घर आता है और अपने पापा से मीना के बारे में बात करता है। वो उससे अब तक प्रपोज नहीं किया है। उसके पापा उसे आइडिया देते हैं, तुम सबके सामने उनका बर्थडे में प्रपोज करो। ये सुनकर वो खुश हो जाता है। बर्थडे के दिन फू मीना की हाथ नहीं छोड़ रहा था। ये देखकर लिन गुस्सा हो रही थी और वहाँ से चली जाती है। पानू और उसके पापा कुछ प्लान किए थे और दोनों बहुत खुश हो रहे थे। फू के पापा स्टेज पर जाकर फू कुछ कहना चाहता है कहते हैं। फू मीना को स्टेज पर बुलाता है, फिर अपना लव कन्फेस करके रिंग निकालता है। ये देखकर उसकी मम्मी चौंक जाते हैं। फू उससे प्रपोज करता है। मीना बहुत खुश थी। फू मीना को रिंग पहनाता है। तभी वहाँ पर फू की एक्स गर्लफ्रेंड आ जाती है। फू उसे देखकर तुम यहाँ पर क्यों आई हो पूछता है। वो कहती है मैं यहाँ पर आई हूँ क्योंकि हम दोनों की एक बेटी है। उसके पापा उनकी बेटी को लेकर आते हैं। फू ये देखकर हैरान था। फू की मम्मी पापा शॉक्ड हो जाते हैं और उनकी तबीयत बिगड़ने लगती है। उन्हें वहाँ से ले जाते हैं। मीना भी बहुत गुस्से में थी और फू का रिंग निकालकर उसे पकड़ाकर वहाँ से चली जाती है। फू उसे रोकने की कोशिश करता है पर वो नहीं सुनती है। ये देखकर पानू और उसके पापा बहुत खुश हो रहे थे। फिर पानू अपने आदमियों को कॉल करके मीना बाहर गई है बताता है। मीना जा रही थी तभी वहाँ पर एक वैन आती है और वो लोग उसे किडनैप कर रहे थे। वहाँ पर वी आता है और उन लोग से फाइट करके मीना को बचा लेता है और वो दोनों वहाँ से भाग जाते हैं। फू के मम्मी पापा उसकी एक्स गर्लफ्रेंड की बातों पर बिलीव नहीं कर रहे थे। ये देखकर उसकी गर्लफ्रेंड के पापा उससे चलने के लिए कहते हैं। वो अपनी बेटी को वहाँ से लेकर जा रही थी पर बच्ची वहाँ से जाना नहीं चाहती थी और रोने लगती है। ये देखकर फू उसे रोकता है और मैं तुमसे अकेले में बात करना चाहता हूँ कहता है। दूसरे तरफ मीना बहुत सैड थी और रो रही थी। वी उससे क्या हुआ है पूछता है पर वो उससे कुछ भी नहीं बताती है और मैं घर जाकर अपनी मम्मी से मिलना चाहती हूँ कहती है। वी उसे रोने से मना करता है और कहता है मैं तुम्हारे लिए वेट करूँगा और तुम्हें हमेशा प्रोटेक्ट करूँगा। फू की एक्स गर्लफ्रेंड उससे पीछे से पकड़ लेती है और उससे माफ़ी मांगती है। वो इतने दिन उससे दूर रही। फू उसकी हाथ को छुड़ा लेता है और वो बहुत गुस्से में था और उसकी बातों पर बिलीव नहीं कर रहा था और कहता है मैं तुमसे प्यार नहीं करता हूँ, मैं अपनी वाइफ से प्यार करता हूँ। उसकी गर्लफ्रेंड उससे पूछती है इसका मतलब ये है कि तुम हमारी बच्ची की जिम्मेदारी लेना नहीं चाहते हो। वो उससे कुछ भी नहीं बोलता है और वहाँ से चला जाता है। मीना घर आती है और अपनी मम्मी को गले लगाकर रोने लगती है। उसकी मम्मी we को घर जाने के लिए बोलते हैं और मीना से क्या हुआ है पूछते हैं पर वो उन्हें कुछ भी नहीं बताती है।
वी के जाने के बाद वो उन्हें सब बता देती है। उसकी मम्मी उसे समझाते हैं, तुम जानती हो ना फू ऐसा नहीं कर सकता है, और उससे पूछते हैं क्या तुम उससे प्यार करती हो, तो वो नहीं कहती है, ये बस एक फेक मैरिज है। उसकी मम्मी उससे कहते हैं तुम अगर उसके लिए फील नहीं करती हो तो तुम क्यों सैड हो, तुम सबसे झूठ बोल सकती हो पर अपने दिल से नहीं। मीना अब क्या करेगी पूछती है और वो बहुत सैड थी और रो रही थी। दूसरे तरफ फू के मम्मी पापा उसकी एक्स गर्लफ्रेंड को एक्सेप्ट नहीं करते हैं, इसीलिए वो लोग वहाँ से चले जाते हैं। रात में फू मीना को कॉल करता है पर वो नहीं उठाती है। फू के पापा वहाँ पर आते हैं और मीना को कुछ टाइम देने के लिए कहते हैं, वो अभी शॉक्ड है इसीलिए तुम्हारा फोन नहीं उठा रही है। अगले दिन मीटिंग में फू का ध्यान नहीं रहता है, इसीलिए सेक्रेटरी उसे बुलाते हैं पर वो नहीं सुन रहा था। ये देखकर पानू और उसके पापा बहुत खुश हो रहे थे। मीटिंग खत्म होने के बाद पानू और उसके पापा बाहर निकलते हैं और वो दोनों बहुत खुश हो रहे थे। तभी वहाँ पर बाकी बोर्ड डायरेक्टर्स आते हैं और फू की बुराई करते हैं, उससे अच्छा तो पानू है और तुम CEO बनने के लिए दूसरे कैंडिडेट हो। सेक्रेटरी सब सुन रहे थे। फिर वो फू के पापा को कॉल करके बताते हैं। फू घर आता है और वो बहुत सैड था। उसके पापा उसके पास जाकर उसे समझाने लगते हैं, मीना को ये सबसे बुरा लग रहा है, इसका मतलब ये है कि वो तुमसे प्यार करती है इसलिए वो ऐसे हो रही है। ये सुनकर फू खुश हो जाता है। उसके पापा उससे मीना से मिलने जाने के लिए कहते हैं तो वो वहाँ से चला जाता है। फू की एक्स गर्लफ्रेंड फू का घर आती है पर वो देखती है फू कहीं जा रहा है, इसीलिए वो भी उसका पीछा करती है। दूसरे तरफ पानू एक आदमी को मीना के बारे में इंफॉर्मेशन निकालने के लिए कहता है। फू की एक्स गर्लफ्रेंड फू का पीछा कर रही थी। मीना और वी दोनों रेस्टोरेंट से बाहर निकलते हैं। मीना की तबीयत ठीक नहीं रहती है, इसीलिए वी उसे पकड़कर ले रहा था। ये देखकर फू बहुत गुस्से में था और उनके पास आकर मीना से दूर रहने के लिए कहता है और मीना से मैं तुम्हें बहुत मिस किया बताता है, पर मीना उसका चेहरा नहीं देखना चाहती है, कहती है। फू उसे एक चांस देने के लिए कहता है, मैं तुम्हें सब एक्सप्लेन करूँगा और घर चलो। वी कहता है मीना तुम्हारे साथ में नहीं जाएगी और दोनों बहस करने लगते हैं। वी उसे मारने वाला था, मीना उसे रोक लेती है और मुझे उससे बात करने दो कहती है। वी साइड में चला जाता है। फू उसकी एक्स गर्लफ्रेंड और बच्चे के बारे में सब बताएगा कहता है और उसे फ्लावर देता है। मीना स्माइल करके ले लेती है और नीचे फेंक देती है और वहाँ से जाने लगती है। फू उसे रोकता है पर वो उसकी एक्स गर्लफ्रेंड और बच्चे के पास जाने के लिए कहती है। फू मीना को घर चलने के लिए कहता है और उसे ले रहा था। वी भी उसकी हाथ पकड़ लेता है और दोनों फिर से बहस करने लगते हैं और फाइट करने वाले थे। मीना उन्हें रोक लेती है और वो बहुत गुस्से में थी और फू को यहाँ से जाने के लिए कहती है। तभी वहाँ पर उसकी एक्स गर्लफ्रेंड और बच्ची आ जाते हैं और दोनों बहस करने लगते हैं।
फू उसे वहाँ से लेकर चला जाता है। उसकी एक्स गर्लफ्रेंड बहुत खुश हो रही थी। फू उससे पूछता है, तुम मेरा पीछा क्यों कर रही थी? पर वो उससे चिपकने लगती है। फू उससे दूर रहने के लिए कहता है, मैं अभी तुमसे प्यार नहीं करता हूँ, तुम बस मेरी पास्ट थी और मीना मेरी प्रेजेंट है। ये सुनकर वो कहती है, मैं तुम्हें और उस लड़की को खुशी से रहने नहीं दूंगी, बस वेट करो और देखो। फू उससे मीना के साथ कुछ भी करने से मना करता है। वो वहाँ से उठकर अपनी बेटी को अपने साथ चलने के लिए कह रही थी, पर बच्ची वहाँ से जाना नहीं चाहती थी। ये देखकर फू उससे रोकता है और बच्ची के साथ में बात करता है। बच्ची फू से पूछती है क्या वो उससे गले मिल सकती है, तो वो हाँ कहता है। बच्ची और उसकी एक्स गर्लफ्रेंड बहुत खुश हो रहे थे। उसकी एक्स गर्लफ्रेंड ये सब जानबूझकर कर रही थी। अगले सीन में वी मीना को काम करने के लिए बुलाया था, पर उसकी मम्मी ये जानेंगे तो प्रॉब्लम होगी सोचकर उन्हें भगाने के लिए एक प्लान बनाता है। अगले दिन फू मीना के घर आया था। वो लोग मार्केट से आते हैं। फू उसकी हेल्प करेगा कहता है, पर वो उसे करने नहीं देती है और वहाँ से चली जाती है। फू उसके साथ टाइम स्पेंड करने की कोशिश करता है। ये देखकर मीना गुस्सा हो रही थी। फू उनका सब कामों में हेल्प कर रहा था। दूसरे तरफ पानू को मीना के बारे में सब पता चल गया था। ये सब जानकर वो बहुत गुस्से में था और वहाँ से चला जाता है। फिर वो मार्केट चेक करने के लिए आता है और वो मीना को देख लेता है। तभी वहाँ पर एक आदमी भागते हुए जाता है और उसका कपड़े गंदा कर देता है। वे अपनी मम्मी को कहीं भेज देता है। उनके जाने के बाद मीना वहाँ पर आ जाती है और वो काम करने लगती है। वी उसके लिए खाना लेकर आता है और उसे देता है। ये सब देखकर फू जेलस हो रहा था। वी को कॉल आता है तो वो वहाँ से चला जाता है। मीना काम खत्म करके बाहर निकलती है। फू उसके आगे में आ जाता है। फिर भी मीना वहाँ से जाने लगती है, पर वो उसे जाने नहीं देता है और उसकी और वी के बारे में पूछता है, तुम दोनों अभी क्या कर रहे थे? और दोनों बहस करने लगते हैं। मीना उससे कहती है, मैं कॉन्ट्रैक्ट खत्म कर दूंगी। वो उसे पकड़ लेता है और तुम ऐसे नहीं कर सकती कहता है, मैं तुम्हें ऐसे जाने नहीं दूंगा। मीना उसे एक थप्पड़ मारती है तो वो जाकर उसे किस कर लेता है। मीना बहुत गुस्से में थी और उसे मारने वाली थी, पर वो बेहोश हो जाती है। फू उसे हॉस्पिटल लेकर जाता है। वी जब वर्कशॉप आता है, वो मीना को जो खाने के लिए दिया था बाहर गिरा हुआ था और मीना भी वहाँ पर नहीं थी, इसलिए उसकी मम्मी को कॉल करके मीना के बारे में पूछता है, पर वो यहाँ पर नहीं है बताते हैं। फू मीना को हॉस्पिटल लेकर आया था और आज उसके साथ जो भी किया उसके लिए सॉरी कहता है। मैं तुमसे प्यार करता हूँ और तुम्हें खोना नहीं चाहता हूँ।
वी मीना को मार्केट ढूंढने के लिए जाता है पर वो वहाँ पर नहीं थी, इसलिए मीना की बहन फू को कॉल करती है पर वो नहीं उठाता है। फू के घर पर कॉल करते हैं। फू की मम्मी कॉल उठाते हैं। मीना की मम्मी क्या वो फू से बात कर सकते हैं पूछते हैं। वो उन्हें सुनाकर फू घर पर नहीं है बोलकर फ़ोन काट देते हैं। फू मीना को अपने दूसरे घर पर लेकर आया था और उसे देखने के लिए आता है पर वो वहाँ पर नहीं थी। मीना वहाँ पर आती है और तुम मुझे किडनैप किए हो बोलकर उसे मारना चाहती थी। फू उसे रोकता है। मीना की तबीयत ठीक नहीं रहती है इसीलिए वो उसे डॉक्टर के पास चलने के लिए कहता है पर वो नहीं जा रही थी, इसलिए वो उसे उठा कर लेता है। डॉक्टर उसे चेक करते हैं फिर उसे घर लेकर आता है।
है।
मीना उसे घर चलने के लिए कहती है पर वो उसे यहाँ पर साथ में खाने के लिए कहता है। मैं जो भी लाया हूँ सब वेस्ट हो जाएगा, मैं तुम्हें कुक करके खिलाऊंगा बोलकर उसके गाल पर किस करके चला जाता है। मीना खुश हो रही थी। फू टोमेटो काट रहा था, उसका उंगली कट जाती है तो वो आवाज करता है। मीना उसे देखने के लिए भाग कर जाती है। फू से क्या तुम मेरे लिए वरीड हो पूछता है तो वो नहीं बोलकर वहाँ से जाने लगती है। फू उसे रुकता है और उससे फ्लर्ट करने लगता है। मीना उसे मारकर जल्दी से खाना बनाने के लिए कहती है। दोनों साथ में डिनर करते हैं। फिर फू उसे मेडिसिन देता है पर वो नहीं खा रही थी, इसलिए फू उसे कहता है तुम अगर मेडिसिन नहीं खाओगी तो मैं तुम्हें घर लेकर नहीं जाऊंगा। वो मेडिसिन खा लेती है। फू वहाँ से जाने लगता है तो मीना उससे कहती है तुम मुझे बोले थे तुम मुझे घर लेकर जाओगे तो तुम ये क्या कर रहे हो। वो कहता है मैं प्लेट धोने के लिए जा रहा हूँ। फू जब वापस आता है मीना सो गई थी, उसे रूम ले जाकर सुला देता है। अगले दिन भी कंपनी जाकर मीना कहाँ है बोलकर चिल्लाने लगता है। सिक्योरिटी आकर उसे वहाँ से ले जाते हैं। पानू और उसके पापा सब देख रहे थे। फिर पानू वी का पीछा करता है। फू के पापा उससे कॉल करके मीना कहाँ पर है पूछते हैं। क्या वो तुम्हारे साथ में है? वो हाँ कहता है। टी भी पीछे से सब सुन रहा था। फू मीना के बारे में बताता है वो बीमार है। उसके पापा तुम दोनों कहाँ हो पूछते हैं। वो उन्हें बता देता है। उसके पापा मीना की मम्मी को कॉल करके सब बताने के लिए कहते हैं, वो टेंशन ना ले। वो हाँ मैं कॉल करके अभी बता दूंगा कहता है। अगले सीन में फू की एक्स गर्लफ्रेंड फू के घर पर आई थी और टी को लिन के साथ में बात करते सुन लेती है। फू मीना के साथ में है। ये सुनकर वो बहुत गुस्से में थी और सोचती है तुमको लगता है कि तुम मेरे बिना एक साथ खुशी से टाइम बिता सकते हो। पानू वी का पीछा कर रहा था। वी उसका फोटो ले लेता है और तुम मेरा पीछा क्यों कर रहे हो पूछता है। पानू कहता है मैं तुम्हें कंपनी में देखा, तुम फू और उसकी वाइफ को ढूंढने के लिए आए थे पर तुम्हें वहां से निकाल दिया गया, इसलिए मैं तुम्हें देखने के लिए आया हूँ और तुम्हारा हेल्प करना चाहता हूँ। वी पूछता है तुम मेरा हेल्प क्यों करना चाहते हो? तो वो कहता है, ये इस बात पर डिपेंड है कि तुम मीना के लिए क्या हो, तुम मुझे उसके बारे में सब बता दो। और उसे पैसों का ऑफर भी देता है, पर वो उसे कुछ भी नहीं बताता है और वहाँ से चला जाता है। मीना सोकर उठती है, फू उसके पास रहता है और उसे परेशान करने लगता है। वो उसे लात मारकर नीचे गिरा देती है और चिल्ला रही थी। फू आवाज़ सुनकर वहाँ पर आता है तो मीना नीचे गिरी थी और वो बस सपना देख रही थी। मीना उससे पूछती है, तुम मुझे घर क्यों लेकर नहीं गए? और उससे बहस करने लगती है। फू कहता है, तुम कल यहीं पर सो गई थी, इसलिए मैं तुम्हें रूम लेकर आया और सुला दिया। फिर उसे फ्रेश होने के लिए कहता है। वो चली जाती है। फिर दोनों ब्रेकफास्ट करने के लिए बैठते हैं। फू उससे बुखार है कि नहीं चेक करने के लिए जाता है, पर वो वहाँ से जाने लगती है। फू उसे रोकता है और चेक करता है। तभी वहाँ पर लिन और टी आ जाते हैं। लिन फू के साथ में चिपकी रहती है और उसे नहीं छोड़ रही थी। मीना ये देखकर जेलस हो रही थी और वहाँ से जाने लगती है। फू उसे रोकता है। टी लिन को वहाँ से बाहर लेकर चला जाता है। उनके जाने के बाद वहाँ पर फू की एक्स गर्लफ्रेंड आ जाती है। फू उससे देखकर तुम यहाँ पर कैसे आई पूछता है। वो कहती है, तुम ही तो मुझे थोड़ी देर पहले कॉल करके डायरेक्शन बताए थे, पर वो उससे कॉल नहीं किया है कहता है। उसकी गर्लफ्रेंड उसके साथ में चिपक रही थी। ये देखकर मीना वहाँ से जाने लगती है। फू उसे रोकता है और उसकी गर्लफ्रेंड से बहस करने लगता है और कहता है, मैं तुमसे प्यार नहीं करता हूँ, मैं मीना से प्यार करता हूँ। फिर भी उसकी गर्लफ्रेंड उसे नहीं छोड़ रही थी। तभी वहाँ पर फू के पापा आ जाते हैं और उसकी एक्स गर्लफ्रेंड को यहाँ से जाने के लिए कहते हैं, मीना फू की वाइफ है, तुम नहीं हो। फू बच्ची को एक्सेप्ट किया है पर तुम्हें नहीं किया है बोलकर वो लोग वहाँ से चले जाते हैं। वो बहुत गुस्से में थी। अगले सीन में मीना घर आती है तो वही फू को देखकर मारने के लिए जाता है। मीना उसे रोक लेती है और कहती है, मैं अभी फिर से फू के घर पर जाऊँगी। ये सुनकर भी सैड हो जाता है और वहाँ से चला जाता है। मीना उसके पीछे जाती है और उसे रोककर समझाने की कोशिश करती है। वी इसके लिए नहीं मान रहा था और उसके लिए बहुत वरीड है कहता है। अगले सीन में फू अपनी मम्मी से मिलता है तो वो उसे देखकर बहुत खुश थे। जब मीना को देखते हैं तो वो उसे देखकर खुश नहीं होते हैं और तुम यहाँ पर क्यों हो पूछते हैं। फू कहता है, मीना कॉन्ट्रैक्ट पूरा करने का डिसीजन ली है, पर उसकी मम्मी सोचे थे वो हमेशा के लिए यहाँ से चली गई है। वो गुस्से में थे और वहाँ से चले जाते हैं। फू मीना को अपनी मम्मी की बात इग्नोर करने के लिए कहता है, वो चाहे जो भी सोचते हैं पर मैं तुमसे प्यार करता हूँ। वो बात नहीं सुनती है और डोर बंद कर देती है।
फू के पापा वहाँ पर आकर उससे कहते हैं, अभी तुम्हें एक डिसीजन लेना होगा, तुम तुम्हारी एक्स गर्लफ्रेंड और बच्ची के बारे में क्या करोगे। अगले मॉर्निंग फू की एक्स गर्लफ्रेंड और बच्ची आ जाते हैं। उसकी गर्लफ्रेंड फू को अपने साथ ले जाती है। बच्ची अकेले ही रहती है और खेल रही थी और सीढ़ियों से उतरते टाइम नीचे गिरकर रोने लगती है। ये देखकर मीना उसके पास जाती है और उसे संभालती है और उसे चुप करा रही थी। फू की मम्मी वहाँ पर आ जाते हैं और बच्ची को चुप रहने के लिए कहते हैं और ये कौन तोड़ा है पूछते हैं, पर बच्ची डर से रोए जा रही थी। फू की गर्लफ्रेंड फू को अपने घर पर लेकर आई थी और ड्रिंक में कुछ मिला दी थी और उसे ड्रिंक करने के लिए देती है। वो पी लेता है और वो नशे में था। उसकी गर्लफ्रेंड उसका फ़ायदा उठाना चाहती थी पर वो ही सो जाती है। फू ड्रिंक में कुछ मिलाते देख लिया था और वो ग्लास चेंज कर दिया था। मीना बच्ची को घुमाने के लिए लेकर गई थी और दोनों बहुत खुश थे। फू घर आता है और मीना को कॉल करता है पर वो नहीं उठा रही थी। उसके पापा वहाँ पर आते हैं तो मीना कहाँ है पूछता है। वो उससे बता देते हैं। वो उनसे मिलने के लिए चला जाता है। मीना उसे देखकर बहुत गुस्से में थी और वहाँ से जाने लगती है। फू उसे रोकता है और बच्ची भी उसे घर जाने से रोकती है। हम तीनों साथ में खेलेंगे। फू की गर्लफ्रेंड जागती है और उसे ढूंढ रही थी पर वो वहाँ से चला गया था। और इधर तीनों साथ में बहुत मस्ती करते हैं। फू की एक्स गर्लफ्रेंड फू के घर पर आकर मेरी बेटी कहाँ है पूछती है। फू के मम्मी पापा उससे नहीं बताते हैं। तभी वहाँ पर तीनों आ जाते हैं। उसकी गर्लफ्रेंड बच्ची को मीना के साथ में बात करने से मना की थी पर वो बात नहीं सुनी, इसीलिए वो बहुत गुस्से में थी और बच्ची को लेकर वहाँ से चली जाती है और बच्ची को डांट रही थी। मीना आकर उसे रोक लेती है और दोनों बहस करने लगते हैं। फू की गर्लफ्रेंड कहती है, फू अभी भी मुझसे प्यार करता है और आज की फोटो उसे दिखाती है। ये देखकर वो सैड हो जाती है और वहाँ से चली जाती है। अगले दिन मीना फू की गर्लफ्रेंड की बातों को सोच रही थी। फू आकर उससे बात करता है पर वो उसे इग्नोर कर रही थी। फू के मम्मी पापा भी ये देख रहे थे और उसकी मम्मी बहुत खुश थे। फू के पापा सेक्रेटरी को बुलाते हैं और मीना और फू के बारे में जो भी हो रहा है उसे बताते हैं। वो उन्हें आइडिया देते हैं। फू की मम्मी ये सब सुन रहे थे। दूसरे तरफ लिन की मम्मी को एक लेटर मिलती है। लिन थाईलैंड छोड़कर जा रही है। वो कुछ दिन के लिए अब्रॉड में रहेगी, फिर वापस आ जाएगी। तभी वहाँ पर लिन की बहन वीता आती है। ये देखकर सब खुश हो जाते हैं। अगले सीन में टी घर से निकलता है और लिन की कार में बैठता है पर वो वीता रहती है। वो उसे देखकर चौंक जाता है और कार से बाहर निकल जाता है। फिर उससे पूछता है, तुम्हारे पास लिन की कार कैसे है? वीता उससे पूछती है, क्या तुम मुझे नहीं पहचाने? वो उसे अच्छे से देखता है, फिर पहचान लेता है। वीता उसे कार में बैठने के लिए कहती है। वो लोग फूलों का पीछा करते हैं।
फू के पापा और सेक्रेटरी साथ में दोनों को टाइम स्पेंड कराने के लिए लेकर आए थे और दोनों वहां से चले जाते हैं।
हैं।
मीना फू के साथ में नहीं रहती है और वहां से बाहर आ जाती है। फू देखता है वो लोग छुपे हैं और मीना को यहाँ से ले जाने के लिए कहते हैं। मीना फू को ऐसे देखकर कार के पीछे देखने के लिए जाती है। वो लोग उससे छुप रहे थे। फू मीना को लेकर वहाँ से चला जाता है। कार आने के बाद फू के पापा और सेक्रेटरी वहाँ से चले जाते हैं। टी और भीता को भूख लग रही थी, इसलिए दोनों रेस्टोरेंट खाने के लिए आए थे और दोनों मस्ती करने लगते हैं। वहीं पर फू और मीना भी आ जाते हैं तो वो दोनों जाकर छुप जाते हैं और दोनों के जाने के बाद वो दोनों भी उनके पीछे जाते हैं। फू मीना को झूठ बोलकर एक जगह लेकर जाता है। यहाँ पर उसके पापा न्यू फैक्ट्री बनाएंगे, पर मीना उस पर बिलीव नहीं कर रही थी। वो लगेज देखकर जान जाती है फू उससे झूठ बोल रहा है और गुस्से से ये सब क्या है पूछती है। वो नहीं जानता है कहता है। फिर उसके बार बार पूछने पर वो उससे बता देता है सब उसके पापा किए हैं, पर मीना वापस जाएगी बोलकर जा रही थी।
ये सब
वो उसे जाने नहीं देता है और ड्राइवर को यहाँ से जाने के लिए कहता है तो वो चला जाता है।
है।
मीना बहुत गुस्से में थी और मैं चलकर जाऊंगी बोलकर जा रही थी। वो उसे रोकता है और उसे उठाकर लेकर जाता है। टी और भीता ये सब देख रहे थे। भीता बहुत गुस्से में थी। यहाँ पर दोनों मजे कर रहे हैं और उधर लिन सैड है बोलकर जाने लगती है। टी उसे रोकता है और उसे समझाने लगता है, हम दोनों जो प्लान किए हैं तुम अगर ऐसे करोगे तो फेल हो जाएगा।
है।
वो उसका बात मान लेती है। फू मीना को रूम लेकर आता है, पर वो यहाँ से जाना चाहती थी और उसे धकेल देती है तो वो एक्टिंग करने लगता है। मीना उसे देखने के लिए जाती है तो फू क्या तुम मेरे लिए वरीड हो पूछता है। मीना उसे मारने लगती है। फू उसे यहाँ से जाने से मना करता है और अपना फीलिंग्स बताता है। मीना उसकी एक्स गर्लफ्रेंड की वजह से बहुत गुस्से में थी और वहाँ से जाने लगती है।
है।
वो उसे रोकता है पर वो नहीं सुनती है। दूसरे तरफ पानू अपने आदमियों के साथ वहाँ पर आता है। बीता उससे कॉल करके अपने आदमियों को भेजने के लिए कहती है तो वो भेज देगा कहता है, पर उसका प्लान कुछ और ही था। फू मीना को कुछ खाने चलने के लिए कहता है पर वो नहीं जाएगी कहती है।
है।
फू उसके लिए खरीद कर ला देगा कहता है और वहाँ से चला जाता है। उसके रूम में एक आदमी आता है। वो लोग उसे किडनैप करने के लिए आए थे। टी ये देकर उन्हें रोकता है पर वो लोग उसे ही मारने लगते हैं।
है।
वो बेहोश हो जाता है। वो वापस आता है और अपने पापा से फोन पर बात कर रहा था। किडनैपर मीना को ले जा रहे थे। फू ये देख लेता है। फिर एक आदमी जा रहा था, उसे रोककर वैन का पीछा करने के लिए कहता है। किडनैपर मीना को बोट से ले जा रहे थे। फू भी उनका पीछा करता है। टी भीता के पास जाता है और वो बहुत गुस्से में था और उसे बताता है तुम्हारे भाई के आदमी मीना को किडनैप कर लिए हैं।
टी
उसके प्लान के हिसाब से कुछ भी नहीं हुआ है। क्या तुम सच में उससे किडनैप करवाई? वो नहीं कहती है।
टी बहुत गुस्से में था और मीना को कुछ हुआ तो तुम्हारा भाई सब जिम्मेदारी लेगा कहकर चला जाता है। भीता पानू को कॉल करती है पर वो नहीं उठाता है। वो सोचती है कहीं पानू उसे मर्डर करने के लिए तो किडनैप नहीं किया है, सोचकर डर रही थी। कुछ देर बाद टी वापस आता है तो वो यहाँ पर नहीं थी। फिर देखता है भीता सुसाइड करने के लिए पानी में जा रही है। टी उसे रोकता है पर वो नहीं सुनती है। टी उसे समझाने की कोशिश करता है, वो उसका बात नहीं मानती है और उसका हाथ छुड़ाकर जाने लगती है। तो टी ठीक है जो करना है करो बोलकर जा रहा था। पीछे देखता है तो वो सच में पानी के अंदर चली गई थी। मीना उन किडनैपर को मारकर भाग जाती है। टी भीता को पानी से बाहर निकालता है, फिर उसे रूम लेकर आता है। भीता उससे पूछती है तुम मुझे क्यों बचाए, तो वो कहता है क्योंकि मैं तुम्हारे लिए वरीड था। भीता ये सुनकर खुश हो जाती है और उसके गाल पर किस करती है तो वी भी उसे किस करता है और उनकी बात आगे भी बढ़ जाती है। दूसरे तरफ मीना भाग रही थी, फू उसे ढूंढ लेता है और दोनों वहां से भाग जाते हैं और बोट से जा रहे थे। पानू उन्हें देख लेता है और उन पर गोली चलाता है। वो लोग भी उनका पीछा करते हैं और उन पर फायर करने लगते हैं। दोनों पानी में कूद जाते हैं तो वो लोग पानी में भी फायर करने लगते हैं। वो लोग उन्हें ढूंढ नहीं पाते हैं पर वो लोग ब्लड देखते हैं और वो दोनों मर गए सोचकर बॉडी को ढूंढने लगते हैं पर बॉडी नहीं मिलती है तो वो लोग वापस चले जाते हैं। सेक्रेटरी को कॉल करके बताते हैं मीना और फू मिसिंग है। यह जानकर फू के पापा बहुत टेंशन में थे। फू की मम्मी सब बातें सुन लेते हैं और उनकी तबीयत बिगड़ने लगती है। फू और मीना एक आइलैंड पर आ गए थे। वो उठती है और फू को देखकर उसके पास जाकर उसे उठाती है। वो उठता है और उसके शोल्डर पर गोली लगी थी। भीता जब जागती है अपने आप को इस हालत में टी के साथ में देखकर चौंक जाती है और चिल्लाने लगती है और उसे लात मारकर नीचे गिरा देती है और तुम मेरी रेप की हो कहती है। तो टी कहता है तुम पहले मुझे किस की थी इसीलिए ये सब हुआ और उसे टीस करने लगता है। फिर जो भी उन दोनों के बीच में हुआ है उसके लिए माफी मांगता है और वो इसके लिए जिम्मेदारी लेगा कहता है, पर वो बहुत गुस्से में थी और उसे मारने लगती है और वहां से चली जाती है। तभी टी को उसकी मम्मी कॉल करके फू के बारे में सब बताते हैं और तुम्हारे पापा वहां पर जा रहे हैं कहते हैं। मीना और फू दोनों जा रहे थे पर फू का तबीयत ठीक नहीं रहता है, इसीलिए मीना उसे बैठने के लिए कहती है और उसके लिए मेडिसिन लाने के लिए जाने लगती है। फू उसे रोकता है, अकेले जाना डेंजर है। फिर भी वो उसे यहीं पर वेट करने के लिए कहकर चली जाती है। उसे वहाँ पर एक घर मिल जाती है। वो जाकर देखती है तो वहाँ पर कोई भी नहीं थे।
और वहाँ पर खाने पीने का सब सामान भी रहता है। दूसरे तरफ फू के पापा मीना और फू को ढूंढने के लिए आए थे। टी और भीता वहाँ पर आते हैं। ये देखकर टी के पापा तुम्हें ये सब कैसे पता चला पूछते हैं तो वो कहता है मम्मी मुझे कॉल करके बताए थे। सेक्रेटरी सबको चलो रिपोर्ट करने के लिए जाते हैं कहते हैं तो भीता उन्हें मना करती है। सेक्रेटरी क्यों पूछते हैं तो टी कहता है अगर हम रिपोर्ट करेंगे तो ये बात लीक हो जाएगी और इससे कंपनी पर अफेक्ट होगा, पर वो लोग बात नहीं सुनते हैं और रिपोर्ट करने के लिए जाने लगते हैं। टी भीता को अपने साथ ले जा रहा था पर वो डर से नहीं जा रही थी, फिर भी टी उसे लेकर जाता है। मीना फू को उसी घर पर लेकर आती है। वो नींद में भी मीना को भागने के लिए बोल रहा था और मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। मीना उससे जल्दी ठीक होने के लिए कहती है और फू को ठंड लग रही थी इसलिए वो उसके पास सोती है। फू के पापा पुलिस स्टेशन रिपोर्ट लिखाने के लिए गए थे। एक ऑफिसर आकर बताता है एक बोट मिली है पर वहाँ पर कोई भी नहीं थे, उस बोट पर शूट किया गया है। ये सुनकर फू के पापा का तबीयत बिगड़ जाती है। टी और भीता बहुत टेंशन में थे, वो लोग ये सब प्लान नहीं किए थे। फू सोकर उठता है, मीना वहाँ पर आती है। फू उससे पूरी रात ध्यान रखने के लिए thank you कहता है और उसे क्या तुम मुझसे प्यार करती हो पूछता है, पर वो नहीं बता रही थी और वहाँ से जाने लगती है। फू उसकी हाथ पकड़कर अपने पास बैठा लेता है और उसकी गाल पर किस करता है और कहता है तुम अभी मुझे नहीं बता रही हो तो मैं वेट करूँगा। और दोनों साथ में बहुत खुश थे। अगले सीन में we company जाता है और मीना के बारे में पूछता है पर कोई भी उसे कुछ भी नहीं बताते हैं और वहाँ से भाग जाते हैं। वो बाहर चला जाता है और साफ सफाई करने वाले से बार बार पूछने लगता है तो वो उसे सब बता देती है। दो दिन से दोनों गायब है। वो जाकर मीना की मम्मी को सब बताता है। ये जानकर उसकी मम्मी फू के पापा से बात करने के लिए जा रहे हैं बोलकर जा रहे थे, पर उनकी तबीयत बिगड़ने लगती है और वो मीना के लिए बहुत वरीड थे। वी भी बहुत गुस्से में था और कहता है मीना को अगर कुछ भी हुआ तो वो फू को नहीं छोड़ेगा। फू सोकर उठता है, मीना घर पर नहीं थी इसलिए वो बाहर जाता है। वो पानी लाने के लिए गई थी। ये देखकर वो उसके पास जाता है और मैं हेल्प करता हूँ कहता है, वो उसे करने नहीं दे रही थी। वो पानी में गिर जाता है और उसे बाहर निकालने के लिए कहता है। वो हाथ देती है तो फू उसे ही पानी में खींच लेता है और दोनों मस्ती करने लगते हैं। अगले दिन टी और भीता फू को ढूंढने के लिए जाते हैं। भीता पानू को कॉल करती है तो वो उठाता है। वो उससे पूछती है तुम क्यों कॉल नहीं उठा रहे थे? पानू कहता है मैं बिजी था क्योंकि मैं फू को ढूंढ रहा था। भीता पूछती है तुम मीना को सच में क्यों किडनैप किए हो? तो वो उससे झूठ बोलता है वो लोग मेरे आदमी नहीं थे। वो उसका बात को सच मान लेती है। टी वहाँ पर आता है तो वो उसे सब बताती है मैं पानू को कॉल की थी, वो लोग पानू के आदमी नहीं थे। पानू और उसके पापा फू मर गए हैं सोचकर बहुत खुश हो रहे थे।
दूसरे तरफ फू और मीना दोनों साथ में बहुत खुश थे। फू उससे प्यार करता है कहता है तो मीना भी उससे प्यार करती है कहती है और उन दोनों की बात आगे बढ़ जाती है। मीना उठती है और जा रही थी, फू भी उठता है और उससे कहाँ जा रही हो पूछता है। वो कुक करने के लिए जा रही है कहती है। मीना भी अब उससे बोल दी थी कि वो उससे प्यार करती है। ये सब जानकर फू बहुत खुश था। अगले सीन में वी भी मीना को ढूंढने के लिए वहाँ पर जाता है और मीना की मम्मी मुझे भेजे हैं बताता है। मैं यहाँ पर मीना के बारे में जानने के लिए आया हूँ। ये सुनकर वो हैरान थे क्योंकि वो लोग उन्हें नहीं बताए थे और उनसे छुपा रहे थे। वहाँ पर टी और भीता आते हैं और वो लोग नहीं मिले बताते हैं। कल वो लोग फिर से ढूंढने के लिए जाएंगे कहते हैं तो वी भी उनके साथ में जाएगा कहता है। सेक्रेटरी को कंपनी से कॉल आती है। पानू और उसके पापा सब शेयर होल्डर के साथ में कल मीटिंग करने वाले हैं और वो लोग न्यू CEO चॉइस करेंगे। ये सुनकर फू के पापा बहुत गुस्से में थे और वो कंपनी जाकर हैंडल करेंगे और टी को यहाँ पर रहकर फू और मीना को ढूंढने के लिए कहते हैं। टी हाँ ढूंढेगा कहता है। फू और मीना दोनों वहाँ पर बहुत खुश थे और मस्ती कर रहे थे। अगले दिन फू के पापा कंपनी जाते हैं। मीटिंग चल रही थी। शेयर होल्डर्स पानू को CEO बनने के लिए चॉइस करते हैं और किसी को इससे ऑब्जेक्शन करना है पूछते हैं। तभी वहाँ पर फू के पापा आ जाते हैं और वो ऑब्जेक्शन कर रहे हैं कहते हैं। उन्हें देखकर सबकी बोलती बंद हो जाती है। फू के पापा पूछते हैं उनके बिना ये मीटिंग कैसे चल रही है, वो अभी भी कंपनी के CEO है। पानू एक्टिंग करते हुए कहता है सब जानते हैं कि आप बीमार हैं और फू भी गायब है। सब डर रहे थे कि आपकी तबीयत और बिगड़ जाएगी, इसलिए मीटिंग के बारे में आपको नहीं बताएं। फू के पापा बहुत गुस्से में थे और कहते हैं ये उनकी कंपनी है, वो मेहनत करके ये कंपनी खड़ा किए हैं और फू ही नया CEO होगा। पर सब शेयर होल्डर्स कहते हैं फू मिसिंग है, क्या पता उससे क्या हुआ हो और वो वापस आएगा कि नहीं। फू के पापा गुस्सा हो जाते हैं और कहते हैं वो मिसिंग है, मरा नहीं है। पानू के पापा वो जिंदा है कि नहीं एविडेंस लाने के लिए कहते हैं, वरना पानू नया CEO होगा। दूसरे तरफ मीना बाहर जा रही थी और एक आदमी को देखकर डर जाती है। फू आवाज सुनकर बाहर निकलता है और उस आदमी से तुम कौन हो पूछता है तो वो आदमी ये मेरा घर है कहता है। तुम दोनों मेरे घर पर क्या कर रहे हो, ये जानकर वो दोनों खुश हो जाते हैं क्योंकि वो लोग अब कांटेक्ट करके घर जा सकते थे। सेक्रेटरी मीटिंग में जाकर फू के पापा को फोन देते हैं। टी कहता है वो मीना और फू को ढूंढ लिया है, वो लोग वापस आ रहे हैं। पानू और उसके पापा का प्लान फेल हो गया था। टी उन्हें दिखाता है वो दोनों वापस आ रहे थे। मीटिंग में सबकी बोलती बंद हो जाती है। फू के पापा कहते हैं फू और मीना को जो भी किडनैप करवाया था वो उन्हें ढूंढ लेंगे तो वो उन्हें नहीं छोड़ेंगे बोलकर चले जाते हैं। पानू और उसके पापा बहुत डर रहे थे। अगले सीन में फू मीना और वी को बात करते देखकर जेलस हो रहा था, फिर एक्टिंग करने लगता है। मीना वी को बाद में बात करेंगे बोलकर फू के साथ में चली जाती है। फू के पापा उनसे मिलने के लिए आते हैं। दोनों एक साथ बहुत खुश थे।
वहाँ पर ऑफिसर आते हैं और केस के बारे में डिस्कस करते हैं। ये देखकर टी और भीता बहुत डर रहे थे। उनके जाने के बाद टी घुटने टेक कर बता देता है वो किडनैपर को हायर किया था। ये सुनकर सब चौंक जाते हैं। टी के पापा बहुत गुस्से में थे और उसे एक थप्पड़ मारकर डांटने लगते हैं। फू तुम्हारा भाई है, तुम उसके साथ ऐसे कैसे कर सकते हो। फू टी को सब एक्सप्लेन करने के लिए कहता है। टी बताता है वो किडनैपर को हायर किया था पर वो लोग नहीं आए। वो लोग कौन थे उसे भी नहीं पता, पर उसके पापा उस पर बिलीव नहीं कर रहे थे। भीता टी पर बिलीव करने के लिए कहती है क्योंकि वही वो लोग को कांटेक्ट की थी। ये सुनकर फू के पापा चौंक जाते हैं। भीता और टी उन्हें सब बता देते हैं। मीना उन्हें माफ कर देती है। ये सुनकर टी खुश हो जाता है और उसके हाथ पकड़ लेता है। ये देखकर भीता जेलस हो रही थी। वी मीना को बात करने के लिए साइड में ले जाता है। वो मीना की वेट कर रहा था पर वो नहीं आती है, इसीलिए वो बाहर देखने के लिए चला जाता है। उसे रोक रहे थे फिर भी वो बात नहीं सुन रहा था। मीना उसे देख लेती है और उसके पास आकर तुम बाहर क्यों आए पूछती है। वो मीना को वी के साथ में देखकर वहाँ से चला जाता है। मीना फू के पापा से उसे क्या हुआ है पूछती है तो वो उससे बताते हैं फू तुम्हें वी के साथ में देखकर शायद उदास है। वी उनसे माफी मांगकर जाने लगता है तो मीना उसे अच्छे से ड्राइव करके जाने के लिए कहती है। वो चला जाता है। मीना फू से मिलने के लिए जाती है तो वो बहुत गुस्से में था और उसे इग्नोर कर रहा था, इसलिए मीना भी जानबूझकर फोन में बिजी होने की एक्टिंग करती है। ये देखकर फू ही उससे बात करता है और वी के बारे में कहकर बहस करने लगता है। मीना गुस्सा हो जाती है और वहाँ से जा रही थी। फू उससे रोकता है तो मीना उससे कहती है तुम मुझे क्यों रोक रहे हो जबकि तुम्हें मुझ पर ट्रस्ट नहीं है। फू कहता है क्योंकि मैं तुमसे प्यार करता हूँ। मैं मेरी वाइफ को किसी और आदमी के साथ में देखकर जेलस हो रहा था। मीना उससे वाइफ बोलने से मना करती है। वो उससे जानबूझकर चिढ़ाने लगता है और दोनों साथ में बहुत खुश थे। अगले दिन टी हॉस्पिटल फू और मीना से मिलने के लिए गया था। ये देखकर उसके पापा बहुत गुस्से में थे और डांटने लगते हैं। मीना उन्हें माफ कर देने के लिए कहती है पर उसके पापा बहुत गुस्से में थे और नहीं सुन रहे थे, पर मीना के बार बार कहने पर वो उसे माफ कर देते हैं। फू और मीना उस पर गुस्सा नहीं थे। अगले सीन में पानू अपने फ्रेंड के साथ में कसिनो गया था। तभी वो फू की एक्स गर्लफ्रेंड को देखता है। फू और मीना घर आते हैं। फू की मम्मी उससे कहते हैं तुम मीना को बचाने के लिए उसके पीछे क्यों गए, अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो। फू कहता है मीना मेरी वाइफ है और वो उसके लिए कुछ भी कर सकता है बोलकर दोनों वहाँ से चले जाते हैं। फू के पापा अपनी वाइफ से कहते हैं मुझे लगता है कि तुमको अपने पहले चाइल्ड को गोद में लेने के लिए रेडी हो जाना चाहिए। वो कुछ भी समझ नहीं पाते हैं। रात में पानू जानबूझकर फू की एक्स गर्लफ्रेंड से टकराता है। वो वहाँ से जाने लगती है तो पानू उसे उसके नाम से बुलाता है। वो उसे क्या तुम मुझे जानते हो पूछती है। पानू उसे सच नहीं बताता है और कहता है तुम कसिनो ऑनर की बेटी होना। दोनों बातें करने लगते हैं। फिर फू की एक्स गर्लफ्रेंड नशे में होती है। पानू उसे उसके घर पर छोड़ने के लिए जाता है और दोनों नाइट स्पेंड करते हैं। अगले मॉर्निंग फू की गर्लफ्रेंड उठती है और वो पानू के साथ में बहुत खुश थी। फिर वो बाथरूम जाती है तो पानू उसकी पर्स चेक करता है और उसके फ़ोन से कुछ करता है। जब वो वापस आती है और उसे देखकर तुम ये क्या कर रहे हो बोलकर उसे साइड करती है तो वो उसके लिए ब्रेकफास्ट बनाया था। दोनों साथ में ब्रेकफास्ट करते हैं। अगले सीन में टी भीता से मिलने के लिए गया था पर वो उसे इग्नोर कर रही थी। टी उसे क्या हुआ है पूछता है और दोनों बहस करने लगते हैं। टी उस रात के बारे में बात करता है तो वो सब भूल गई है कहती है। टी कहता है मैं तुम्हें पहले ही बताया हूँ कि मैं जिम्मेदारी लूँगा। ये सुनकर वो गुस्सा हो जाती है और उससे बहस करने लगती है और उस पर पानी डाल रही थी। टी उसे रोकता है और उसे पकड़ लेता है। दोनों बहस करते करते स्विमिंग पूल में गिर जाते हैं। टी उससे पूछता है क्या तुम जेलस हो तो वो नहीं कहती है। टी जान गया था वो ऐसा क्यों हो रही है और उससे अपना फीलिंग्स बताता है। भीता भी उससे प्यार करती है कहती है। तभी वहाँ पर उसकी मम्मी आ जाते हैं और ये सब क्या हो रहा है पूछते हैं। दोनों उन्हें सब बता देते हैं पर उसकी मम्मी फ़ोन पर बिजी थे। बीता उन्हें मनाने की कोशिश करती है तो वो उन पर गुस्सा नहीं है कहते हैं और उनकी शादी के लिए मान जाते हैं। अगले सीन में पानू टी और बीता को आते देखकर छुप जाता है। वो दोनों बात कर रहे थे। फिर टी उसकी गाल पर किस करके चला जाता है। ये देखकर पानू बहुत गुस्से में था और भीता को रोककर ये सब क्या है पूछता है। तुम उसकी गर्लफ्रेंड कैसे बन सकती हो? वो कहती है हम बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड नहीं हैं, हम दोनों शादी करने वाले हैं। ये सुनकर वो गुस्से में था और तुम उस फैमिली से कैसे शादी कर सकती हो बोलकर उसे नहीं छोड़ रहा था। भीता वहाँ से जाने लगती है। पानू उसे रोककर फू के किडनैप होने के बारे में पूछता है क्या तुम उन्हें सब बता दी? वो हाँ कहती है तो पानू ये सुनकर उसे हर्ट करने लगता है। भीता उससे कहती है क्या तुम इसलिए डर रहे हो फू नहीं मरा है और तुम अगले CEO बनने का चांस खो दिए हो। ये सुनकर वो गुस्सा हो जाता है और उसे एक थप्पड़ मारता है तो भीता भी गुस्सा हो जाती है और वहाँ से चली जाती है। टी घर पर आता है और मैं शादी करना चाहता हूँ कहता है। उसकी मम्मी उससे पूछते हैं तुम सडनली ये डिसीजन क्यों ले रहे हो, क्या तुमने किसी को प्रेग्नेंट किया? टी ऐसी बात नहीं है कहता है, पर वो जो भी किया है उसकी जिम्मेदारी लेना चाहता है। ये सुनकर उसकी मम्मी की तबीयत बिगड़ने लगती है। उसे लड़की कौन है पूछते हैं। वो भीता बताता है। ये सुनकर उसके पापा उसके पास जाते हैं पर वो उस पर गुस्सा नहीं करते हैं और वो खुश थे और शादी के लिए मान भी जाते हैं। कुछ दिन के बाद आज टी का सगाई रहता है।
फू आकर उसे रेडी करवाता है। उसके मम्मी पापा ये देखकर बहुत खुश थे। दोनों अब एक दूसरे को समझ रहे थे और झगड़ नहीं रहे थे। फू के पापा कहते हैं ये सब मीना के वजह से हो रहा है और मीना की तारीफ करते हैं। फिर वो लोग भीता के घर जाने के लिए निकलते हैं। भीता रेडी हो रही थी, वहाँ पर उसकी मम्मी आते हैं। भीता खुश नहीं थी और वो सही डिसीजन ली है कि नहीं सोचकर परेशान हुए जा रही थी। उसकी मम्मी उसे समझाते हैं तुम स्ट्रेस मत लो और ये सब के बारे में मत सोचो, बस स्माइल करो। सब लोग भीता के घर जाते हैं। टी और भीता की एंगेजमेंट होती है। फिर वो सब फोटो क्लिक करवाते हैं। ये सब देखकर पानू बहुत गुस्से में था। मीना और फू बाहर निकलते हैं और पानू को देखकर उसे पूछते हैं क्या तुम बोर हो रहे हो, तो वो नहीं कहता है। फू उससे पूछता है तुम कब अपनी फ्यूचर वाइफ से मिलवा रहे हो, हम भी उस लड़की को देखना चाहते हैं। पानू कहता है मैं अब ये सब के लिए सीरियस नहीं हूँ और हम बाद में बात करेंगे बोलकर चला जाता है। मीना फू से कहती है पानू थोड़ा स्ट्रेंजर बिहेव कर रहा है। फू नहीं कहता है, वो हमेशा ऐसे ही रहता है। जब पानू उन दोनों पर फायर कर रहा था वो दोनों उसका फेस नहीं देखे थे। पानू कैफे में रहता है, वहाँ पर फू की गर्लफ्रेंड आती है और उसका सैड चेहरा देखकर तुम्हें क्या हुआ है पूछती है। पानू उससे भीता और टी के बारे में बताता है। फू की गर्लफ्रेंड उसका मूड ठीक करने के लिए अपने साथ बुलाती है। पानू जितना भी गैम्बलिंग खेलता है सब में हार जाता है, इसीलिए वो वहाँ से जाने लगता है। फू की गर्लफ्रेंड उससे रोककर और एक बार ट्राई करने के लिए कहती है तो पानू कहता है उसके पास और पैसा नहीं है। वो उससे कहती है बस इतनी छोटी सी प्रॉब्लम, मैं कौन हूँ क्या तुम नहीं जानते हो बोलकर उसे अपने साथ ले जाती है। वो उसे अपने पापा से मिलाती है और उसे पैसे दिलवाती है, पर उसके पापा पानू के ऊपर ट्रस्ट नहीं कर रहे थे और पैसा देना नहीं चाहते थे। फिर भी फू की गर्लफ्रेंड अपने पापा से पैसे लेकर पानू को दे देती है। पानू के जाने के बाद उसके पापा उसे रोकते हैं और फू के बारे में पूछते हैं। फू और उसकी वाइफ कुछ दिनों पहले यहाँ पर आए थे, क्या तुम नहीं जानती हो? ये सुनकर वो डर जाती है। अगले दिन मीना और फू कंपनी जाते हैं, सब उनका welcome करते हैं। पानू के पापा ये सब देखकर गुस्सा हो रहे थे। पानू सब पैसा हार कर घर आता है, तभी उसके पापा उससे कॉल करते हैं और तुम कल से कहाँ थे पूछते हैं और उसे बताते हैं फू के पापा सब शेयर होल्डर्स को फू और मीना को welcome करने के लिए बुलाए हैं, पर उन्हें लग रहा है कि वो सबके सामने अनाउंस करेंगे कि CEO पोजीशन फू का है। सब शेयर होल्डर फू और मीना को welcome करते हैं। पानू के पापा ये सब देखकर बहुत गुस्से में थे। मीना ये नोटिस कर लेती है। अगले सीन में फू की गर्लफ्रेंड फू से मिलने के लिए कंपनी गई थी, पर उसे अंदर जाने के लिए नहीं दे रहे थे। पानू उसे देख लेता है और उसे छुपकर अंदर जाने की कोशिश करता है।
वो ज़बरदस्ती अंदर चली जाती है। पानू ये यहाँ पर क्या कर रही है सोच रहा था और छुपते हुए अंदर जाता है। उसके पापा उसे ऐसे देखकर तुम किससे छुप रहे हो पूछते हैं। वो कहता है बस मैं किसी को अभी देखना नहीं चाहता हूँ। उसके पापा उसे मीटिंग के बारे में बताते हैं। पानू उनसे वन मिलियन मांगता है। उसके पापा ये सुनकर चौंक जाते हैं और इतना पैसा क्या करोगे पूछते हैं। वो उनसे झूठ बोल देता है, वो जिनको हायर किया था उन्हें देना है। उसके पापा देने के लिए मान जाते हैं तो वो खुश हो जाता है और वहाँ से चला जाता है। मीना पानू और उसके पापा के बारे में सोच रही थी और कहती है पानू के पापा हम दोनों को जिंदा देखकर शायद खुश नहीं है और वो शायद पानू को CEO बनाना चाहते हैं। पर फू कहता है तुम बहुत ज़्यादा सोच रही हो, हम दोनों की फैमिली दस सालों से एक दूसरे को जानते हैं। पानू के पापा कभी भी मेरे पापा को धोखा नहीं देंगे। दोनों ऑफिस आते हैं तो वहाँ पर फू की गर्लफ्रेंड और बच्चे रहते हैं। उन्हें देखकर फू बच्ची से पूछता है तुम यहाँ पर कैसे आई, तो उसकी गर्लफ्रेंड उसके पास आकर मैं लेकर आई हूँ बोलकर मीना को धकेल देती है और फू के साथ में चिपक रही थी। वो मीना के साथ में बहस करने लगती है। फू ये देखकर उसे रोकता है और उसे यहाँ से जाने के लिए कहता है, पर वो नहीं जा रही थी। मीना भी उसे यहाँ से जाने के लिए कहती है तो उसकी गर्लफ्रेंड मीना को धकेल देती है। फू ये देखकर गुस्सा हो जाता है और उसे कहता है हम दोनों के बीच में जो भी था सब खत्म हो चुका है, मैं जिसे प्यार करता हूँ वो मीना है। उसकी गर्लफ्रेंड उसे मारने लगती है। फू उसे रोकता है और कहता है तुम घर जाओ, यही सच है, हम दोनों सिर्फ फ्रेंड हैं। वो गुस्सा हो जाती है और वहाँ से चली जाती है। बच्ची भी उसके पीछे जा रही थी। मीना उसे रोकती है पर बच्ची चली जाती है। फू की गर्लफ्रेंड गुस्से से जा रही थी। पानू भी उसे छुप कर कार से जा रहा था। आगे में वो आ जाती है तो पानू सडनली ब्रेक मारता है, वो नीचे गिर जाती है। पानू उसे देखने के लिए जाता है। फू की गर्लफ्रेंड उससे देखकर तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो पूछती है। मीना बच्ची को ढूंढ रही थी। वो एक कोने में जाकर रो रही थी। मीना उसके पास जाकर उसे चुप कराती है। तभी वहाँ पर पानू के पापा आते हैं और फोन पर किसी से बात करके हेल्प मांगते हैं। वो रॉ मटेरियल प्राइस में और एक डिजिट बढ़ाने के लिए कहते हैं। मीना गलती से एक डब्बा गिरा देती है। आवाज़ सुनकर वो देखने के लिए जाते हैं। वो लोग छुपे हुए थे। पानू के पापा उन्हें देख नहीं पाते हैं। दूसरे तरफ पानू अपने बारे में फू की गर्लफ्रेंड को सब बता देता है और मैं तुम्हें लाइक करता हूँ कहता है। फू की गर्लफ्रेंड फू और मीना की वजह से बहुत गुस्से में थी और उसे बताती है फू मीना को चॉइस किया है, मुझे नहीं किया। पानू उसके हाथ पकड़कर कहता है चलो हम दोनों साथ में काम करते हैं। अगले सीन में एक एम्प्लॉय डॉक्यूमेंट लेकर जा रही थी। सेक्रेटरी उससे रोककर ये क्या है पूछते हैं तो वो उन्हें बता देती है।
सेक्रेटरी उस डॉक्यूमेंट को देखते हैं, फिर उससे कहते हैं वो इसे लेकर जा रहे हैं, तुम किसी को भी मत बताना। वो जाकर फू के पापा को दिखाते हैं और कहते हैं इस साल का खर्चा पिछले साल से काफ़ी बढ़ गया है। मीना पानू के पापा जो फोन में बात कर रहे थे उन्हें सुन ली थी और बताती है। जब पानू के पापा को पता चलता है सेक्रेटरी उस डॉक्यूमेंट को ले गई है, वो बहुत गुस्से में थे और उस एम्प्लॉय को जॉब से निकाल देते हैं। वो लोग जो भी गड़बड़ किए थे वो लोग पूरी तरह से फंस गए थे और वो लोग अब क्या करेंगे सोच रहे थे। फिर उन्हें एक आइडिया मिल जाती है। अगले दिन फू के पापा सब शेयर होल्डर्स के साथ में मीटिंग कर रहे थे। एक शेयर होल्डर उन्हें एक डॉक्यूमेंट दिखाकर इसे कौन अप्रूव किया है पूछते हैं। वो देखकर हैरान थे। फिर मीना और फू को दिखाते हैं। मीना ये देखकर मैं ये नहीं की हूँ कहती है, पर उसकी साइन रहती है। पानू और उसके पापा मीना को ही फंसा देते हैं। दूसरे तरफ नोट लाइव आकर मीना के बारे में सब सच बता रहा था। पानू सबको लाइव स्ट्रीमिंग दिखाता है। चीत और मीना की बहन नोट को रोकने के लिए आते हैं, पर बहुत देर हो चुकी थी। सब लोग वीडियो देख चुके थे। पानू और उसके पापा सबको मीना की बैकग्राउंड के बारे में बताते हैं और कंपनी के पैसा हेराफेरी करने में मीना को फंसा दिए थे। मीना कुछ भी नहीं की है कहती है, पर पानू और उसके पापा मीना को ही ब्लेम करते हैं। फू के पापा कहते हैं आपके पास कोई भी एविडेंस नहीं है किसने पैसे ठगे, तो वो इस मामले में कुछ भी नहीं कर सकते हैं जब तक सच पता ना चले बोलकर मीना को घर भेज देते हैं। मीना और फू बाहर जाते हैं, तभी वहाँ पर रिपोर्टर्स आ जाते हैं और मीना की बैकग्राउंड के बारे में पूछने लगते हैं। फू मीना को वहाँ से लेकर चला जाता है। अगले सीन में पानू और उसके पापा मीना को फंसाकर बहुत खुश हो रहे थे। भीता सब सुन ली थी और वहाँ से जा रही थी। तभी वो गलती से वहाँ की लाइट ऑफ कर देती है। पानू देखने के लिए जाता है तो वो वहाँ से चली जाती है। पानू देखता है वहाँ पर कोई भी नहीं थे। फू और मीना घर आते हैं। फू की मम्मी मीना को देखकर ये सब उसके ही वजह से हो रहा है बोलकर उसे सुनाने लगते हैं। मीना कहती है मैं कंपनी में किसी को भी सच नहीं बताई और बोली कि मैं करोड़पति की बेटी होने के बारे में झूठ बोली क्योंकि मैं फू से शादी करना चाहती थी। मैं आपका और पापा का नाम मेंशन नहीं की। फिर भी फू की मम्मी बहुत गुस्से में थे और वहाँ से चले जाते हैं। मीना भी बहुत गुस्से में थी और जा रही थी। फू उससे रोकता है तो वो कहती है मैं अपने घर जाऊंगी और रियल लाइफ जीऊंगी बोलकर जा रही थी।
है।
फू उससे रोकता है और समझाने की कोशिश करता है पर वो यहाँ पर रहना नहीं चाहती है कहती है। अगले दिन फू की मम्मी मीना से बात करते हैं और उसे रोकने वाले थे क्योंकि उन्हें अब एहसास हो गया था कि मीना उनकी हेल्प कर रही है पर वो उसके साथ अच्छे से ट्रीट नहीं किए हैं।
थे।
तभी वहाँ पर फू की गर्लफ्रेंड आ जाती है और मीना की बुराई करती है। फू गुस्सा हो जाता है और दोनों बहस करने लगते हैं। वो भी गुस्सा हो जाती है और उसे मार रही थी।
मी।
मीना उसे रोकने के लिए जाती है तो वो उससे ही फाइट करती है। फू की मम्मी गुस्सा हो जाते हैं और फू की गर्लफ्रेंड के ऊपर पानी डाल देते हैं और मीना को सपोर्ट करके कहते हैं अगर उन्हें चॉइस करना हो तो वो मीना को चॉइस करेंगे, तुम्हें नहीं, और उसे घर से निकल जाने के लिए कहते हैं।
हैं।
वो गुस्से में थी और वहाँ से चली जाती है।
फू की मम्मी अब मीना को एक्सेप्ट कर लिए थे। अगले सीन में मीना मीटिंग में जाती है और वो रिजाइन देकर जिम्मेदारी लेगी कहती है, पर शेयर होल्डर्स कहते हैं बस रिजाइन देने से प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो जाएगी। फू के पापा सबसे कहते हैं जो भी ये सब किया है वो इस बारे में इन्वेस्टिगेशन करेंगे। वो गारंटी देते हैं कि सबूत किसी और के तरफ इशारा करते हैं, वो जल्द से जल्द लीगल एक्शन लेंगे। मीना अब अपनी लग्जरियस लाइफ छोड़कर रियल लुक में आती है। मीना कंपनी से रिजाइन देकर चली जाती है। दो औरत मीना की मम्मी से मीना के बारे में पूछ रहे थे और उसकी बुराई करने लगते हैं। तभी वहाँ पर मीना आ जाती है और उनसे बहस करने लगती है। वो लोग वहाँ से चले जाते हैं। उसकी मम्मी उसे शांत कराते हैं और तुम यहाँ पर क्यों आई हो पूछते हैं तो वो कहती है मैं आज यहीं पे रहूँगी। उसकी मम्मी उसकी फेस देखकर जान गए थे कि कुछ हुआ है, फिर भी उससे नहीं पूछते हैं। फू लगेज लेकर आता है तो मीना कहती है मेरे दो लगेज है और ये किसका है पूछती है। फू मेरा है कहता है और मीना की मम्मी से यहाँ पर रहने के लिए परमिशन मांगता है। ये सुनकर मीना उसे मना करती है और तुम यहाँ पर नहीं रह सकते कहती है। फू पूछता है मैं क्यों नहीं रह सकता, तुम मेरी वाइफ हो, तुम जहाँ पर रहोगी मैं भी वहीं पर रहूँगा बोलकर मीना के रूम में चला जाता है। मीना अपनी मम्मी को उससे रोकने के लिए कहती है तो वो तुम जाकर उससे बात कर लो बोलकर चले जाते हैं। अगले सीन में फू के पापा मीना के लिए बहुत वरीड थे और वो उसके लिए कुछ भी नहीं कर पा रहे थे और कहते हैं मीना कुछ भी गलत नहीं की है, फिर भी उसे जिम्मेदारी लेनी पड़ रही है, उन्हें अब रिटायर ले लेना चाहिए। सेक्रेटरी उन्हें मना करते हैं, इससे कंपनी पर बहुत अफेक्ट पड़ेगा। पर फू के पापा कहते हैं वो अब थक चुके हैं, कभी-कभी जो होने वाला होता है वही होता है। तभी वहाँ पर टी आ जाता है और उन्हें गिव अप करने से मना करता है। मीना यहाँ पर नहीं है तो क्या हुआ, मैं तो हूँ। टी की मम्मी भी आ जाते हैं और उन्हें सपोर्ट करते हैं। टी भी अब फैक्ट्री में काम करने के लिए मान गया था। ये देखकर टी के पापा बहुत खुश हो जाते हैं। फिर वो टी को फैक्ट्री लेकर जाते हैं और एक वर्कर से टी को काम सिखाने के लिए कहते हैं। वो काम करने चला जाता है। ये देखकर उसकी मम्मी कहते हैं यहाँ पर उससे बहुत हार्ड वर्क करनी होगी, आप उसे फू के जैसे ऑफिस में काम करने क्यों नहीं देते। टी के पापा कहते हैं वो उसे मैकेनिकल पढ़ने के लिए बोले थे ताकि टी फ्यूचर में फैक्ट्री को मैनेज कर सके और वो पहले ही स्टडी कंप्लीट कर लिया है। फिर भी उसकी मम्मी डर रहे थे तो उसके पापा कहते हैं अगर वो ट्रेनिंग पास नहीं कर सकता वो कंपनी का फ्यूचर मैनेज कैसे कर पाएगा, वो उनका खून है, वो जानते हैं कि टी सब कर पाएगा बोलकर वहाँ से चले जाते हैं। टी सब काम सीख रहा था। वहाँ पर एक वर्कर को देखकर क्या हुआ है पूछता है तो वो बताता है मैं ड्राइव कर रहा था, सडनली ये रुक गया। उसे मैकेनिक बुलाने के लिए कहते हैं तो वो कहता है वो कॉल किया था पर कोई भी अभी तक नहीं आए हैं। टी चेक करता है और वो फिक्स कर रहा था।
सब वर्कर उसे देखने के लिए आ जाते हैं। टी ठीक करके स्टार्ट करने के लिए कहता है तो वो स्टार्ट करता है। स्टार्ट हो जाती है। टी की मम्मी उसे देखकर बहुत खुश थे और टी के पापा से कहते हैं वो टी को ऐसे काम करते देखकर बहुत खुश है। आप भी जब यंग थे तो आप भी ऐसे ही काम करते थे। दोनों टी को फैक्ट्री में काम करते देखकर बहुत खुश थे। अगले सीन में फू प्लेट्स धो रहा था। ये देखकर मीना उसे रोकती है पर वो नहीं सुनता है। मीना उससे पूछती है तुम सच में ये कर लोगे? तो वो कहता है जब मैं स्टडी करने के लिए अब्रॉड में था मैं अपना प्लेट्स धोता था और मैं अपना सब काम करता था, पर मीना उस पर बिलीव नहीं कर रही थी। वो उसकी ऐसे फेस देखकर उसके साथ में मस्ती करने लगता है। फू नहाने के लिए जाता है। उसे पानी बहुत ठंड लग रही थी। ऊपर में एक छिपकली रहती है। पानी ऊपर फेंकता है तो उसके ऊपर में गिर जाती है। वो मिरर देखकर डर से चिल्लाने लगता है। मीना और उसकी मम्मी देखने के लिए जाते हैं। वो बाहर निकलता है। उसे क्या हुआ है पूछते हैं। वो बता भी नहीं पा रहा था। फिर बताता है तो दोनों हंसने लगते हैं। मीना बताती है एलिस वहाँ पर हमेशा रहती है। ये सुनकर फू चौंक जाता है। मीना उनके घर पर जितने भी छिपकली है सबका नाम बताती है और वो लोग कहाँ कहाँ पर रहते हैं। मीना की मम्मी उससे रोककर छिपकली को हटाने के लिए कहते हैं। फू को नहाना भी है। वो जाकर हटा देती है और उसे नहाने के लिए भेजती है, पर वो बहुत डर रहा था। रात में फू मीना के साथ में सोना चाहता था, पर वो उसे रूम में धकेल देती है और डोर बंद कर देती है। फू डोर खोलने के लिए कहता है पर वो उसके साथ में नहीं सोती है। फू को बहुत गर्मी लग रही थी, फिर भी वो मैं अपनी वाइफ के लिए मैनेज कर लूँगा बोलकर सोता है, पर उसे नींद नहीं आ रही थी और कुत्ते भौंकने की आवाज़ से वो डर जाता है। तभी करंट चली जाती है तो वो डर जाता है और डोर खोलने के लिए कहता है। मीना डोर खोलती है तो वो उसे हग कर लेता है और उसे नहीं छोड़ रहा था। उसे अपने साथ सोने के लिए कहता है पर वो नहीं जा रही थी, इसलिए वो उसके साथ यहीं पर सोएगा कहता है। मीना की मम्मी उसे अंदर जाकर सोने के लिए कहते हैं। मीना बेड पर सोती है और फू को नीचे सोने के लिए कहती है। वो उसके हाथ पकड़कर नीचे सोता है। अगले मॉर्निंग पानू फिर से गैम्बलिंग में हार कर घर आता है और अपने पापा से एट मिलियन मांगता है, पर उसके पापा उसे देने से मना करते हैं। अगले सीन में फू भी मार्केट मीना की हेल्प करने के लिए जाता है। तभी वहां पर नोट आ जाता है और सबको बुलाकर मीना की बुराई करने लगता है। फू सबके सामने कहता है हम दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं, पर नोट फिर भी उन दोनों की बातें करने लगता है। तभी वहां पर भी आता है और नोट को ये सब करने से रोकता है, तुम सबको गलत इन्फॉर्मेशन देना बंद करो। फू भी उसे धमकाता है तो नोट और बाकी लोग भी वहां से चले जाते हैं। फू वी को बात करने के लिए बुलाता है, फिर उससे पूछता है तुम आज मेरा हेल्प क्यों किए? वो कहता है मैं बस मीना को खुश देखना चाहता हूँ, मीना तुमसे प्यार करती है, मैं अब से मीना का बड़ा भाई हूँ। दोनों अच्छे फ्रेंड बन जाते हैं। ये देखकर मीना खुश थी। अगले सीन में फू फैक्ट्री जाता है और टी को काम करते देखकर बहुत खुश था।
पानू और उसके पापा के ऑफिस से तीन एम्प्लॉय उनका डॉक्यूमेंट ले जा रहे थे। उन्हें देखकर तुम लोग ये क्या कर रहे हो पूछते हैं। वो बताते हैं हमें ये सब डॉक्यूमेंट चेक करनी है। पानू ऑर्डर कौन दिया है पूछता है। सेक्रेटरी आकर कहते हैं फू के पापा दिए हैं, कंपनी का पैसा कौन हेराफेरी किया है उसका छानबीन कर रहे हैं। पानू ये सब देखकर बहुत डर रहा था, पर उसके पापा कॉन्फिडेंस से कहते हैं हम पकड़े नहीं जाएंगे। अगले सीन में फू की बेटी बीमार रहती है। मेड जाकर उसकी मम्मी को बताती है, पर वो बात नहीं सुनती है और घूमने के लिए चली जाती है। मेड फू को कॉल करती है और उसे बताती है तो वो बच्ची को हॉस्पिटल लेकर जाता है, पर वो इंजेक्शन नहीं लगवा रही थी। मीना उसे समझाती है और उसके साथ में खेलती है। उसे इंजेक्शन दे देते हैं पर उसे पता ही नहीं चलता है। जब फू की गर्लफ्रेंड घर आती है, बच्ची को फू हॉस्पिटल लेकर गया है जानकर गुस्से में थी और मेड से कहती है तुम मुझे क्यों नहीं बताई, फू को कॉल करके क्यों बताई बोलकर डांटने लगती है। फिर वो हॉस्पिटल जाती है तो फू उसे यहाँ पर देखकर बहुत गुस्से में था और उससे पूछता है तुम यहाँ पर क्या कर रही हो। वो कहती है मैं क्यों नहीं आ सकती, ये मेरी बेटी है। और बच्ची के पास जाकर उससे बात करती है। मीना वहाँ से जा रही थी, वो उसे रोककर फू की लाइफ से चले जाने के लिए कहती है फू और मेरी एक बेटी है, तुम हम दोनों के बीच में क्यों आ रही हो। मीना भी उसे सुना देती है तो वो बहुत गुस्से में थी और उसे मारना चाहती थी। फू उसे रोकता है और उसे बाहर ले जाता है। दोनों बहस करने लगते हैं। फू गुस्से में था और कहता है ये मेरी बेटी है, पर मुझे फर्क नहीं पड़ता है कि उसकी मम्मी कौन है। मीना उसकी मम्मी बनेगी और बच्ची की ख्याल रखेगी। उसकी गर्लफ्रेंड ये सुनकर गुस्सा हो जाती है और मना करती है और कहती है एक दिन मैं तुम जैसे अच्छे लोगों को मेरी पैर में झुकवाऊंगी। फू वहाँ से चला जाता है। फिर वो अपनी मम्मी पापा से बच्ची को अपने पास रखने के लिए परमिशन मांगता है, पर उसकी मम्मी नहीं मान रहे थे। उन्हें समझाते हैं तो वो बच्ची को रखने के लिए मान जाते हैं। दूसरे तरफ पानू के पापा पानू को CEO बनाने के लिए सीक्रेट मीटिंग कर रहे थे। अगले दिन फू के ऑफिस से सब डॉक्यूमेंट ले जा रहे थे। फू के पापा ये किसने ऑर्डर दिया है पूछते हैं। तभी वहाँ पर पानू और बाकी शेयर होल्डर्स आ जाते हैं। फू उससे पूछता है तुम्हें ये सब करने का राइट्स कहाँ से मिला। पानू कहता है मेरे पास कंपनी फ्यूचर CEO का राइट्स है। फू उससे कहता है मैं कंपनी का CEO हूँ। तो शेयर होल्डर्स कहते हैं तुम नहीं हो, क्योंकि हमने पहले से ही तुम्हारे पोजीशन को लेने के लिए पानू को वोट दिए थे। फू और पानू बहस करने लगते हैं और दोनों फाइट करते हैं तो उन्हें रोकते हैं। फू के पापा गुस्से में थे और कहते हैं याद रखना तुम सब मेरे और मेरे बेटों के साथ क्या किए हो, तुम लोग इसके लिए बहुत पछताओगे बोलकर वहाँ से चले जाते हैं। फू अपने आप को ब्लेम करने लगता है, वो ठीक से काम नहीं किया, मैं अच्छे से काम करता तो ऐसा नहीं होता।
फू के पापा उससे रेस्ट करने जाने के लिए कहते हैं। वो मीना से मिलने के लिए जाता है। उसकी मम्मी बताते हैं वो काम करने के लिए गई है, पर उसे कुछ भी इसके बारे में पता नहीं था। फू मीना से मिलने के लिए जाता है, पर वो वी और मीना को साथ में देखकर गलत समझ लेता है। मीना जब घर आती है उसकी मम्मी फू कहाँ है पूछते हैं। वो तुमसे मिलने के लिए गया था, क्या वो तुमसे नहीं मिला? वो नहीं कहती है। टी मीना को कॉल करके फू के बारे में पूछता है वो कहाँ है। मीना भी नहीं जानती है कहती है। टी सोचता है वो कहाँ गया है, वो आज बहुत स्ट्रेस में था। मीना उसे क्या हुआ है पूछती है तो वो उसे सब बता देता है। ये जानकर वो फू के लिए बहुत वरीड थी और फू को कॉल करती है, पर वो नशे में था और नहीं उठाता है। फू के पापा और टी उसे ढूंढ रहे थे, वो मिल जाता है, उसे जगाते हैं और घर चलने के लिए कहते हैं, पर वो नहीं जा रहा था, इसीलिए मीना को कॉल करके फू कहाँ पर है उसे बताते हैं। अगले मॉर्निंग मीना फू के पास आती है और उसे जगाती है। वो उसे पहले तो देखकर खुश हो जाता है, फिर उसे यहाँ से जाने के लिए कहता है। मीना उसे क्या हुआ है पूछती है और उसका पसीना पोंछती है। फू उसे करने के लिए नहीं देता है और गुस्से से उसे यहाँ से जाने के लिए कहता है। मीना भी गुस्सा हो जाती है और तुम्हें जो भी करना है यहाँ पर करो बोलकर चली जाती है। दूसरे तरफ मीना और फू घर पर नहीं थे, इसीलिए बच्ची खुश नहीं थी और वो खेल भी नहीं रही थी। टी और भीता बातें कर रहे थे, तभी उसे उल्टी आती है। टी उससे क्या हुआ है पूछता है, उसे भी नहीं पता कहती है। बच्ची कुछ खा पी नहीं रही थी, इसीलिए फू के पापा रात में उसे मीना के घर पर लेकर जाते हैं और मीना को घर वापस आने के लिए कहते हैं। बच्ची उसके पास जाकर मुझे फिर कभी छोड़कर मत जाना कहती है। मीना की मम्मी उसे समझाते हैं तो वो बच्ची की ख्याल रखने के लिए मान जाती है। अगले दिन मीना और बच्ची खेल रहे थे। फू मीना की आवाज़ सुनकर देखने के लिए जाता है। मीना उसे देखकर वहाँ से जाने लगती है तो फू उसे रोकता है और तुम यहाँ पर कैसे पूछता है। मीना उसे कहती है पापा मुझे यहाँ पर बच्ची की ख्याल रखने के लिए वापस बुलाए हैं क्योंकि सबने उसे छोड़ दिया है, यहाँ तक कि उसके अपने मम्मी पापा भी छोड़ दिए हैं। फू बच्ची से बात करता है और उसे प्रॉमिस करता है मैं हमेशा तुम्हारे साथ में रहूँगा। मीना कहती है ये अच्छा है कि तुम ऐसे बोले तो मैं अब घर जा सकती हूँ। फू क्यों पूछता है तुम मेरे साथ यहाँ पर क्यों नहीं रह सकती। मीना कहती है पिछली बार तुम मुझे वहाँ से भगा दिए थे, तुम मुझे अभी क्यों अपने पास रखना चाहते हो। फू कहता है तुम मेरी वाइफ हो, तुम यहाँ पर रहो, पर मीना उसे फोर्स करने से मना करती है। हम दोनों एक दूसरे से बिल्कुल अलग हैं, मुझे लगता है कि हमें कुछ टाइम के लिए दूर रहना चाहिए। ये सुनकर फू कहता है तो क्या तुम वी के पास जाओगी। मीना गुस्सा हो जाती है और दोनों बहस करने लगते हैं। फू वहाँ से चला जाता है। दूसरे तरफ भीता डॉक्टर के पास जाकर अपना चेकअप करवाती है तो वो प्रेग्नेंट है बताते हैं। वो टी से मिलती है, उसे फिर से उल्टी आने लगती है तो वो वहाँ से चली जाती है।
टी उसकी पर्स में मेडिसिन देखता है। वो जब वापस आती है तो उससे पूछता है, ये मेडिसिन प्रेग्नेंट लेडी लोग के लिए है ना? भीता हाँ मेरी है कहती है। अगर तुम पापा बनना नहीं चाहते हो तो ठीक है बोलकर जा रही थी। टी उससे पीछे से हग कर लेता है और वो ये जानकर बहुत खुश से कहता है। फिर उसकी बहुत केयर करने लगता है। मीना बच्ची को सुला रही थी, तभी टी उससे मिलने के लिए आता है और मुझे तुमसे कुछ बात करना है कहता है। दोनों बाहर चले जाते हैं। दोनों बात कर रहे थे। फू बहुत नशे में था और वहाँ से जा रहा था, तभी वो उन दोनों को देख लेता है। टी मीना की हाथ पकड़कर बताता है वीता प्रेग्नेंट है। ये सुनकर वो खुश हो जाती है और उससे हग करती है। फू ये सब देखकर गलत समझ लेता है और बहुत गुस्से में था। मीना जा रही थी, फू उससे रोकता है और अपने साथ ले जाता है और उससे बहस करने लगता है। तुम मेरी वाइफ हो पर तुम मेरे भाई के साथ में मुझे धोखा दे रही हो। ये सुनकर मीना गुस्सा हो जाती है और उसे एक थप्पड़ मारने वाली थी। फू उसके हाथ पकड़ लेता है। दोनों बहस करने लगते हैं। मीना भी गुस्से में कह देती है, अगर मैं टाइम पर वापस जा सकती टी को चॉइस करती, तुम्हें नहीं। फू तुम मेरी हो बोलकर उसके साथ ज़बरदस्ती करने लगता है। मीना वहाँ से भागकर रूम चली जाती है। फू उससे माफ़ी माँगता है पर वो डोर नहीं खोलती है। अगले मॉर्निंग फू बाहर वहीं पर सोया था। उसे जगाते हैं तो वो मीना कहाँ है पूछता है। अंदर बच्ची रो रही थी, देखने के लिए जाते हैं तो बच्ची मीना कहाँ गई है पूछती है। मीना घर पर नहीं थी और एक नोट छोड़कर गई थी। वो अब यहाँ पर रहना नहीं चाहती है और फू मुझे फॉलो ना करे। उसके पापा कल रात क्या हुआ था पूछते हैं। फू उन्हें सब बताता है तो उसके पापा उससे डांटने लगते हैं, तुम्हारे वजह से वो फिर से घर छोड़कर चली गई। फू कहता है ये मेरी गलती नहीं है, टी का गलती है। टी कैसे पूछता है तो फू रात के बारे में उसे सब बताता है। टी कहता है हाँ मैं उससे गले मिला था ये बताने के लिए कि भीता प्रेग्नेंट है। ये बात सुनकर सब खुश हो जाते हैं। फू अब मीना को कैसे मनाएगा सोचकर टेंशन में था। फिर वो मीना से मिलने के लिए जाता है और रात में जो भी हुआ था उसके लिए माफ़ी माँगता है, पर वो उसका बात नहीं सुनती है और वहाँ से जा रही थी। फू उससे हग कर लेता है और नहीं छोड़ रहा था। मीना उससे माफ़ कर दी कहती है तो वो उससे छोड़ देता है। मीना उसे यहाँ से जाने के लिए कहती है, तुम अगर नहीं गए तो मैं तुम्हें मारूंगी। वो डर से चला जाता है। फू फिर से वापस आता है तो मीना वहाँ पर नहीं थी। वी आता है और मीना को परेशान ना करने के लिए कहता है। दोनों बहस करने लगते हैं। फिर दोनों फाइट कर रहे थे। मीना वहाँ पर आ जाती है और वी को रोकती है, तुम इससे मत मारो बोलकर उससे रिक्वेस्ट करती है, मैं फू से प्यार करती हूँ। वी वहाँ से चला जाता है। फू मीना से माफ़ी माँगता है, उससे रात में गलतफहमी हो गई थी। मीना उससे माफ़ कर देती है। वी सब देख रहा था। फू को उसके पापा कॉल करते हैं और बुलाते हैं तो दोनों उनसे मिलने के लिए जाते हैं। पुलिस को किडनैपर्स का सीसीटीवी फुटेज मिल गया था।
किडनैपर के साथ में पानू भी था। उन्हें पता चल जाता है पानू ये सब करवाया है। ऑफिसर अभी ही उसे अरेस्ट करने के लिए जा रहे थे, पर फू के पापा रोक कर कहते हैं वो पानू का चेहरा सबके सामने लाना चाहते हैं। अगले दिन फू के पापा अर्जेंट मीटिंग बुलाए थे। पानू ये जानकर उन्हें वहां से निकल जाने के लिए कहता है। फू के पापा कहते हैं उन्हें कुछ कहना है, फिर वो चले जाएंगे। वो पानू का रिकॉर्ड सुनाते हैं। पानू जो पैसा कंपनी से हेराफेरी करवाया था, पर पानू ये मैं नहीं हूँ कहता है। सबको किडनैपर्स के साथ पानू का सीसीटीवी फुटेज दिखाते हैं।
पानू मीना और फू को मरवाना चाहता था, पर उसका प्लान फेल हो गया था।
पानू वहां से भाग रहा था। पुलिस आ जाते हैं और उसे पकड़ कर ले जाते हैं। सब शेयर होल्डर्स फू के पापा से माफ़ी मांगते हैं तो वो माफ़ कर देते हैं और फू को CEO पोजीशन दे देते हैं। अगले दिन पानू की मम्मी उन्हें जेल से छुड़वा लेते हैं। पानू के पापा बहुत गुस्से में थे। पानू घर नहीं जाता है और वहाँ से कहीं चला जाता है। वो फू की गर्लफ्रेंड से मिलता है, पर वो पानू अरेस्ट हुआ था जानकर उससे अपने पापा का पैसा वापस कर देने के लिए कहकर जा रही थी। पानू उसे जाने नहीं दे रहा था। वो हेल्प के लिए बुलाती है तो आ जाते हैं और उसे पकड़ लेते हैं। वो वहाँ से चली जाती है। अगले दिन पुलिस फू की गर्लफ्रेंड के पापा को अरेस्ट करने के लिए आए थे, पर उसके पापा पहले से ही कंट्री छोड़कर चले गए थे। वो फू से मिलने के लिए जाती है और एक्टिंग करने लगती है। उसके पास रहने के लिए घर भी नहीं है, वो अब कहाँ पर रहेगी। फू उसे रहने देने के लिए मान जाता है। मीना ये सब देखकर गुस्से में थी। अगले सीन में बच्ची बीमार रहती है। फू की गर्लफ्रेंड वहां पर आती है और एक्टिंग करने लगती है। मीना ये सब देखकर वहां से चली जाती है। बच्ची इंजेक्शन नहीं लगवा रही थी। उसकी मम्मी उससे चिल्लाकर बात करती है और उससे इंजेक्शन लगवाने के लिए कहती है। फू मीना के बारे में सोच रहा था। फिर वो बच्ची के पास जाकर उसे समझाता है और मीना की बात करता है। वो इंजेक्शन ले लेती है। बच्ची सो जाने के बाद फू मीना से मिलने के लिए जा रहा था। उसकी गर्लफ्रेंड उसे रोकती है और उसके लिए कुछ खाना खरीद कर ला देने के लिए कहती है, पर वो उससे पैसे देकर खरीद लेना बोलकर वहां से चला जाता है। वो बहुत गुस्से में थी। फू जाकर मीना से मिलता है और उसे अपने साथ घर चलने के लिए कहता है। उसकी मम्मी भी उसे घर जाने के लिए कहते हैं। फू उसे अपने साथ ले जाता है, पर वो बात नहीं कर रही थी और रो रही थी। मीना फू की गर्लफ्रेंड के बारे में सोच रही थी। उसके पास फू आता है तो वो वहां से जाने लगती है। फू उससे रोककर हॉस्पिटल चलने के लिए कहता है, पर मीना जाने से मना करती है। फू बच्ची से मिलने जाने के लिए मनाता है तो वो मान जाती है। दूसरे तरफ पानू अलग अलग कंपनी में जॉब अप्लाई करने के लिए जाता है। उसे कहीं भी जॉब नहीं मिलती है। लास्ट में वो एक कंपनी जाता है, पर उसे अंदर जाने नहीं दे रहे थे। फिर भी वो अंदर चला जाता है। वो और उसके पापा जो भी किए थे सबको पता चल गया था। इसके वजह से उसे कहीं भी जॉब नहीं देते हैं। मीना और फू हॉस्पिटल जाते हैं। बच्ची मुझे कुछ कहना है कहती है। मैं चाहती हूँ कि मम्मी और पापा एक दूसरे से प्यार करें, हम एक फैमिली है।
फू की गर्लफ्रेंड बच्ची को ये सब कहने के लिए सिखाई थी। मीना उन तीनों को साथ में देखकर सैड थी। फिर वो घर आकर फू के पापा से मिलती है और कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म कर देने के लिए कहती है, मैं यहाँ पर रहना नहीं चाहती हूँ और घर जाना चाहती हूँ, यही सबके लिए अच्छा है, ये जगह उसके लिए नहीं है।
ये
फू के पापा उसे समझाने की कोशिश करते हैं पर वो डिसीजन ले चुकी है, कहती है। फू बाहर वहीं पर रहता है और वो सब सुन लिया था। मीना बाहर निकलती है और फू को देखकर क्या तुम सब सुन लिए पूछती है तो वो हाँ कहता है।
मीना
मीना उससे कहती है ये जगह मेरे लिए नहीं है तो मुझे जाने दो। फू मान जाता है और उसके हाथ पकड़कर कहता है लेकिन इससे पहले कि हम अपने अलग अलग रास्ते पर जाएं, मैं तुमसे एक चीज मांग सकता हूँ।
क्या मैं
फू उसे उसी बीच पर लेकर जाता है और दोनों साथ में बिताया हुआ टाइम को याद करके इमोशनल हो जाते हैं। अगले दिन मीना घर छोड़कर जा रही थी। फू उससे नहीं मिलता है और बस उसे देख रहा था। मीना चली जाती है। फू बहुत सैड था और रो रहा था। मीना घर आती है, फिर वो वी से मिलने के लिए जाती है और उससे पूछती है क्या मैं यहाँ पर काम कर सकती हूँ, तो वी हाँ कहता है।
और
मीना काम कर रही थी, उसकी तबीयत ठीक नहीं रहती है। वी उसे डॉक्टर के पास चलने के लिए कहता है पर वो नहीं जा रही थी। फिर भी वी उसे चलने के लिए कहता है। फिर दोनों डॉक्टर से मिलते हैं। डॉक्टर बताते हैं तुम प्रेग्नेंट हो। मीना ये सुनकर चौंक जाती है और क्या आप श्योर है पूछती है। वो बिलीव कर नहीं पा रही थी।
दूसरे
दूसरे तरफ सेक्रेटरी फू को बताते हैं ईयर ऑफ the CEO के लिए तुम्हें चॉइस किए हैं, पर वो एक्सेप्ट नहीं कर रहा था और किसी और को अवार्ड देने के लिए कहता है। तभी वहाँ पर बच्ची और उसकी गर्लफ्रेंड आते हैं। फू उससे पूछता है तुम बच्ची को यहाँ पर क्यों लाई हो, तो वो कहती है मैं क्यों नहीं ला सकती, कुछ दिनों से बच्ची तुम्हें नहीं देखी थी और तुम्हें मिस कर रही थी। वो वही एनवेलप देखकर उसे अवार्ड एक्सेप्ट करने के लिए कहती है पर वो नहीं जाएगा कह रहा था। फिर भी वो सेक्रेटरी को फू जाएगा कह देती है तो वो चले जाते हैं। अगले सीन में पानू और उसके पापा फू को अवार्ड मिल रहा है जानकर बहुत गुस्से में थे। पानू के पापा उसे डांटने लगते हैं तुम अब तक कुछ नहीं कर रहे हो। पानू उनसे प्रॉमिस करता है मैं फू को हरा दूंगा। फिर वो किसी को कॉल करता है और फू को आज रात मारने के लिए कहता है। भीता सब सुन ली थी। फिर वो मीना से मिलने के लिए जाती है। वी वहाँ पर आता है तो वो उसे कुछ भी नहीं बताती है, इसीलिए मीना वी को यहाँ से जाने के लिए कहती है। भीता मुझे घर छोड़ देगी, वो चला जाता है। मीना उसे क्या हुआ है पूछती है तो वो ये फू के बारे में है कहती है। ये सुनकर मीना वहाँ से जा रही थी। भीता उसे रोकती है और बताती है पानू आज फू को शूट करने के लिए किसी को भेजा है। दोनों अब क्या करेंगे सोच रहे थे। मीना फू को कॉल करती है पर वो नहीं उठाता है। दोनों कंपनी जाते हैं। फू और टी जा रहे थे। मीना और भीता उन दोनों को आवाज़ लगाते हैं पर दोनों नहीं सुनते हैं। टी कार में ही अपना फ़ोन भूल गया था, इसीलिए वो लाने के लिए चला जाता है।
भीता की पैर में मोच आ जाती है। वो मीना को फू के पास जाकर उसे सब बताने के लिए कहती है। मीना फू के पास जाती है, वहाँ पर दो लोग आते हैं। मीना फू को बताती है यहाँ पर डेंजर है। फू उससे ये सब क्या बोल रही हो पूछता है। तभी वहाँ पर वो लोग आ जाते हैं और फायर करने लगते हैं। मीना उसे साइड में ले जाती है और दोनों छुप जाते हैं। वो गुंडे वापस आते हैं और उन्हें ढूंढ रहे थे। फू एक गुंडे से फाइट करता है। मीना और एक गुंडे से फाइट करती है, वो गुंडा उसे ही मारता है। फू मीना को बचाने के लिए जाता है और उस गुंडे से फाइट करता है। मीना देखती है वो गुंडा फू पर फायर करने वाला है। वो फू के आगे में आ जाती है और उसकी शोल्डर पर गोली लगती है। वो फू पर भी फायर करता है, गोली बस छू कर निकल जाती है। वहाँ पर टी और भीता आ जाते हैं तो वो गुंडे वहाँ से चले जाते हैं। मीना बेहोश हो गई थी, उसे हॉस्पिटल लेकर जाते हैं और उसकी ऑपरेशन चल रही थी। ऑफिसर फू से मिलते हैं और उससे पूछताछ करते हैं। टी बताता है हमें पहले ही कोई इन्फॉर्म कर दिया था, उससे कौन पूछते हैं। भीता सब सुन रही थी। फिर वो पानू को कॉल करती है और उससे पूछती है तुम ही थे ना जो फू को मारने के लिए भेजे थे। ये सुनकर पानू डरने लगता है और क्या तुम किसी को ये बात बताई पूछता है तो भीता कहती है ये सब अभी बात करने का टाइम नहीं है, पुलिस तुमको अभी घर पर पकड़ने के लिए जा रहे हैं। टी भीता को बुलाने के लिए जाता है। भीता पानू को कहती है अरेस्ट होने से पहले तुमको वहाँ से भागना चाहिए। टी सुन लिया था और वो गुस्से से वहाँ से जा रहा था। भीता उसे रोकती है। टी कहता है तुम बस अब तक मुझे यूज कर रही थी। भीता कहती है मैं तुमसे प्यार करती हूँ। पर टी कहता है तुम दोनों भाई बहन मिलकर मेरे भाई को मारना चाहते हो। भीता कहती है मैं पानू के साथ में मिली हुई नहीं हूँ, मैं बस नहीं चाहती थी कि उसे फिर से अरेस्ट किया जाए। टी गुस्से में था और अपना हाथ छुड़ाता है। भीता नीचे गिर जाती है पर वो उसे नहीं उठाता है और वहां से चला जाता है। पुलिस पानू के घर जाते हैं पर पानू घर छोड़कर चला गया था। मीना की ऑपरेशन अच्छे से हो गई थी। फू मीना से मिलता है। उसे डॉक्टर से पता चल गया था मीना प्रेग्नेंट है। वो मीना से बच्चे के बारे में पूछता है, ये मेरा बच्चा है ना? वो नहीं बता रही थी। तभी वहाँ पर वी आ जाता है और फू को यहाँ से जाने के लिए कहता है और मैं इस बच्चे का पापा हूँ कहता है। हम दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं। फू क्या ये सच है पूछता है तो मीना हाँ कहती है पर वो उस पर बिलीव नहीं कर रहा था। वी बस ये सब इसलिए बोला था क्योंकि वो मीना को और प्रॉब्लम में देखना नहीं चाहता था। दूसरे तरफ पानू जहाँ पर छुपा था वहाँ पर पुलिस उसे ढूंढने के लिए आते हैं। पानू उन्हें देखकर वहाँ से चला जाता है। फिर अपनी मम्मी को कॉल करता है। वो उससे बात कर रहे थे। पानू के पापा उनसे फोन ले लेते हैं और उसे डांटने लगते हैं, तुम मेरे बेटे नहीं हो, जाओ और मर जाओ। उसके पापा भी अब उसे छोड़ दिए थे। वो अब क्या करेगा सोच रहा था। फू की गर्लफ्रेंड जा रही थी, उसकी कार के आगे में पानू आ जाता है।
वो उसे देखने के लिए जाती है तो पानू उसे पकड़ लेता है और गन दिखाकर उसे वहां से ले जाता है। वो वही किडनैपर्स के साथ में रहता है और फू को पकड़कर लाने के लिए कहता है। वही मीना को बाहर घुमाने के लिए लेकर गया था। उसे एक क्लाइंट कॉल करता है तो वो बात करने के लिए चला जाता है। फू की गर्लफ्रेंड किडनैपर को मारकर वहां से भाग रही थी और भीड़ से जाकर टकरा जाती है। बच्ची मीना से मिलने के लिए आती है। मीना फू को देखकर गुस्से में थी और वहां से जा रही थी। बच्ची उसे रोक रही थी और नीचे गिर जाती है। दोनों उठाने के लिए जाते हैं। तभी पानू उन पर फायर करता है पर गोली नहीं लगती है। पानू वहाँ पर आता है और फू को अपने पास बुलाता है, वरना वो तीनों को मार देगा। फू उसके पास जाता है, फिर भी वो मीना पर फायर करने वाला था। फू उससे फाइट करता है, तभी वहाँ पर एक और गुंडा आ जाता है और वो ऊपर फायर करता है। फू पानू को छोड़ देता है। मीना गन नीचे देखकर उठाने के लिए जाती है पर पानू उठा लेता है और बच्ची को अपने साथ ले जाता है। मीना बच्ची को छोड़ने के लिए कहती है और उसके पास जा रही थी। वहाँ पर सब लोग आ जाते हैं तो पानू मीना को पकड़ लेता है और उसे अपने साथ ले जाता है। फिर वो फू को कॉल करके पैसे मांगता है और पुलिस को ये मत बताना वरना तुम दोनों का चेहरा देख नहीं पाओगे। अगले दिन वी और फू पैसे देने के लिए जाते हैं। पानू वी को देखकर फू को कॉल करता है और तुम अपने साथ किसी और को क्यों लाए हो पूछता है। वी कहता है मैं पुलिस वाला नहीं हूँ। पानू पैसे बिल्डिंग में जाकर रख देने के लिए कहता है। दोनों जाकर रख देते हैं। फिर मीना और बच्ची को ढूंढने के लिए जाते हैं। बच्ची मिल जाती है पर मीना नहीं मिलती है। जब वापस पैसे देखने के लिए जाते हैं तो पानू ले गया था। वो भाग रहा था, तभी वहाँ पर पुलिस आ जाते हैं और उसे सरेंडर करने के लिए कहते हैं, पर वो उन पर ही फायर करने लगता है। पुलिस भी उस पर फायर करते हैं तो उसे गोली लग जाती है। गीता अपने घर आती है और बताती है पानू को पुलिस ने गोली मारी थी और उसका अब मौत हो चुका है। ये सुनकर उसकी मम्मी पापा शॉक्ड हो जाते हैं और बिलीव कर नहीं पा रहे थे। दूसरे तरफ मीना अब तक नहीं मिली थी, इसीलिए फू बहुत टेंशन में था। फिर वो बच्ची से पूछता है क्या तुम्हें पता है मीना को किडनैपर कहाँ लेकर गए हैं, पर बच्ची भी नहीं जानती थी। वी मीना को जल्द से जल्द ढूंढकर लाने के लिए कहता है तो दोनों बहस करने लगते हैं। फू के पापा उन्हें रोकते हैं। फू की गर्लफ्रेंड कहती है मुझे शायद पता है मीना कहाँ है। फू कहाँ है पूछता है। फिर वी और फू वहाँ पर जाते हैं। मीना को बांध कर रखे थे। वो अपनी रस्सी खोलती है, फिर जाकर देखती है तो डोर बंद था, इसीलिए वो चिल्लाती है। किडनैपर आवाज़ सुनकर अंदर जाते हैं। वो छिप गई थी और उन्हें मारने लगती है, पर उसे पकड़ लेते हैं। फिर भी वो जैसे तैसे करके भाग रही थी, उसे पकड़ लेते हैं। फू और वी उसकी आवाज़ सुनकर अंदर जाते हैं, फिर उनसे फाइट करते हैं। एक गुंडा फू पर पीछे से चाकू मारता है और मीना को भी मारने के लिए जा रहा था। फू उसके आगे में आ जाता है। वी आकर उस गुंडे से फाइट करता है और मीना को अपने साथ चलने के लिए कहता है, पर वो फू को छोड़कर नहीं जाएगी कहती है। फिर उसे हॉस्पिटल लेकर जाते हैं। दूसरे तरफ पानू के फैमिली उसे देखने के लिए गए थे। पानू के पापा बहुत गुस्से में थे और अपने बेटे का बदला लेंगे सोचते हैं।
वी मीना को घर चलने के लिए कहता है, पर वो फू को छोड़कर नहीं जाती है, इसीलिए वी उसे समझाने की कोशिश करता है, तुम अभी मम्मी बनने वाली हो, अगर तुमको खुद की चिंता नहीं है तुम्हें अपने बच्चे के बारे में सोचना चाहिए। तुम अभी घर चलो, कल मैं तुम्हें यहाँ पर लेकर आऊँगा। ये सुनकर वो खुश हो जाती है और उसे प्रॉमिस करने के लिए कहती है। वो प्रॉमिस कर देता है तो वो चली जाती है। फू की गर्लफ्रेंड सब सुन ली थी और मीना प्रेग्नेंट है जान गई थी। अगर फू को पता चला तो वो मीना को चॉइस करेगा सोचकर टेंशन में थी। अगले दिन वो मीना से मिलती है और उससे इमोशनल ब्लैकमेल करती है। मीना कहती है मैं फू के लाइफ से चली जाऊंगी। फू की गर्लफ्रेंड ये सुनकर खुश हो रही थी। फू जागता है और मीना कहाँ है पूछता है। उसकी गर्लफ्रेंड कहती है मीना यहाँ पर नहीं है, पर वो उस पर बिलीव नहीं करता है और कहता है मैं उसकी आवाज़ सुना था और मीना से मिलने के लिए जा रहा था। उसकी गर्लफ्रेंड उसे रोकती है और उसे यहीं पर रहने के लिए कहती है मैं उसे कॉल करके बुलाती हूँ, पर वो बहुत गुस्से में थी। तुम उसके वजह से मरते मरते बचे हो और अभी भी उसके बारे में सोच रहे हो बोलकर उसे कॉल नहीं करती है। फू मीना की वेट कर रहा था, तभी वहाँ पर उसके मम्मी पापा आते हैं। फू उनसे मीना कहाँ है पूछता है। फू के पापा बताते हैं टी उससे कॉल किया था पर वो नहीं उठाई। फू कहता है अगर वो मुझसे मिलना नहीं चाहती है तो ठीक है। मीना मार्केट में काम कर रही थी। उसकी मम्मी उसके पास जाते हैं, उन्हें मीना प्रेग्नेंट है पता चल गया था। उससे पूछते हैं तो वो हाँ ये सच है कहती है। उसकी मम्मी उससे पूछते हैं क्या फू जानता है कि तुम उसके बच्चे की माँ बनने वाली हो। वी आकर इसकी कोई जरूरत नहीं है कहता है। हम फू को ये बताए हैं कि ये बच्चा मेरा और मीना की है। ये सुनकर उसकी मम्मी चौंक जाते हैं और वो फू को सब सच बताने के लिए जा रहे थे। वी उन्हें रोककर कहता है मैं जो भी बोला हूँ उसके लिए मैं जिम्मेदारी लूंगा और मीना से शादी करूंगा। मीना उससे मना करती है पर वी उसकी अच्छे से ख्याल रखेगा कहता है। अगले सीन में फू की गर्लफ्रेंड फू के ऑफिस उससे मिलने के लिए गई थी पर वो उसे इग्नोर करता है, इसीलिए वो वहां से चली जाती है। तभी वहां पर फू का फ्रेंड उससे मिलने के लिए आता है और मैं यहाँ पर किसी को ढूंढने के लिए थाईलैंड आया हूँ कहता है। अगले सीन में बच्ची बीमार थी, उसे हॉस्पिटल लेकर जाते हैं। फिर सब डॉक्टर से मिलते हैं तो डॉक्टर बताते हैं उसे एनीमिया ब्लड डिसऑर्डर है, पर फू के पापा कहते हैं उनकी फैमिली हिस्ट्री में किसी को भी ये डिसऑर्डर नहीं है। फू की गर्लफ्रेंड बहुत डर रही थी। फू उसे सब सच बताने के लिए कहता है पर वो कुछ भी नहीं बता रही थी। फू उससे पूछता है क्या प्लॉय मेरी बेटी नहीं है? वो कहती है ये हमारी बेटी है, पर फू उस पर बिलीव नहीं कर रहा था और उसे डीएनए टेस्ट कराने के लिए कहता है। तभी वहाँ पर उसका फ्रेंड आता है तो वो वहाँ से जा रही थी। फू का फ्रेंड उसकी आवाज़ सुनकर पहचान लेता है और उसे जाकर रोकता है। वो यहाँ पर फू की गर्लफ्रेंड को ढूंढने के लिए आया था और उससे गले मिलता है। फू पूछता है क्या तुम दोनों एक दूसरे को पहचानते हो? तो वो हाँ कहता है, ये मेरी वाइफ है।
हम दोनों साथ में थे पर ये मुझे छोड़ दी और एक करोड़पति से शादी कर ली और ये मेरे बच्चे की मम्मी बनने वाली थी।
पर
फू की गर्लफ्रेंड ये झूठ बोल रहा है कहती है। फू उस पर बिलीव नहीं करता है और ठीक है चलो तब डीएनए टेस्ट करवा लेते हैं कहता है। वो उससे माफ़ी मांगती है। वो उससे झूठ बोली थी और सब क्लियर हो जाता है, प्लॉय उसकी बेटी नहीं है। वो जाकर अपने मम्मी पापा को ये बात बताता है तो वो खुश हो जाते हैं और उसे मीना के पास जाकर बताने के लिए कहते हैं। वो चला जाता है। रात में मीना और वी बात कर रहे थे। वी उसे दोनों की शादी के लिए मान जाने के लिए कहता है। फू ये सब देख रहा था और वो सब सुन लिया था। वो वहाँ से चला जाता है। मीना वी को मना करती है और मैं तुमसे शादी नहीं कर सकती कहती है। अगले दिन मीना अपनी चेकअप करवाने के लिए गई थी। जीत को अर्जेंट काम था इसीलिए वो उसे लेने के लिए नहीं आया था। वो टैक्सी से चली जाती है। बीच रास्ते में उनकी टैक्सी खराब हो जाती है। ड्राइवर कार ठीक कर नहीं पाता है इसीलिए मीना जाकर बना रही थी। ये पानू के पापा रहते हैं और उसे बेहोश कर देते हैं। मीना की बहन उसे कॉल करती है पर उसकी कॉल नहीं लगती है। दूसरे तरफ फू को पानू के पापा मीना की वीडियो भेजे थे, फिर उसे कॉल करके धमकाते हैं और उसे बाद में कॉल करके डिमांड बताएंगे कहते हैं। भीता आवाज़ सुनकर थोड़ी डाउट करती है और अपनी मम्मी को बताती है। उसकी मम्मी बताते हैं वो कल तुम्हारे पापा को गन साफ करते देखे थे और वो किसी से बदला लेना चाहते हैं बोले थे। मीना की मम्मी फू के घर पर आकर मीना कहाँ है पूछते हैं पर उन्हें कुछ भी नहीं बता रहे थे। वी बहुत गुस्से में था और फू के साथ में बहस करने लगता है। फिर दोनों फाइट करने लगते हैं। फू के पापा उन्हें रोकते हैं और सब बता देते हैं। मीना की मम्मी बहुत गुस्से में थे और सब पर चिल्लाने लगते हैं। उनकी तबीयत ठीक नहीं रहती है। फू के पापा वी और फू को साथ में मीना को ढूंढने के लिए कहते हैं। अगले सीन में पानू के पापा मीना के लिए खाना लेकर आते हैं और उसे खाने के लिए कहते हैं, पर वो नहीं खा रही थी इसीलिए उसे डराते हैं और उसे खिलाते हैं तो वो खा लेती है। फिर उनके फेस पर ही थूक देती है, इसीलिए वो गुस्सा हो जाते हैं और उसे मारने लगते हैं और उसे नीचे गिरा देते हैं। प्लेट का टुकड़ा देकर मीना रस्सी काटने की कोशिश करती है, फिर रस्सी खोलकर जा रही थी। आगे में पानू के पापा आ जाते हैं और उसे गन दिखाकर डराते हैं और उसे मारते हैं तो वो बेहोश हो जाती है। फिर वो फू को कॉल करते हैं और उसे अकेले वेयर हाउस पर बुलाते हैं। वी सब सुन लिया था। फू वेयर हाउस जाता है और मीना की हाथ खोल रहा था। उसके पीछे में पानू के पापा आते हैं और उसे मारकर बेहोश कर देते हैं। भीता और उसकी मम्मी फू के घर पर जाते हैं और बताते हैं मीना को भीता के पापा किडनैप किए हैं, पर उन्हें भी नहीं पता वो मीना को कहाँ पर रखे हैं। पानू के पापा फू को भी मीना के साथ में बांध दिए थे और वहाँ पर ऑयल छिड़कते हैं।
और आग लगा देते हैं। दोनों अपने आप को छुड़ाने की कोशिश करते हैं पर वो रस्सी खोल नहीं पाते हैं। तभी वहाँ पर वी आता है और मीना को छुड़ा लेता है और अपने साथ चलने के लिए कहता है, पर वो नहीं जाती है और फू का रस्सी खोल रही थी।
और
वी उसे हटाकर हेल्प करता है। तभी वहाँ पर पानू के पापा आ जाते हैं। वी उन्हें गोली चलाने से रोकने के लिए जाता है और दोनों लड़ रहे थे। वो वी पर ही गोली चला देते हैं। फिर भी वी उठता है और उन्हें रोक रहा था। गलती से मीना पर गोली चल जाती है। पानू के पापा वी पर गोली चलाते हैं, फिर भी वो उनसे लड़ रहा था। पानू के पापा के ऊपर वेयरहाउस की सामान गिर जाती है और उनका वहीं पर डेथ हो जाती है। फू और मीना को बाहर निकालते हैं पर वी मर गया था। उन्हें हॉस्पिटल लेकर जाते हैं। मीना की ऑपरेशन चल रही थी। डॉक्टर बताते हैं वो सेफ है। मीना जागती है और वी कहाँ है पूछती है, पर उसे नहीं बता रहे थे। उसके बार बार पूछने से उसकी मम्मी उसे बता देते हैं वी अब नहीं रहा। वो ये सुनकर रोने लगती है। वो हमेशा उसकी बहुत केयर करता था। फू उससे मिलने के लिए आता है पर मीना की मम्मी उसे रोककर बाद में मिलने के लिए कहते हैं। वो बहुत उदास थी। अगले सीन में भीता घर छोड़कर जा रही थी। टी के मम्मी पापा उसे रोकते हैं और इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं थी कहते हैं। तुम टी की वाइफ हो और तुम यहीं पर रहो। कुछ दिन के बाद में फू मीना से मिलने के लिए जाता है और क्या तुम ठीक हो पूछता है तो वो हाँ कहती है। और फू की गर्लफ्रेंड भी मीना से सब बातें क्लियर कर दी थी। फू तुमसे प्यार करता है और प्लॉय उसकी बेटी नहीं है, तुम फू के साथ में खुश रहो बोलकर वहाँ से चली जाती है। फू मीना से पूछता है क्या तुम मेरे साथ में रहने के लिए वापस आ रही हो तो वो हाँ कहती है और दोनों साथ में बहुत खुश थे। अगले दिन मीना की मम्मी नया शॉप खोल रहे थे। फू का फैमिली वहाँ पर आते हैं और फू के पापा ओपनिंग करते हैं। सब साथ में बहुत खुश थे और ये ड्रामा यहीं पे हैप्पी एंडिंग के साथ में ख़त्म हो जाती है। Thank you for watching.